Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वोकेशनल सब्जेक्ट्स के अंदर, यानी कि जिसका कोड है 402, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग स्टार्ट करें क्लास 9th के लिए। सबसे पहले आज हम लोग प्रैक्टिकल जो पोर्शन डिस्कस कर रहे हैं वो होगा फ्रेंड्स अपने पास यहाँ पर लिब्रे ऑफिस राइटर को लेकर के। तो लिब्रे ऑफिस जो राइटर है आपके पास, वो बेसिकली आपके पास एक वर्ड प्रोसेसर है, यानी कि ये आपके पास एक ऐसा सॉफ्टवेयर, एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें हम लोग अपना डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं। Documentation के लिए आप बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स को यूज में ले सकते हैं, लाइक आप चाहें तो एम एस वर्ड को यूज ले सकते हैं, आप गूगल डॉक्स को यूज ले सकते हैं, आप नोटपैड को ले सकते हैं, आप वर्डपैड को ले सकते हैं। इसी टाइप से आप ओपन ऑफिस के राइटर को भी यूज कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर लिब्रे ऑफिस के राइटर को भी यूज कर सकते हैं। बहुत सारे अलग अलग टाइप के सॉफ्टवेयर्स हैं, आप किसी को भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हमारे सिलेबस में फ्रेंड्स यहाँ पर जो है वो लिब्रे ऑफिस राइटर है। तो हम लोग सबसे पहले डिस्कस करते हैं अपने यूनिट का नाम। यूनिट 3 है Digital Documentation, मतलब कि एक तो हम लोग अपने हाथों से जो पेन के ऊपर कुछ लिख, पेन से जो है वो पेपर के ऊपर कुछ लिखते हैं, वो भी आपका फ्रेंड्स एक डॉक्यूमेंट ही होता है। लेकिन हम लोग कौन सा डॉक्यूमेंट देख रहे हैं, Digital Documentation, मतलब कंप्यूटर को यूज करते हुए हम लोग अपने डॉक्यूमेंट को, अपनी फाइल्स को जो है वो कंप्यूटर में सेव करवा सकते हैं, डिजिटल फॉर्म में अपने डॉक्यूमेंट्स को स्टोर करना चाहते हैं। Chapter का नाम है फ्रेंड्स 4, Chapter नंबर 4 है आपके पास, नाम है इसका getting started with word processor application. ठीक है, तो फाइनली अब हम लोग जो डिस्कस करेंगे इस पूरे यूनिट में वो सॉफ्टवेयर का नाम होगा आपके पास लिब्रे ऑफिस राइटर, लेकिन उसके अलावा कुछ और टॉपिक्स को हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग देखते हैं आखिर कौन-कौन से टॉपिक है जो इस Chapter में हम लोग डिस्कस करेंगे, और आगे के वीडियो में कुछ और टॉपिक्स भी हम लोग डिस्कस करेंगे लिब्रे ऑफिस राइटर को ही यूज लेते हुए। सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं आर एजेंडा, मतलब इस Chapter में या इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। वो है फ्रेंड्स अपने पास इंट्रोडक्शन टू वर्ड प्रोसेसर, यानी कि वर्ड प्रोसेसर क्या होता है उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। देन उसके बाद है friends important feature of a word processor, ठीक है, यानी कि कौन-कौन से ऐसे मेन फीचर्स हैं जो हम लोग यूज करने वाले हैं अपने वर्ड प्रोसेसर को लेते हुए। ठीक है, बेसिकली हम लोग यहाँ पर जो डायरेक्ट बोलूँ तो फ्रेंड्स लिब्रे ऑफिस राइटर ही होने वाला है। इसी टाइप से फ्रेंड्स वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशंस को हम लोग डिस्कस करेंगे। कुछ नाम मैंने आपको बताए थे, लाइक नोटपैड है, वर्डपैड है, या फिर एम एस वर्ड है, या अपने पास में कह सकते हैं गूगल डॉक्स है। बहुत सारे सॉफ्टवेयर आपके पास यहाँ हो सकते हैं जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाएंगे वर्ड प्रोसेसिंग को सपोर्ट करते हुए। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे यहाँ पर इंट्रोडक्शन या introducing to LibreOffice Writer. Basically LibreOffice Writer आपके पास क्या है, स्टार्ट कैसे करेंगे आप लोग। स्टार्ट से पहले तो खैर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि डाउनलोड कैसे करेंगे। ठीक है, पहले डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, देन उसके बाद में हम लोग यहाँ पर जो है वो उसको स्टार्ट करना देखेंगे। उसके बाद में फ्रेंड्स उसके कौन-कौन से पार्ट्स हैं हम लोग वो डिस्कस करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग अपना एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं, कैसे हम लोग टेम्पलेट को यूज करते हुए एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं, अपनी फाइल को हम लोग किस तरीके से जो है वो सेव कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स आपकी फाइल को सेव करने के बाद आप चाहते हैं कि उसमें कुछ एडिटिंग करना है तो फ्रेंड्स आप वो कर सकते हैं, उस फाइल को आप ओपन कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप जो है यहाँ पर यूज़ करेंगे नेविगेटर को। तो नेविगेटर क्या होता है, उसको किस तरीके से यूज़ किया जाएगा और लास्ट में हम लोग देखेंगे कर्सर एंड माउस के पॉइंटर को। तो एक एक करके इन सभी टॉपिक्स को हम लोग स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जो देख लेते हैं इंट्रोडक्शन के साथ, यानी कि वर्ड प्रोसेसर है क्या। तो friends basically word processor is the use of computer software, ठीक है। तो हम लोग कह सकते हैं वर्ड प्रोसेसर क्या है, word processor is the use of computer software to enter, edit, store, retrieve and print the document. तो बेसिकली जब आप अपना डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हो तो आप क्या कर सकते हो, उसके अंदर अपने डॉक्यूमेंट्स में अपने कंटेंट को स्टोर कर सकते हो या एंटर कर सकते हो, बाद में आप कभी चेंज कर सकते हो, एडिट कर सकते हो, स्टोर कर सकते हो, रिट्रीव कर सकते हो, आप उसको फॉर्मेट भी कर सकते हो, लाइक फॉर्मेटिंग्स वगैरह, लाइक बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, जो भी आप चाहें। इसके अलावा बहुत सारे आप यहाँ पर जो है वो ऑब्जेक्ट्स जो है वो इंसर्ट कर सकते हैं। आ, कह सकते हैं कि लाइक आप यहाँ पर टेबल इंसर्ट कर सकते हैं, आप यहाँ पर जो है वो आ, जो इमेजेस इंसर्ट कर सकते हैं, इलिस्ट्रेशंस आप यहाँ पर जो है इंसर्ट कर सकते हैं, कुछ शेप्स आप इंसर्ट कर सकते हैं, आप हाइपरलिंक लगा सकते हैं, बहुत सारे काम यहाँ अपने पास हो सकते हैं। तो इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर हम लोग देखें तो जब आप अपने वर्ड प्रोसेसर में डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं तो उसके लिए आप किसी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को यूज लेते हैं, तो हमारे पास यहाँ पर कौन सा होगा, वो होगा लिब्रे ऑफिस राइटर। इसी टाइप से फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट होता क्या है, तो document refers to a set of written page, ठीक है। बहुत सारे पेजेस का आपके पास एक कलेक्शन है, उसमें एक पेज भी हो सकता है, एक से ज्यादा पेज भी हो सकते हैं। तो बेसिकली कह सकते हैं document refers to a set of written page, the process of creating a document, ठीक है। जब आप डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, Documentation. तो जब आप लोग अपना डॉक्यूमेंट क्रिएट कर रहे होते हैं, डॉक्यूमेंट में आप कुछ भी काम कर रहे होते हैं, तो आप कह सकते हैं कि मैं अपना Documentation का काम कर रहा हूँ। तो Documentation क्या हो गया, वर्ड प्रोसेसर को यूज करते हुए अपने डॉक्यूमेंट को एडिट करना या क्रिएट करना या उसमें कोई भी प्रोसेसिंग करवाना। इसी टाइप से फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट्स क्या है, तो document can be letter, reports, manuscripts, books या कुछ भी आप कह सकते हैं। लाइक कोई भी आप अपना डॉक्यूमेंट जब क्रिएट करते हैं उसमें आप चाहें तो अपने टेक्स्ट इंसर्ट कर सकते हैं या टेक्स्ट के अलावा कोई दूसरे भी आपके पास ऑब्जेक्ट्स को भी आप यहाँ इंसर्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग, क्योंकि बात कर रहा हूँ मैं आपसे कि हम लोग लिब्रे ऑफिस को लेंगे तो वो क्यों लेंगे, पहले हम उसके बारे में भी बात कर लें। तो friends Libre Office is a free and open source software, ठीक है। सबसे पहली बात क्या है कि एकदम फ्री है। अब फ्री है इसलिए हम लोग इसको यूज ले रहे हैं, हकीकत बात यही है कि हम लोग इसी वजह से ही इसको यूज ले रहे हैं, ठीक है। तो हमारा जो Syllabus है उस Syllabus में भी हम लोग जो है इसी को यूज क्यों कर रहे हैं, रीजन है। जैसे हम लोग जानते हैं कि जैसे हमारे स्कूल में फ्रेंड्स हंड्रेड प्लस कंप्यूटर सिस्टम्स होते हैं। अब हम लोग जो है वो माइक्रोसॉफ्ट को भी ले सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट का आपको जो है वो लाइसेंस परचेस करना पड़ता है। तो जब आप उसको पे करेंगे आपको लाइसेंस मिलेगा एक कंप्यूटर के लिए। ऐसे फ्रेंड्स आपकी स्कूल्स में शायद फिफ्टी है, हंड्रेड या हंड्रेड प्लस कंप्यूटर्स है, उन सभी के लिए लाइसेंस लेना बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाएगा।
अब सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट का आपको यहाँ वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट यानी कि ऑफिस ही नहीं, उसके साथ साथ आपको माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम भी खरीदना पड़ेगा विंडोज, ठीक है। तो स्कूल्स बेसिकली क्या करती है, यूज करती है लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को। आजकल जो भी सीबीएसई बेस्ड जो स्कूल्स है वो सारी के सारे लाइनक्स को यूज ले रही है। रीजन क्या है, फ्री है, कोई उसके वो हेडेक नहीं है कि आपको जो है लाइसेंस वगैरह परचेस करना है। अब ऑलमोस्ट सारे के सारे सॉफ्टवेयर जो विंडोज पे चलते हैं वो सारे के सारे आप लाइनक्स पे भी चला सकते हैं, ऑलमोस्ट सारे। तो यहाँ पर जो है फ्रेंड्स हम लोग यूज करने वाले हैं वो है लिब्रे ऑफिस। अब लिब्रे ऑफिस जो है हो सकता है कि आपकी कंप्यूटर जो है लाइक अगर आप घर पे हैं और आपके घर पे अगर विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आप वहां पर भी उसको यूज कर सकते हैं, और साथ में अगर स्कूल में लाइनक्स है तो आप वहां पर भी यूज कर सकते हैं। सेम फीचर्स है, आप उसको यूज में ले सकते हैं। तो आई थिंक हम लोग यहाँ ये जो डिस्कस करें आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर हम लोग लाइनक्स में या विंडोज दोनों पे ही जो है लिब्रे ऑफिस राइटर को यूज ले सकते हैं। लिब्रे ऑफिस का जो पूरा का पूरा पैकेज है, जो ऑफिस का जो पैकेज है पूरा का पूरा हम लोग डाउनलोड करेंगे और उसमें से जो भी आपको सॉफ्टवेयर चाहिए, लाइक आपको कैल्क चाहिए या आपको प्रेजेंटेशन चाहिए या राइटर चाहिए, कोई भी आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो समझ में आ गया कि फ्री सॉफ्टवेयर है और साथ में आपका ओपन सोर्स है। अब ओपन सोर्स का मतलब क्या हो जाता है कि ये आपको सिर्फ सॉफ्टवेयर ही नहीं देता बल्कि उसके साथ साथ आपको उसकी पूरी कोडिंग की फाइल भी अवेलेबल करवा देता है। तो आई थिंक ये क्लियर हो गया होगा। इसी टाइप से देखें तो फ्रेंड्स हम लोग इसको कहाँ से जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो friends we can download from W W W dot LibreOffice dot O R G. इस वेबसाइट्स पर अगर आप जाएंगे तो आप वहां से भी जो है इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं इस कंप्यूटर में सबसे पहले जो है वो डाउनलोड कर लेता हूं अपने लिब्रे ऑफिस राइटर को या अपने लिब्रे ऑफिस को कंप्लीटली। देन हम लोग देखेंगे उसको किस तरीके से इंस्टॉल करेंगे और फिर उसके बाद में हम लोग कंटिन्यू करेंगे इसके फर्स्ट टॉपिक से। तो फ्रेंड्स मैं इंटरनेट कनेक्ट कर लेने के बाद अपने इस कंप्यूटर के ब्राउजर पे आ चुका हूँ। ब्राउजर में जाके लिखता हूँ फ्रेंड्स लिब्रे ऑफिस डाउनलोड। अगर आप सिंपल ये लिख दीजिए या कंप्लीटली मैंने आपको पाथ भी बताया था, तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर Libre Office writer dot O R G या Libre Office dot O R G आपके सामने डिस्प्ले होगा। अब फ्रेंड्स ये आपको जो है वो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर भी दिखाता है और थोड़ा पुराना वाला भी दिखाएगा, तो डाउनलोड आपको करना है। देखिए यहाँ अपने सिलेबस में जो है फ्रेंड्स वो सिक्स पॉइंट समथिंग का है, ठीक है, तो आप ये चाहें तो ले सकते हैं। और अभी आज की डेट में जो लेटेस्ट आपके पास अवेलेबल है वो सेवन पॉइंट जीरो पॉइंट फोर है, तो आप दोनों में से जो लेना चाहें आप ले सकते हैं, कोई खास फर्क नहीं होगा। लाइक जो सिक्स वाले जो सारे फीचर है वो सेवन में भी चलेंगे। अब सेवन में फ्रेंड्स कुछ फीचर्स जो है वो नए आ चुके होंगे, लाइक सेवन पॉइंट जीरो पॉइंट फोर में कुछ फीचर्स नए आ गए, तो शायद वो जो है आपके पुराने कंप्यूटर जो कंप्यूटर जो पुराना आपके पास जो सॉफ्टवेयर है उसमें सपोर्ट नहीं करे। तो फ्रेंड्स एक काम करते हैं, हम लोग यहाँ पर इसी को डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा है विंडोज 64 बिट पे चलाने के लिए ऑलमोस्ट हमारे पास जो जो भी कंप्यूटर सिस्टम है, अगर पिछले दस एक साल के आसपास देखें तो फ्रेंड्स वो सारे 64 बिट की मशीन ही होती है, तो इसलिए हम लोग डायरेक्ट 64 बिट को डाउनलोड कर लेते हैं। फ्रेंड्स जैसे ही आप इस बटन पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे यहाँ पर ये जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। बस मुझे यहाँ पर क्या करना, देखिए योर डाउनलोड जो भी है आपके पास ये फाइल आ चुकी है, ठीक है, यहाँ डाउनलोड होना शुरू हो रहा है।
देख सकते हैं आप नीचे यहाँ आपके सामने डाउनलोडिंग का ऑप्शन शुरू हो चुका है। यहाँ कुछ टाइम लगाएगा तो एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में लाइक थ्री हंड्रेड टू एम बी का एक सॉफ्टवेयर है, तो ये जब आपके पास कंप्लीट इंस्टॉल हो जाएगा, मींस कंप्लीट डाउनलोड हो जाएगा, तो उसके बाद हम लोग इसको इंस्टॉल। तो फ्रेंड्स जब तक अपना सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है हम लोग तब तक कुछ और टॉपिक्स डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं important features of a word processor. Word processor के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फीचर्स होते हैं वो डिस्कस करते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले ईज एंड स्पीड, मतलब हम लोग इसको ईजी तरीके से जो है अपने डॉक्यूमेंट्स को क्रिएट कर सकते हैं और स्पीड के साथ। लाइक अगर आप चाहते हैं कि एक अच्छा सा डॉक्यूमेंट बनाना तो आपके माइंड में आ चुका है आपको क्या लिखना है, बस आप सीधे सीधे उसको टाइप कर सकते हैं। देन उसके बाद में आप उसकी साइज़ को चेंज कर सकते हैं, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन जो भी आप करना चाहें। लाइक अगर आप बॉर्डर वगैरह अप्लाई करना चाहते हैं उसमें कोई इमेजेस, चार्ट, ग्राफ जो भी आप डालना चाह रहे हैं, ठीक है, टेबल्स वगैरह, तो आप सब कुछ यहाँ पर सेट कर सकेंगे। तो बहुत ईजी तरीके से आप इसको क्रिएट करते हैं और थोड़ा स्पीडली आप इसको क्रिएट कर सकते हैं। इसी तरीके से देखें तो फ्रेंड्स इसका एक और फीचर है, वो एडिटिंग फीचर है। लाइक अगर आपने आज डॉक्यूमेंट बना दिया, आपने फाइल सेव कर दी, आप चाहते हैं दो पाँच दस दिन बाद में उस फाइल में फिर से चेंजेस करना है, तो आप यहाँ पर जो है एडिटिंग फीचर्स को भी यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली एडिटिंग का मतलब क्या हो गया, आप कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं, कुछ कंटेंट को फाइंड कर सकते हैं, उसके बाद आप उसको रिप्लेस कर सकते हैं। इसी टाइप से बहुत सारे और एडिटिंग के फीचर है जो हम लोग डिस्कस करेंगे आगे चलते हुए। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप इसमें फॉर्मेटिंग फीचर्स अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि आप चाहते हैं कि आपके पेज के ऊपर चारों साइड में आपको बॉर्डर लेना है, आप बैकग्राउंड के अंदर फ्रेंड्स यहाँ पर जो है वो कलर डालना चाह रहे हैं, आपके टेक्स्ट का कलर चेंज करना चाह रहे हैं, bold, italic, underline, superscript, subscript, या फ्रेंड्स आप स्ट्राइक थ्रू, या ऐसे बहुत सारे और एडिटिंग के फीचर्स है या फॉर्मेटिंग के फीचर्स है वो आप अपने कंटेंट पे अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आप कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स आपके पास स्टोरेज फीचर्स है, लाइक आप अपनी इस फाइल को जो क्रिएट कर रहे हैं आप इसको अपने कंप्यूटर सिस्टम में सेव कर सकते हैं। दस दिन बाद अगर आपको इस फाइल की रिक्वायरमेंट है, कुछ महीनों बाद, कुछ साल बाद भी अगर आपको इस फाइल की रिक्वायरमेंट है तो आप इजीली इस फाइल को जो है एक्सेस कर पाएंगे। तो बेसिकली हम लोग कह सकते हैं कि आप अपनी फाइल को अपने कंप्यूटर सिस्टम में जो है वो स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स ग्राफिक फीचर है। ग्राफिक फीचर का क्या मतलब हो गया कि हम लोग यहाँ पर जो है इमेज इंसर्ट कर सकते हैं, साथ में हम लोग यहाँ पर जो है वो अपनी टेबल इंसर्ट कर सकते हैं, यहाँ हम लोग फ्रेंड्स हाइपरलिंक इंसर्ट कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पर जो है कह सकते हैं कि शेप्स इंसर्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से और भी बहुत सारे और आपके पास ग्राफिक्स से रिलेटेड कुछ ऑप्शंस हैं जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, तो आप बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड Printing का फीचर है, यानी कि आपने डॉक्यूमेंट बनाया, आप चाहते हैं इसको प्रिंट आउट निकालना तो आप उसको प्रिंट भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने कोई स्पेलिंग में मिस्टेक कर दी है तो friends vocabulary and spelling check features भी इसकी खुद की जो है वो खूब सारी जो स्पेलिंग्स है वो अपने पास स्टोर करता है अपनी डायरेक्टरी के या अपनी डिक्शनरी के अंदर। फ्रेंड्स उसके बाद में हम लोग जो है उसको इजीली एक्सेस कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने कोई नए वर्ड भी उसमें स्टोर करवा सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड Mail Merge फीचर आएगा। तो Mail Merge क्या होता है? Mail Merge का मतलब होता है कि जब आप अपना एक डॉक्यूमेंट बनाते हैं और आप चाहते हैं उसको जो है पाँच, दस, बीस, पचास या सौ, दो, पाँच सौ लोगों को भेजना, तो आप वहां पर Mail Merge का फीचर यूज कर सकते हैं। जैसे आ, मैं ये कह सकता हूँ कि कई बार ऐसा होता है कि स्कूल्स ने जो है वो न्यू ईयर विश किया है, आपको क्रिसमस विश किया है, दीपावली विश किया है, तो फ्रेंड्स वो क्या करते हैं, केवल एक डॉक्यूमेंट लाइक।
एक एक जो है वो पैराग्राफ समथिंग कुछ टाइप कर देते हैं, देन उसके बाद में वो क्या करते हैं, जब प्रिंट करना है तो वो चाहते हैं कि पर्टिकुलर नेम वाइज आपको सबको अवेलेबल करवाए, तो वो क्या करेंगे, एक डॉक्यूमेंट होगा अलग से, एक अलग से एक फाइल होगी जिसके अंदर आप सभी लोगों के नेम होंगे, वहां पर स्कॉलर नंबर होगा, फादर नेम होगा। बस वो क्या करेंगे, दोनों फाइल को लिंक कर देंगे। तो जब प्रिंट होगा तो मेन डॉक्यूमेंट तो एज इट इज रहेगा, बस वो क्या करेंगे ऊपर का नाम जो है, लाइक आपका नेम, आपका फादर नेम, स्कॉलर नंबर या और कोई इंफॉर्मेशन जो उसमें ऐड करना चाहते हैं लेटर में, वो सबकी अलग अलग होती है। तो एक अलग फाइल होती है जिसको हम लोग कह सकते हैं फ्रेंड्स, आपके पास में सोर्स फाइल होती है आपके पास और एक मेन फाइल होती है, दोनों को क्या करते हैं, मर्ज करते हैं। तो Mail Merge में जो आप एक से ज़्यादा लोगों के लिए एक जैसा ही डॉक्यूमेंट बना के सेंड कर सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स यहाँ पर ऑब्जेक्ट लिंकिंग एंड एम्बेडिंग का फीचर भी होता है। तो आप अपने ऑब्जेक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं, देन आप उसको लिंक कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या होता है हम लोग आगे इसको डिस्कस करते हैं। बेसिकली ये चीज़ें आपको समझ में आएगी, तो ये इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। इसी तरीके से देखें तो फ्रेंड्स अपने पास नेक्स्ट है वो है वर्ड प्रोसेसर एप्लीकेशन। कौन कौन से वर्ड वर्ड प्रोसेसर एप्लीकेशन तो हमने डिस्कस किया, जैसे कि आपके पास एम एस वर्ड है। तो फ्रेंड्स एम एस वर्ड जो ऐसा सॉफ्टवेयर है जो आप लोग अपने डेस्कटॉप पे यूज कर सकते हैं। हालांकि आजकल ये आपके मोबाइल बेस्ड भी है, आप मोबाइल में भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, मोबाइल में भी आपको वर्ड एप्लीकेशन यानी कि एम एस वर्ड जो है ऐप आपको अवेलेबल हो जाती है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि एम एस वर्ड के लिए आपको उनको पे करना होता है, बेसिकली अपने कंप्यूटर सिस्टम की बात करें तो। उसके अलावा नोटपैड एंड वर्डपैड है जो फ्रेंड्स अपने पास यहाँ पर प्लेन टेक्स्ट एडिटर है। अब प्लेन टेक्स्ट एडिटर क्या होता है? तो फ्रेंड्स प्लेन टेक्स्ट एडिटर का मतलब होता है जिसमें केवल आप अपने कंटेंट को यानी कि आपके टेक्स्ट को स्टोर कर सकते हैं, प्लेन टेक्स्ट होगा। ठीक है, उसके अलावा अगर आप चाहते हैं यहाँ पर इमेजेस, टेबल्स, ये सारी चीज़ें इंसर्ट करना अपने ऑब्जेक्ट, तो आप वो नहीं कर सकते। तो वो किस में कर सकते हैं आप, या तो आप यहाँ पे यूज़ करें वर्ड, या आप यूज़ कर सकते हैं ओपन ऑफिस का राइटर, या फिर आपके पास लिब्रे ऑफिस राइटर या गूगल डॉक्स। तो ये जो आपके पास है ये सारे फ्रेंड्स, जैसे एक आपके पास था प्लेन टेक्स्ट एडिटर, तो दूसरा आपके पास होता है यहाँ पर डॉक्यूमेंट एडिटर। ठीक है, तो डॉक्यूमेंट एडिटर के अंदर आप अपने डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं और उसमें वो सारी चीज़ें आप स्टोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो भी आप नाम देख रहे हैं, जैसे एम एस वर्ड है, नोटपैड वर्डपैड है, ओपन ऑफिस राइटर है आपके पास में, लिब्रे ऑफिस राइटर है, ये सारे के सारे जो है अपने पास में वो डेस्कटॉप बेस्ड यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हैं। इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि इंटरनेट बेस्ड यूज़ करना, तो आप उसके लिए फ्रेंड्स गूगल डॉक्स को भी यूज़ ले सकते हैं। ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर हैं, ये बहुत लिमिटेड नाम मैंने बताया, इसके अलावा भी और बहुत सारे नाम हैं, तो आप उनको भी जो है यूज़ कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें से हम लोग जो यूज़ करने वाले हैं वो कौन सा है, लिब्रे ऑफिस राइटर। तो हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि मैं बैकग्राउंड में जो है वो लिब्रे ऑफिस राइटर को डाउनलोड कर रहा था, तो वो डाउनलोड हो चुका है। तो फ्रेंड्स अब मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ। तो मेरे कंप्यूटर के अंदर जो है इसको मैंने डाउनलोड कर लिया था, उस पर जाके जैसे फ्रेंड्स मैंने क्लिक किया है, आपके सामने इस टाइप से ओपन ऑफिस सिक्योरिटी आएगी। देन इसके बाद में आपको यहाँ पर क्या करना है, केवल रन बटन पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स ये जो बैकग्राउंड में इस सॉफ्टवेयर को जो इंस्टॉल करना स्टार्ट कर देगा, अभी कुछ प्रोसेसेस होंगे, देन उसके बाद में कुछ चीज़ें आपसे पूछेगा। ठीक है, इसके बाद में आपको यहाँ सिंपल सा क्या करना होगा फ्रेंड्स, तो यहाँ हम लोग जाके कर सकते हैं नेक्स्ट।
इसके बाद में टिपिकल करना है या कस्टम करना है, कस्टम में आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। लाइक इसमें से जो, क्योंकि ये पूरा एक आपके पास पैकेज है, ऑफिस का एक पैकेज है, आप इसमें से पर्टिकुलर किसी एक दो सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना चाहते हैं, किसी को नहीं करना चाहते तो आप कस्टम पे जा सकते हैं। फ्रेंड्स मैं टिपिकल पे जाता हूँ और उसके बाद यहाँ से कर लेता हूँ नेक्स्ट। अब उसके बाद में बोल रहा है क्रिएट अ शॉर्टकट डेस्कटॉप, ठीक है, create a shortcut on desktop, तो आप यहाँ से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि जैसे आप अपने कंप्यूटर को है ना तो सिस्टम स्टार्टअप पे इसको लोड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। हम लोग केवल इसको डेस्कटॉप पे क्रिएट करना चाह रहे हैं, ठीक है। इसके बाद में फ्रेंड्स मैं यहाँ इंस्टॉल कर दूंगा। देखिए इंस्टॉलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और इसके बाद में जो है वो डेस्कटॉप के ऊपर जाकर के इसका शॉर्टकट आइकन क्रिएट हो जाएगा, वहीं से हम लोग इसको ऑपरेट कर सकेंगे। तो देखते हैं जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है। तो इस टाइप से फ्रेंड्स वो अपना इंस्टॉल हो चुका है। अब उसके बाद में बस आप स्टार्ट बटन पे क्लिक कर सकते हैं। आपके सॉफ्टवेयर का नाम जो है फ्रेंड्स वो है लिब्रे ऑफिस, तो आप लिब्रे ऑफिस देख सकते हैं। इस पर जाके जैसे स्टार्ट बटन पे जाएंगे लिब्रे ऑफिस राइटर आ जाएगा। आप यहाँ से कैल्क देख सकते हैं, लिब्रे ऑफिस पर्टिकुलर पूरे स्वीट को भी आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपके सामने आपका जो लिब्रे ऑफिस है वो आपको इस टाइप से डिस्प्ले करेगा। मैं यहाँ से जो है यूज़ कर सकता हूँ कोई भी, ठीक है। तो अगर हम लोग राइटर को यूज़ करना चाह रहे हैं जो अपना टॉपिक है Documentation के लिए, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर राइटर के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप लोग चाहते हैं स्प्रेडशीट पे काम करना तो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं कैल्क स्प्रेडशीट। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर जो है इम्प्रेस सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं प्रेजेंटेशन के लिए। इसी टाइप से फ्रेंड्स यहाँ पर ड्रॉ है, मैथ है, बेस है, तो ये और भी कुछ सॉफ्टवेयर है। तो हम लोग यहाँ पर क्योंकि अभी हमारे सिलेबस में राइटर है तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर राइटर पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही राइटर पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपके सामने जो है वो जैसे एम एस वर्ड की स्क्रीन आती है वैसे ही आपके सामने यहाँ पर ओपन ऑफिस राइटर की एक स्क्रीन आ जाएगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपके सामने जो है वो एक स्क्रीन आ चुकी है। आप देख सकते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर है, डिफॉल्ट यहाँ पे लिखा अनटाइटल्ड वन, यानी कि आपने अभी इस फाइल को सेव नहीं किया है। इसी टाइप से फ्रेंड्स इसके अंदर बहुत सारे आपके पास फ्रेम्स की जो आ, कह सकते हैं इसके जो पार्ट है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले देखते हैं हमारे सामने ये वाली लाइन जिस पे लिखा है अनटाइटल्ड, यहाँ पर अपनी फाइल का टाइटल स्टोर होता है, फाइल का नेम आता है। तो इस वाली लाइन को फ्रेंड्स हम लोग सबसे ऊपर वाली लाइन है इसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पर टाइटल बार। अब टाइटल बार पे देखें तो फ्रेंड्स यहाँ आपके पास है मिनिमाइज है, मैक्सिमाइज है और क्लोज बटन, तीन टाइप के बटन होते हैं, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज बटन। इसी टाइप से फ्रेंड्स यहाँ अगर आप इस क्लोज बटन पे क्लिक करते हैं तो क्या होता है, अपना पूरा लिब्रे ऑफिस राइटर या अपना जो पूरा सॉफ्टवेयर है वही पूरा क्लोज हो जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपने क्या बनाई है, एक फाइल बना रहे हैं, तो अगर आप इस फाइल को क्लोज करना चाहते हैं तो इसके जस्ट नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपके पास क्लोज डॉक्यूमेंट का ऑप्शन भी है, जिसकी शॉर्टकट होती है फ्रेंड्स अपने पास कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर जो है सबसे पहले देख रहे थे ये टाइटल बार था। इसके बाद है फ्रेंड्स आपके पास कुछ मेन्यू बार, जैसे फाइल मेन्यू है, एडिट मेन्यू है, व्यू मेन्यू है, इंसर्ट मेन्यू है, फॉर्मेट मेन्यू है, स्टाइल है, टेबल्स है, ठीक है, फॉर्म्स है, ये आपके पास में टूल्स है, विंडोज है, हेल्प है। अब देखिए सारे के सारे टॉपिक अपने इस बार जो है वो नाइन्थ में नहीं है, तो नाइन्थ में कुछ पार्ट है और कुछ पार्ट टेंथ में भी होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं इसमें से जैसे फाइल अगर आप देखें तो इसमें आपको ऑप्शन मिल जाएगा न्यू, ओपन, ठीक है। तो ये सारे क्या आपके पास फाइल, एडिट, व्यू सारे मेन्यूज है, और जिस बार पे जिस रो में ये है उस पूरी रो को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर मेन्यू बार।
उसके बाद फ्रेंड्स अपने पास यहाँ पर कुछ टूल बार्स होती है। जैसे आपके पास सबसे पहले एक स्टैंडर्ड टूल बार है जिसमें एक न्यू का आपको बटन दिखाई दे रहा होगा, ऐसी ओपन है आपके पास। इसी तरीके से फ्रेंड्स आपके पास में सेव है और अगर आगे देखें तो अपने पास फ्रेंड्स जैसे प्रिंट ऑप्शन है या आपके पास में टॉगल प्रिंट व्यू है, प्रीव्यू, इसी टाइप से फ्रेंड्स आपके पास कट है, कॉपी है, पेस्ट है, फॉर्मेट पेंटर है, ऐसे बहुत सारे और ऑप्शंस आपको यहाँ दिखाई देते हैं। तो फ्रेंड्स ये है स्टैंडर्ड टूल बार। इसके बाद अपने पास फ्रेंड्स यहाँ पर फॉर्मेटिंग टूल बार आती है या फॉर्मेटिंग बार आती है, जिसमें हम लोग यहाँ से कोई फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, फॉन्ट की साइज चेंज कर सकते हैं, अपने कंटेंट को फ्रेंड्स हम लोग यहाँ से बोल्ड, इटैलिक या फिर अंडरलाइन कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ स्ट्राइक थ्रू को यूज़ कर सकते हैं, सुपर स्क्रिप्ट ऑप्शन है, सब स्क्रिप्ट ऑप्शन है। हम लोग यहाँ से जो है वो फॉर्मेटिंग को क्लियर कर सकते हैं, अपने टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग को। आप कंटेंट को चेंज करना चाहते हैं, उसकी साइज या सॉरी उसका कलर, आप कलर चेंज कर सकते हैं, बैकग्राउंड में हाईलाइटर को यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से आप यहाँ पर अलाइनमेंट है, जैसे लेफ्ट साइड में लिखना चाह रहे हैं, राइट साइड में लिखना चाह रहे हैं, पेज के बीच में लिखना चाह रहे हैं, सेंटर अलाइनमेंट दोनों साइड से जस्टिफाई करना चाह रहे हैं, कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स अपने पास यहाँ पर है, आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं टॉगल को। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं बुलेट्स को, बुलेट्स आपके पास आ सकते हैं। इसी टाइप से आपके पास आगे नंबरिंग है, बुलेट्स एंड नंबरिंग। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ इंडेंट को हैंडल कर सकते हैं, अपने पेज की जो आ, जो लाइंस हम लोग लिख रहे हैं पैराग्राफ में, उन लाइंस को हम लोग अरेंज कर सकते हैं। इसी टाइप से और भी इसके अंदर जो है आ, बहुत सारे कुछ और ऑप्शंस आपको मिलेंगे, ठीक है। इसी के तरीके से अगर हम लोग देखें तो इसके बाद अपने पास फ्रेंड्स रूलर है, एक स्केल दिखाई दे रही है आपको, रूलर है। तो यहाँ हम लोग रूलर को भी देख सकते हैं कि ताकि हम लोग जब अपना टेक्स्ट लिख रहे हैं तो हमें पता चले कि हम लोग कहाँ पर क्या किस जगह पे लिख रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से फ्रेंड्स यही एक एरिया है, जैसे अगर आप ऊपर देखें, ठीक है, तो अगर मैं ऊपर वाला एरिया देख रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा जब मैंने क्लिक किया है तो ऊपर की तरफ है हेडर, ठीक है। तो हेडर क्या होता है कि अपने पेज में, यानी कि जो भी आप डॉक्यूमेंट बना रहे हैं, हर पेज के ऊपर की तरफ आपको हेडर डिस्प्ले होता है। लाइक अगर आप ऊपर अपने स्कूल का नाम देखना चाह रहे हैं जब डॉक्यूमेंट बना रहे हैं, तो आप देखते हैं ऐसा होता भी जब आप कई बार कोई नोट्स देखते हैं तो नोट्स में सबसे ऊपर जो आपके स्कूल का नाम हो सकता है, चैप्टर नेम हो सकता है, पेज नंबर हो सकता है। तो ऊपर की तरफ जो हर पेज पे होता है, ठीक है, हर पेज में ऊपर की तरफ जब कुछ कॉमन कंटेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं हेडर है। और इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर ये पेज के नीचे की तरफ होता है तो हम लोग उसको क्या बोलते हैं, फुटर है, ठीक है। तो ये आपके पास में हेडर का पार्ट था। अगर आप नीचे की तरफ आते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ आपके पास में सबसे नीचे की तरफ आपके पास फुटर का पार्ट होता है, ठीक है। इस जगह पे ये देख सकते हैं आप, ये फुटर का पार्ट है नीचे, और इसके बीच में आप अपना डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग भी यहाँ पर क्या करते हैं, अपना डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं। लाइक मैं यहाँ पे लिखना चाहता दिस, ठीक है, इज अ सैंपल टेक्स्ट, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हैं। फ्रेंड्स मैंने लिख दिया this is a sample text. अब इसके बाद में मुझे यहाँ कुछ और कंटेंट लिखना है, आप और लिख सकते हैं। फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है आगे आपको बता भी दूंगा, कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। कॉपी पेस्ट के लिए आप सिंपल सा कंट्रोल के साथ सी दबा सकते हैं और कंट्रोल के साथ आप वी दबा सकते हैं। इस टाइप से आपका कंटेंट जो है फ्रेंड्स कॉपी पेस्ट हो रहा है। तो मैं कंट्रोल वी बार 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 पेस्ट कर रहा हूँ। इस टाइप से मैंने एक कंटेंट यहाँ लिख दिया है। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं इसी टेक्स्ट को फिर से सेव करता हूँ, एक बार और कंट्रोल सी करता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ और उसके बाद में नेक्स्ट लाइन में आने के बाद कंट्रोल वी करता हूँ, तो एज इट इज़ वो डॉक्यूमेंट आपको दिखाई देगा।
तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा हम किस तरीके से अपना राइटर स्टार्ट करते हैं और राइटर में किस तरीके से अपनी फाइल क्रिएट करते हैं। देखिए ये आपने एक फाइल क्रिएट कर दी है, अब इस फाइल को आप चाहते हैं सेव करना, आप सेव भी कर सकते हैं ताकि फ्यूचर में आप इस फाइल को फिर से यूज कर सकें। सेव करने के लिए क्या है फ्रेंड्स, फाइल में जाएंगे आप। फाइल में जाने के बाद आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, इनमें से आपके पास कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे एक सेव होता है, एक सेव एज होता है, एक सेव रिमोट होता है, एक सेव या कॉपी होता है और सेव ऑल होता है। तो सारे ऑप्शन सेव जैसे हैं। अगर आप इस फाइल को अपने कंप्यूटर में सेव करना चाह रहे हैं तो आप किस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, सेव। इसी टाइप से अगर आप सेव एज करते तो जो फाइल आपने ओपन कर रखी है उसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बनती है। अब देखिए ये क्योंकि अभी तक ओरिजिनल भी नहीं बनी तो डुप्लीकेट तो बनेगी नहीं, तो जब स्टार्टिंग में आप चाहे सेव करें चाहे सेव एज करें उसमें कोई फर्क नहीं होता है, हमेशा आपकी फाइल पहले सेव होगी। अगर फ्रेंड्स आपकी फाइल एक बार सेव हो चुकी है, देन अगर आप सेव एज करते हैं तो वो वाली फाइल जिसमें आपने जिसको ओपन किया है तो उसको आप लोग उसकी एक कॉपी बना सकते हैं और जो अब आप काम करेंगे वो नई वाली फाइल के अंदर आप उसके जो भी चेंजेस है वो आप कर रहे हैं। तो कहने का मतलब है सेव से क्या होता है, आपकी फाइल जो है वो आपके कंप्यूटर में स्टोर हो जाती है और सेव एज से उस फाइल की एक डुप्लीकेट कॉपी बन जाती है। ऐसे ही फ्रेंड्स सेव रिमोट है तो रिमोट मतलब कोई दूसरा सर्वर आपने कनेक्ट कर रखा है। लाइक कई बार ऐसा होता है कि हम लोग एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं तो उस टाइम पर अगर आप चाहते हैं कि आपकी फाइल आपके कंप्यूटर में नहीं बल्कि किसी दूसरे कंप्यूटर पे या किसी सर्वर पे स्टोर होनी चाहिए, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर यहाँ यूज कर सकते हैं सेव रिमोट ऑप्शन। इसी टाइप से सेव अ कॉपी, तो उसकी एक कॉपी बन जाएगी और आपने एक से ज़्यादा फाइल्स ओपन कर रखी है, सभी को आप एक साथ सेव करना चाहते हैं तो आप सेव ऑल बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं इस फाइल को अपने कंप्यूटर में सेव कर लेता हूँ। लाइक मैं सेव बटन पे क्लिक करता हूँ तो ये मुझसे पूछता है आपको फाइल किस जगह पे सेव करनी है। आप अपने डॉक्यूमेंट में कहीं पर भी सेव कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट आपकी जो फाइल होती है वो फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट्स नाम के फोल्डर में जाके स्टोर होती है, तो आप इसका कोई भी नाम रख सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको यहाँ पर देखना है डॉट ओ डी टी, ठीक है, डॉट ओ डी टी ये क्या होता है, एक एक्सटेंशन होता है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ अपने एक फाइल को नाम दे देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर कुछ भी नाम दे सकते हैं, लाइक फ्रेंड्स मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ डेमो, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपकी जो फाइल स्टोर होगी, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स नाम के फोल्डर में, तो उसका नाम क्या होगा, डेमो डॉट ओ डी टी, ठीक है, क्योंकि ये ओ डी एफ टेक्स्ट फॉर्मेट के अंदर या टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स के अंदर इसको स्टोर करती है। तो फ्रेंड्स बस मैं इसको लिखूंगा डेमो, ठीक है। तो जैसे ही आप इसको डेमो करेंगे ऑटोमेटिक इस फाइल को सेव कर देगा। अगर आप अभी इसका टाइटल देख रहे हैं तो अभी इसका टाइटल क्या था, अनटाइटल था। अभी अगर आप देखेंगे तो क्या हो चुका है, डेमो डॉट ओ डी टी, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा आप फाइल को किस तरीके से सेव कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर आपने अपनी फाइल को सेव कर दिया है, मैं इस फाइल को क्लोज करना चाह रहा हूँ तो फाइल में जाएंगे और आपके पास एक ऑप्शन होता है जो है क्लोज। तो देखिए क्लोज, इसकी शॉर्टकट भी है कंट्रोल डब्ल्यू भी आप यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपने जो फाइल अभी क्रिएट करी है वो फाइल आपकी क्लोज हो गई, जो रिसेंट में दिखा रहा है, ठीक है। अगर यहाँ देखना चाहें रिसेंट में देख सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसको भी क्लोज कर सकते हैं, वो रिसेंट ऑप्शन में दिखाता है।
इसी तरीके से फ्रेंड्स वापस अगर आप राइटर ओपन करना चाह रहे हैं, आप फिर से राइटर पे जा सकते हैं, यहाँ आपको ऑप्शन मिल गया। इसी तरीके से आप पहले की बनी हुई फाइल को ओपन करना चाह रहे हैं, फाइल में जाएंगे, क्या ऑप्शन था आपके पास, ओपन, और यहाँ आप उस फाइल को सेलेक्ट करेंगे जिसको आप ओपन करना चाह रहे हैं। तो फ्रेंड्स अपनी जो फाइल थी वो थी डेमो डॉट ओ डी टी, ठीक है, एक टेक्स्ट फाइल पहले से अलग से पड़ी हुई थी। तो फ्रेंड्स जैसे ही मैंने इसको क्लिक किया, आप देखेंगे वही फाइल आपके सामने ओपन हो चुकी है। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर मैं फिर से एक और नई फाइल ओपन करना चाहता हूं तो मेरे पास कुछ ऑप्शंस है, या तो फाइल में जाऊंगा, न्यू बटन पे क्लिक कर दूंगा और इसमें ऑप्शन क्या मिलेगा, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो अगर आप एक नया टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, एक नया डॉक्यूमेंट अगर आप स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो आपको क्या करना होगा, फाइल में जाना होगा, न्यू में जाना होगा और टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पे जाके क्लिक करना होगा, जिससे आपकी नई एक फाइल ओपन हो जाएगी। देखते हैं, हो चुकी है। अब मैं इसको नहीं लेना चाह रहा हूं, इसलिए फ्रेंड्स वापस इसको मैं क्लोज कर देता हूं। तो शॉर्टकट थी अपने पास कंट्रोल डब्ल्यू, आप क्लोज भी कर सकते हैं। एक और तरीका था फ्रेंड्स नई फाइल को क्रिएट करने का, आप यहाँ फाइल के जस्ट नीचे जो स्टैंडर्ड टूल बार था यहाँ पर भी देख सकते हैं, न्यू बटन पे जैसे ही आप जाके क्लिक कर देंगे आपके सामने फिर से एक नई फाइल ओपन हो जाएगी। आप इसमें कुछ काम कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो ठीक है, बट मैं इसको भी कैंसिल कर देता हूँ। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जब आप इस न्यू बटन पे जाते हैं तो आपके सामने एक शॉर्टकट भी जिसका नाम है कंट्रोल प्लस एन। तो फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर है तो शॉर्टकट कंट्रोल प्लस एन को भी यूज में ले सकते हैं। जैसे कंट्रोल एन क्लिक करेंगे फिर से आपके पास एक नई फाइल आ जाएगी। तो फ्रेंड्स फाइल को, एक नई फाइल को बनाने के लिए, एक नई फाइल को क्रिएट करने के लिए, एक नई फाइल को ओपन करने के लिए आपके पास जो तीन तरीके थे, एक कौन सा था, आप यहाँ से फाइल पे जा सकते हैं और उसमें न्यू बटन पे क्लिक करके भी टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, या नहीं तो क्या था आपके पास में, आप यहाँ स्टैंडर्ड टूल बार पे न्यू बटन पे क्लिक कर सकते हैं, या नहीं तो शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस एन को भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वाली फाइल को मैं क्लोज कर देता हूँ और अब मैं यहाँ से जो है एक नया टेक्स्ट डॉक्यूमेंट स्टार्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब इसके अंदर अगर आप देखें, जैसे मैं फाइल में जा रहा हूँ तो देखिए कुछ ऑप्शंस है आपके पास, जिसमें हम लोग यहाँ देखने वाले टेम्पलेट, ठीक है, क्योंकि टेम्पलेट्स के थ्रू भी अगर आप अपना डॉक्यूमेंट बनाना चाह रहे हैं तो टेम्पलेट्स में जा सकते हैं और आप यहाँ देख सकते हैं ओपन टेम्पलेट। आप जैसे ही ओपन टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे, अगर आपके कंप्यूटर में फ्रेंड्स कोई टेम्पलेट्स हैं तो वो आप यहाँ से फाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं। बेसिकली टेम्पलेट्स होते क्या, अगर हम ये बात करें तो फ्रेंड्स टेम्पलेट क्या होते हैं, यानी कि प्री डिफाइंड फॉर्मेट होता है। लाइक अगर मैं चाहता हूँ अपनी फोटो को एडिट करना, लाइक आप लोग करते भी अपने मोबाइल में फोटो एडिट करते तो देखा होगा साइड में चारों ओर एक बॉक्स बना हुआ आता है, लाइक एक फ्रेम बनी हुई आएगी, बैकग्राउंड में कोई कलर आएगा। आप लोग लाइक फेसबुक पे जाते हैं या व्हाट्सएप पे भी जाते हैं तो जब आप कई बार अपना स्टेटस डालते हैं तो आपने देखा होगा टेक्स्ट की एक साइज फिक्स होती है, टेक्स्ट का कलर फिक्स होता है, बैकग्राउंड आपने आपने जो है सेलेक्ट कर रखा होगा वो फिक्स होगा। आप अलग अलग थीम सेलेक्ट कर सकते हो। तो वैसे ही जब आप अपना डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं तो डॉक्यूमेंट में पहले से कुछ फॉर्मेट होता है। लाइक फ्रेंड्स मैं चाहता हूँ यहाँ पर एक कार्ड बनाना, ठीक है, अपनी डॉटर के लिए उसका जो बर्थडे है उसका एक कार्ड बनाना। तो उसके लिए क्या करना है, एक थीम होती है।
लाइक देख सकते हैं कि कहीं एक पर्टिकुलर जगह इमेज आएगी, कहीं किसी जगह पे टेक्स्ट आप स्टोर कर, जो टेक्स्ट है वो आप टाइप कर सकते हैं। इसी टाइप से कोई एक पर्टिकुलर फ्रेम बनी हुई आएगी, एक पर्टिकुलर कलर जो है वो सेलेक्टेड होगा। तो वो सब आपके पास जो थीम अवेलेबल है उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं यहाँ पर एक टेम्पलेट। तो टेम्पलेट जो है आप इंटरनेट से डाउनलोड भी कर सकते हैं और आप चाहते हैं अपनी खुद की कोई टेम्पलेट बना के रखना तो वो भी आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमने जो है डिस्कस किया है कि किस तरीके से हम लोग अपनी फाइल क्रिएट कर सकते हैं, किस तरीके से उस फाइल में हम लोग अपने कंटेंट को स्टोर कर सकते हैं, कैसे अपनी फाइल को सेव करते हैं, क्लोज करते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, सेव करने के लिए हमने अभी डिस्कस कर रखा है कि कैसे आप जाएंगे फाइल में, इसमें आप सेव पे, सेव एस पे, रिमोट पे, कॉपी पे या ऑल फाइल्स को आप सेव कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स कभी-कभी क्या होता है कि ऐसा हो सकता है आपने अपनी फाइल को सेव नहीं करी है लेकिन आपका कंप्यूटर सिस्टम बंद हो गया है, ठीक है। हो सकता है लैपटॉप की बैटरी की वजह से हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से हो सकता है, कोई दूसरे फेलियर की वजह से भी आपका सिस्टम बंद हो सकता है। तो उस सिचुएशन पे हम लोग ये चाहते हैं कि फ्रेंड्स हम जो काम कर रहे हैं वो तो हर थोड़ी देर बाद, हर दो मिनट बाद, हर पाँच मिनट बाद, हर दस मिनट बाद अपनी फाइल को सेव कर लिया जाए। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, एक ऑप्शन है टूल्स, टूल्स मेन्यू में जाएंगे और ऑप्शंस पे जाके क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फ्रेंड्स, वो है आपके पास यहाँ पर लोड, सेव, जनरल, ऐसे कुछ ऑप्शंस दिख रहे हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग क्योंकि सेव से रिलेटेड है तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, लोड एंड सेव पे जाएंगे, ठीक है। लोड एंड सेव पे आपके पास और कुछ ऑप्शन है तो आप यहाँ जनरल पे क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ अगर आप देखेंगे तो आपके पास सबसे पहले सेव के अंदर एक ऑप्शन आ रहा है, क्या है, save auto recovery information every ten minutes. मतलब आप चाहते हैं हर दस मिनट बाद आपकी फाइल का बैकअप जो है वो स्टे जो है स्टोर होता रहे या सेव होता रहे। आप चेंज कर सकते हैं हर दो मिनट बाद, हर पाँच मिनट बाद, आप जो टाइम डालना चाहें आप डाल सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से फ्रेंड्स आप अपनी फाइल को या जो भी आपने सेटिंग्स कर रखी है एक बार आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, देन आप इसको ओके कर सकते हैं। अब आप जो भी काम करेंगे हर दो मिनट बाद आपकी फाइल ऑटोमेटिक जो है वो सेव होती रहेगी। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमने यहाँ पर कुछ कंटेंट जो है वो लिखा था, ठीक है। आगे चलते हुए हम लोग देखेंगे भी कि किस तरीके से आप इसका जो है वो टेक्स्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं। लाइक आप जिस कंटेंट को भी आप सेलेक्ट करें, आप चाहें तो पूरे डॉक्यूमेंट को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स मैं सिर्फ ऐसे ही यहाँ पर जो है अपने कंटेंट का कलर चेंज करना चाह रहा हूँ, एक पर्टिकुलर पैराग्राफ का कलर ये ले लेता हूँ, इसी टाइप से इस पैराग्राफ का कोई दूसरा कलर ले सकता हूँ, ठीक है। ये चीज़ें हम लोग जानते हैं कि ऐसा हम लोग कर सकते हैं, इसका ये कलर ले लेता हूँ। इसी टाइप से फ्रेंड्स इसका जो थर्ड पैराग्राफ है अपने पास, इसका कुछ कलर मैं और ले सकता हूँ इस टाइप से। अब फ्रेंड्स अगर हम लोग चाहते हैं यहाँ से इस पैराग्राफ की जो पर्टिकुलर साइज़ है वो मैं चेंज करना चाह रहा हूँ तो सेलेक्ट कर सकते हैं आप। यहाँ आपको ट्वेल्व दिख रहा है, आप यहाँ चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे जाके क्लिक कर सकते हैं, देन आपको जो अच्छा लग जाए आप ट्वेंटी टू कर सकते हैं, टेक्स्ट की साइज़ बड़ी हो जाएगी। आपको लग रहा है नहीं मुझे वापस पहले जैसा करना है, आप अंडू कर सकते हैं कंट्रोल जेड शॉर्टकट की को यूज़ करते हुए। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर जाते हुए कि मैं यहाँ पर जो है एक टेबल क्रिएट करना चाहता हूँ तो आप टेबल बटन पे क्लिक कर सकते हैं। आप इंसर्ट करना चाह रहे हैं एक टेबल, ठीक है, इंसर्ट टेबल पे क्लिक कर सकते हैं। कितनी रो कितने कॉलम ये अगर आप बता देंगे तो आप सपोज फ्रेंड्स यहाँ पर जो है वो सपोज़ कि फाइव रोज लेना चाह रहे हैं जिसमें थ्री कॉलम्स लेना चाह रहे हैं और इस स्टाइल का आप एक टेबल क्रिएट करना चाह रहे हैं, आप एंटर कर सकते हैं। आप कुछ भी डेटा स्टोर कर सकते हैं। लाइक फ्रेंड्स मैं लिखना चाह रहा था यहाँ पर कि सीरियल नंबर है, देन उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर नेम है और उसके बाद में यहाँ पर परसेंटेज है। ठीक है, तो आप यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स के जो है वो डेटा स्टोर कर सकते हैं। लाइक इस तरीके से फ्रेंड्स मैं नेक्स्ट आ सकता हूँ 101। ठीक है, इसी तरीके से नेक्स्ट है आपके पास यहाँ पर 102 और यहाँ हम लोग जाके लिख सकते हैं 103। ठीक है, ये 103 हो जाएगा और ये 104। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर कुछ नेम डाल सकते हैं। लाइक किसी का नाम लिख सकता हूँ फ्रेंड्स, जैसे कि विनय है, ये अपने पास अमन है, ये अपने पास नीरज है और फ्रेंड्स ये अपने पास यहाँ पर जो है एक और स्टूडेंट का नाम डाल देता हूँ लाइक कमल। इसी टाइप से फ्रेंड्स इनके कुछ परसेंटेज है, लाइक हम लोग यहाँ इनके कुछ परसेंटेज डालना चाह रहे थे। ठीक है, इस टाइप से फ्रेंड्स ये कुछ वैल्यूज यहाँ स्टोर कर रहा है। तो इस टाइप से आपने यहाँ एक टेबल इंसर्ट कर दी है। इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, इंसर्ट में जाऊंगा और यहाँ पर कोई आप इमेज भी इंसर्ट कर सकते हैं। तो देखिए अगर आपके पास कोई इंसर्ट है आप इमेज इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे इस सिस्टम में देखता हूँ मैं कोई इमेज होगी, ठीक है, तो मेरे पास यहाँ कुछ इमेजेस पड़ी हो सकती है, आप वो इमेजेस ले सकते हैं, या तो या नहीं तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर भी, ठीक है, इस जगह पर भी आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे। साइड बार में भी आप गैलरी पे जा सकते हैं और वहाँ से आप कोई भी इमेजेस, जैसे अलग अलग इमेजेस आपको मिल जाएंगी। आप यहाँ पर जब देखेंगे, ठीक है, अलग अलग टाइप की आपके पास इमेजेस है। आप डायग्राम लेना चाह रहे हैं डायग्राम ले सकते हैं। ठीक है, कुछ नेटवर्क से रिलेटेड कुछ शेप्स मिल जाएंगे आपको, अलग अलग टाइप के साउंड से रिलेटेड। तो जो भी आप यहाँ से इमेजेस लेना चाह रहे हैं, कुछ एरोज हैं, तो आप कोई भी इमेजेस ले सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पर एक इस इमेज को इंसर्ट करना चाह रहा हूँ, तो देखिए वो इमेज जो आपने ली है वो इस जगह पे इंसर्ट हो चुकी है। ठीक है, आप इसको फॉर्मेट कर सकते हैं। ठीक है, जैसे आप इसकी साइज़ वगैरह चेंज करना चाह रहे हैं तो पॉइंट्स पकड़ के आप इसकी साइज़ छोटी कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से कुछ नहीं करना है, बस इसके पॉइंट्स पकड़ना है, साइज़ छोटी करनी है, आप इसको एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाना चाह रहे हैं इस टाइप से। इसी तरीके से फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो है किसी कंटेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं इस कंटेंट को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसी तरीके से आप इसमें हाइपरलिंक इंसर्ट करना चाह रहे हैं। हाइपरलिंक का मतलब है इस फाइल पे क्लिक या इस कंटेंट पे क्लिक करके आप किसी दूसरी फाइल को ओपन करना चाह रहे हैं। अच्छा, मैं ये सारी चीज़ें बता क्यों रहा हूँ, क्योंकि अभी हम लोग डिस्कस करेंगे एक नेविगेटर को। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है इंसर्ट पे जाऊँगा और मेरे पास कुछ ऑप्शंस आएंगे जैसे हाइपरलिंक। तो आप इसको किस फाइल के साथ में क्लिक करना चाह रहे हैं, कौन सी वेबसाइट पे भेजना चाह रहे हैं, वो भी आप यहाँ पर डाल सकेंगे। इसी तरीके से इसमें कुछ और ऑप्शंस भी आप इंसर्ट कर सकते हैं। तो अभी हम लोग एक बार इतना ही देख लेते हैं। इसी तरीके से हम लोग यहाँ कुछ और चीजें भी डिस्कस कर लेते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड नेक्स्ट अपना जो टॉपिक है उसका नाम है नेविगेटर। तो नेविगेटर क्या है फ्रेंड्स, हम लोग पहले व्यू में जाते हैं और जाकर के देखते हैं नेविगेटर। इसकी शॉर्टकट भी आपके पास F5 आप यूज कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे फ्रेंड्स नेविगेटर क्या करता है, आपको बताता है कि आप कौन से पेज पे हैं। जैसे आप पेज देख सकते हैं, आपके पास टोटल एक पेज ही है।
इसी टाइप से फ्रेंड्स आपने यहाँ पर टेबल क्रिएट कर रखी है तो आपके पास टोटल एक टेबल है, बाकी सारे आपके पास यहाँ पर जो है वो डीएक्टिवेट है। इसी टाइप से फ्रेंड्स आपने यहाँ पर ड्राइंग ऑब्जेक्ट बना रखा है, एक ड्राइंग ऑब्जेक्ट अगर आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, आप उस पर्टिकुलर जगह पे, तो आपने यहाँ पे एक बना रखा है। इसी टाइप से आपने एक टेबल बना रखी है। इसी टाइप से ये पर्टिकुलर टेबल है आपकी, तो आप वहां जाके क्लिक करेंगे तो आप सीधे उस टेबल पे भी मूव हो सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं इसके अंदर अब कुछ और टेक्स्ट जो है वो कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। इस टाइप से फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर जो है कुछ ज़्यादा कंटेंट डाल दिया, ठीक है। मैं चाहता हूँ, देख सकते हैं आप नीचे पेज टू ऑफ थ्री, टोटल तीन पेज बना दिए। तो फ्रेंड्स मेरी फाइल सेव कर लेता हूँ, ठीक है। ये जो फाइल मैंने बनाई है इस फाइल को मैं एक बार सेव भी कर लेता हूँ। तो मैं इस फाइल का कुछ भी नाम दे सकता हूँ, लाइक सैम्पल नाम दे सकते हैं। फाइल आपकी सेव हो चुकी है फ्रेंड्स। इस जगह पर अगर आप देखेंगे तो अभी आप कौन से पेज पे, पेज नंबर वन, टू पे जाना चाह रहे हैं, थ्री पे जाना चाह रहे हैं। इस पर्टिकुलर नेविगेटर को यूज करते हुए आप यहाँ से अलग अलग पेज पे मूव हो सकते हैं, ठीक है। नेविगेटर में ही आप रहते हुए आप यहाँ से पर्टिकुलर टेबल पे जाना चाह रहे हैं, किस टेबल पे जाना चाह रहे हैं तो इस टेबल पे क्लिक कर दीजिए, आप उस टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे, उस टेबल तक आप नेविगेट हो जाएंगे। तो बेसिकली नेविगेटर होता क्या है आपको समझ में आ गया होगा। एफ फाइव शॉर्टकट है, किसी पर्टिकुलर लोकेशन तक आप पहुंचना चाह रहे हैं। फिर से बता देता हूँ, एफ फाइव शॉर्टकट है इसकी, ठीक है। तो आप ये तो एफ फाइव शॉर्टकट ले सकते हैं, व्यू में जा सकते हैं, आपके पास ऑप्शन था नेविगेटर। आप कौन से पेज पे जाना चाह रहे हैं, पेज नंबर टू पे, पेज नंबर थ्री पे, आप वहां पर मूव हो सकते हैं। आपके डॉक्यूमेंट में क्या क्या कुछ चीजें हैं, जैसे ड्राइंग ऑब्जेक्ट है तो आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, पर्टिकुलर इस जगह पर आना चाह रहे हैं उसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा नेविगेटर भी क्या होता है, ठीक है। तो बेसिक बेसिक चीजें हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग डिस्कस कर लेते हैं लास्ट टॉपिक अपने इस वीडियो का। तो फ्रेंड्स वो है आपके पास में यहाँ पे जो कर्सर है, ठीक है, या माउस जो पॉइंटर है, एरोज हैं, उसको लेकर के डिस्कस करते हैं। फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे अपने माउस को या अपने कर्सर को रख देता हूँ। अच्छा, दो चीज़ें हैं हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जब फ्रेंड्स मैं यहाँ अपने डॉक्यूमेंट में मूव कर रहा होता हूँ, ठीक है, आप देखेंगे जब मैं यहाँ पर कहीं बाहर होता हूँ तो एरो जो देख सकते हैं आप अलग टाइप से होता है, ठीक है। तो ये अपने पास जो अपना एरो कहलाएगा। लेकिन जब आप यहाँ टेक्स्ट के ऊपर आ जाते हैं तो फ्रेंड्स इसका शेप चेंज हो चुका है, तो ये अपना कहलाता है आई बीम, ठीक है। आई बीम किस लिए काम आता है, जब आप अपने डॉक्यूमेंट को एडिट करने वाले हैं, जहां कहीं पर भी आप क्लिक कर देंगे वहां से आप चेंजेस कर सकते हैं। और जैसे ही आप इसके बाहर आ जाएंगे तो आप देख सकते हैं चेंज हो चुका है शेप, ठीक है। तो इसी टाइप से फ्रेंड नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि अपना जो कर्सर है वो कैसे हम लोग मूव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कहीं पर भी आप अपने डॉक्यूमेंट में लाइक इस वाली रो में मैं अपने माउस, इसका जो माउस पॉइंटर है या कर्सर है वो रख देता हूँ। अब उसके बाद में फ्रेंड्स अगर आप ऊपर की तरफ जाना चाह रहे हैं तो आप कीबोर्ड में जो है अप साइड वाला जो है एरो कीज यूज़ कर सकते हैं, बॉटम वाला ले सकते हैं। तो आप जो है लेफ्ट राइट टॉप बॉटम जहां आप चाहें वो मूव कर सकते हैं, ठीक है, जहां आपको सही लगे आप मूव कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स आपके पास कुछ और कीज भी होती है, लाइक फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं एंड की होती है आपकी कीबोर्ड पे, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे मैं यहाँ पर एंड की को यूज़ करूंगा, ठीक है, तो आप देखेंगे आपका जो आ, कर्सर जो है, जो मैंने फ्रेंड्स इस जगह पर रखा है, ठीक है, अगर आप यहाँ पर क्या यूज़ करते हैं एंड की को, तो देखेंगे आपका कर्सर उस लाइन के लास्ट में जा चुका है। और ऐसी फ्रेंड्स अगर आप होम की को यूज़ करेंगे तो उस लाइन के स्टार्टिंग में आ चुका है।
तो अगर आप अपने कर्सर को अपनी लाइन के स्टार्टिंग में भेजना चाहते हैं, आप क्या यूज करते हैं फ्रेंड्स, वो है होम की, और ऐसे ही लास्ट में भेजना चाह रहे हैं तो आप क्या यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स, वो है आपके पास यहाँ पर एंड की। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि कंट्रोल के साथ अगर आप होम की को यूज करें तो देखिए कंट्रोल के साथ अगर आप होम की को यूज करेंगे तो फ्रेंड्स आप डॉक्यूमेंट के स्टार्टिंग में आप मूव कर जाते हैं, ठीक है। इसी टाइप से अगर आप डॉक्यूमेंट के लास्ट में जाना चाह रहे हैं तो फ्रेंड्स कंट्रोल के साथ आप एंड की को यूज कर सकते हैं, आपका कर्सर सबसे लास्ट में मूव हो चुका है। तो देखिए बेसिकली क्या है, लाइन के स्टार्टिंग में आना है तो होम की है, लाइन के लास्ट में जाना है तो आपके पास क्या है फ्रेंड्स, वो आपके पास एंड की है। डॉक्यूमेंट के स्टार्टिंग में जाना है तो आप क्या यूज कर सकते हैं, कंट्रोल के साथ होम की, और डॉक्यूमेंट के लास्ट में आना है तो आप क्या यूज कर सकते हैं, कंट्रोल के साथ एंड की। इसी टाइप से अगर आप डेस्कटॉप यूज करें तो ये शॉर्टकट्स है, और अगर आप लैपटॉप पे करें तो फ्रेंड्स लैपटॉप पे जो है, क्योंकि न्यूमेरिक कीपैड जो है उसके अंदर अगर आप देखेंगे तो वहां आपके पास कीज मिलेंगी और उनको यूज करने के लिए आपको साथ में शिफ्ट की को भी यूज करना पड़ेगा। लाइक अगर आप लैपटॉप पे हैं तो केवल पर्टिकुलर जो है होम की जो है वो सेवन की आपको दिखाई देगी, सेवन पे ही होम लिखा होता है, तो वो अगर आप सेवन दबाएंगे तो केवल सेवन प्रिंट करेगा। अगर आप शिफ्ट के साथ में सेवन को दबाएंगे तो फ्रेंड्स वहां पे जो है वो होम की काम करेगी। आई थिंक ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स आपके पास दो कीज और होती है जो है आपके पास पेज अप और पेज डाउन। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है पेज अप की को यूज करता हूँ, तो देखेंगे आप जो स्टार्टिंग में हम लोग एक एक पेज जो भी आपका व्यू खुला हुआ है, ठीक है, जो भी आपका व्यू है एक एक पेज ऊपर की तरफ आएगा, और जो भी आपका व्यू है उसमें एक एक पेज अगर आप नीचे आके देखना चाह रहे हैं तो फ्रेंड्स आप यूज कर सकते हैं यहाँ पर डाउन की, ठीक है। तो एक पेज अप होता है और एक पेज डाउन की होता है, आप उन दोनों को यूज कर सकते हैं। वही वाली बात है, यहाँ पर भी अगर आप लैपटॉप पे करें तो फ्रेंड्स वो भी आपको शिफ्ट के साथ ही यूज करनी पड़ेगी। एडिटिंग अ डॉक्यूमेंट, तो फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट में हम लोग एडिट करना है, इसका मतलब हो गया कि फ्रेंड्स पहले आपने कहीं कोई डॉक्यूमेंट बना रखा है और उसी फाइल को आप ओपन करना चाह रहे हैं और देन उसमें आप कोई चेंजेस करना चाह रहे हैं। इसी तरीके से अगर आपके पास अभी कोई फाइल ओपन है, जो कोई भी आप काम कर रहे हैं उसमें भी अगर आप कुछ चेंजेस करना चाह रहे हैं तो वो भी आपकी एडिटिंग कहलाएगी। लाइक आप किसी को, आप कह सकते हैं कि आपने कोई डॉक्यूमेंट क्रिएट कर रखा है और अब आप चाहते हैं कि उसमें एक पर्टिकुलर स्पेलिंग्स जो है आप उसको चेंज करना चाह रहे हैं, एक पर्टिकुलर वर्ड आप हटाना चाह रहे हैं, एक पर्टिकुलर पैराग्राफ को आप ऊपर से नीचे की तरफ लेके आना चाह रहे हैं, तो वो भी आपके पास एडिटिंग का ही पार्ट होगा। तो देखते हैं फ्रेंड्स इस चैप्टर में हम लोग क्या-क्या कुछ चीजें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे यहाँ पर टेक्स्ट एडिटिंग, जिसमें हम लोग देखेंगे अंडू और रीडू को, ठीक है। तो अंडू का मतलब क्या होता है, जो भी आपने काम किया है, अभी जो लास्ट एक्शन आप लोगों ने किया है आप उसको कैंसिल करना चाह रहे हैं तो आप क्या यूज कर सकते हैं, अंडू। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर आपने जो अंडू किया और आप चाहते हैं नहीं नहीं वो हमें वापस चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, रीडू, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग देखेंगे सेलेक्टिंग द टेक्स्ट, आप अपने टेक्स्ट को किस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर वर्ड को, एक पर्टिकुलर पैराग्राफ को, पूरे टेक्स्ट को, यानी कि पूरे डॉक्यूमेंट को आप कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स आपके पास नेक्स्ट है copying and pasting the text, यानी कि आपका कोई टेक्स्ट है, आप चाह रहे हैं कि एक टेक्स्ट है वो वहां पर भी रहे और उसके साथ ये कॉपी आप नेक्स्ट पेज पे या किसी दूसरे डॉक्यूमेंट में भी पेस्ट करना चाह रहे हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप चाह रहे हैं कि एक टेक्स्ट को वहां से हटा के किसी और जगह रखना है तो आप वहां पर देख सकेंगे मूविंग द टेक्स्ट, ठीक है। तो कट पेस्ट कहलाता है बेसिकली ये।
इसी टाइप से फ्रेंड्स फाइंड एंड रिप्लेस है। फाइंड एंड रिप्लेस का क्या मतलब हो जाता है कि आपके पास आपके डॉक्यूमेंट में कहीं कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, आप चाह रहे हैं ढूंढना कि वो कहाँ है, तो आप फाइंड कर सकते हो, और आप चाहते हैं कि उसको ढूँढने के बाद उसमें चेंजेस भी करने हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, रिप्लेस भी कर सकते हैं। इसी तरीके से friend jumping to the page number है, आप अपने डॉक्यूमेंट के किसी पर्टिकुलर पेज पे जाना चाह रहे हैं, जैसे आपके पास सपोज फ्रेंड्स 20-30 पेजेस का डॉक्यूमेंट है और आप पेज नंबर 17 पे, पेज नंबर 23 पे जाना चाह रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, जंप कर सकते हैं। इसी टाइप से हम लोग देखेंगे कुछ ऐसे नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर्स भी होते हैं जो अपने डॉक्यूमेंट्स में अपन को सपोर्ट करते हैं, वो क्या होते हैं, कौन से होते हैं, वो भी डिस्कस करने वाले हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स स्पेलिंग एंड ग्रामर को भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि यहाँ पर जो स्पेलिंग्स को और ग्रामर को किस तरीके से हैंडल किया जाएगा। लास्ट में हम लोग देखेंगे यहाँ पर थिसॉरस क्या होता है और वहाँ पर उसको किस तरीके से हम लोग यूज कर सकते हैं। तो सारे टॉपिक्स को एक एक करके देखते हैं, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं अपना लिब्रे ऑफिस। तो फ्रेंड्स मुझे यहाँ पे क्या करना होगा, बस लिब्रे ऑफिस जाकर के स्टार्ट करना है। लिब्रे ऑफिस में जब आप स्टार्ट कर देंगे आपके सामने इस टाइप से स्टार्ट हो जाएगा। आप पता है आपको कि पिछली बार हम लोगों ने जो देखा था वो कुछ फाइल्स थी लाइक डेमो, लाइक सैंपल, इस टाइप से। तो आप किसी भी फाइल को ओपन कर सकते हैं, लाइक मैं इसी फाइल को ओपन कर लूंगा डेमो, जिसमें हमने कुछ कंटेंट लिख रखा है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग देखते हैं अंडू क्या है। लाइक फाइल ओपन करके हमने देख लिया, इस फाइल में कुछ कंटेंट लिखा था। अब फ्रेंड्स मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ कि ये जो टेक्स्ट है, ठीक है, इस टेक्स्ट का मैं यहाँ से एक तो बोल्ड कर लेता हूँ। इसके बाद में फ्रेंड्स मैं इसको थोड़ा इटैलिक, थोड़ा सा तिरछा कर लेता हूँ, टेढ़ा, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स मैं इसके अंदर अंडरलाइन भी लगा देता हूँ। साथ में फ्रेंड्स मैं इसकी साइज थोड़ी सी चेंज कर लेता हूँ, ये 12 है, मैं इसकी साइज 14 कर लूँगा। इस टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ से इसका कोई फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, लाइक मैं यहाँ से कोई अच्छा सा फॉन्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो इस टाइप से हमने कुछ डॉक्यूमेंट्स में कुछ एडिटिंग कर ली है। अब फ्रेंड्स मैं ये चाहता हूँ कि जो मैंने लास्ट जो अभी काम किया, जस्ट सबसे लास्ट में जो काम किया, कौन सा किया था हम लोगों ने, यहाँ पर जो है वो फॉन्ट चेंज किया है। तो फ्रेंड्स मैं अपने लास्ट एक्शन को कैंसिल करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं क्या कर दूंगा, कंट्रोल जेड शॉर्टकट है, आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसके पहले आपने जस्ट क्या किया था, अगर आप फिर से अंडू करेंगे, ठीक है, आप एक बार और अंडू करेंगे तो उसके लिए आप क्या करेंगे फ्रेंड्स, कंट्रोल जेड दबाएंगे एक बार और, तो उस टाइम पे आपने क्या चेंज किया था, इसका फॉन्ट, तो देखिए फॉन्ट वापस नॉर्मल हो जाएगा। इसी तरीके से फ्रेंड्स इससे पहले आपने क्या काम किया था वो भी आप कैंसिल करना चाहते हैं तो फिर से कंट्रोल जेड दबा सकते हैं, आपने अंडरलाइन किया था। और उससे पहले वाला भी अंडू करना चाह रहे हो तो आपने इटैलिक कर रखा था, उससे पहले आपने यहाँ पर जो है बोल्ड कर रखा था, तो लास्ट आपका वही काम था, ठीक है। तो आपने जो कोई काम किया था आप उसको फिर से कैंसिल करना चाह रहे हैं, जो भी आपके लास्ट एक्शंस थे उनको आप कैंसिल करना चाह रहे हैं, किसके थ्रू करेंगे आप, अंडू के थ्रू। अंडू के लिए तो शॉर्टकट है, आप कंट्रोल जेड यूज कर सकते हैं, या नहीं तो फ्रेंड्स एडिट में भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अब क्योंकि हम लोगों ने इतने सारे अंडू कर लिए, खत्म हो गया, तो आप अंडू नहीं कर सकते। अब क्या कर सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट है आपका रीडू, वापस से आप वो सारी चीजें लेके आना चाह रहे हैं तो फ्रेंड्स मैं कंट्रोल वाई यूज करूंगा, शॉर्टकट था, ठीक है, आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। जो भी आपने फॉर्मेट्स अप्लाई किए थे वो सारे के सारे, अब देखिए सारे रीडू हो चुके हैं, इसलिए अब आप रीडू नहीं कर सकते, वापस आप अंडू कर सकते हैं। तो अंडू का मतलब होता है आपके लास्ट एक्शन को कैंसिल करना। इसी तरीके से रीडू का मतलब है आपने जो अभी अभी अंडू किया है उसको फिर से आप लेके आना चाह रहे हैं, रीडू करना है आपको, ठीक है। तो अंडू और रीडू आपको समझ में आ गया होगा।
तो नेक्स्ट है फ्रेंड्स अपने पास वो हम लोग देखते हैं सिलेक्शन, ठीक है। सिलेक्शन कैसे करते हैं, तो फ्रेंड्स हम लोग क्या करेंगे, जैसे किसी भी वर्ड को जिसको आपको सेलेक्ट करना है वहां अगर आप जाके एक क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स केवल आपके माउस की प्लेसिंग होगी, वहां आपने कर्सर को सेट किया है। लेकिन आप फ्रेंड्स किसी वर्ड को सेलेक्ट करना चाह रहे हैं तो आपको उसके ऊपर जाके क्या करना पड़ेगा, डबल टाइम यानी कि दो बार आप जाकर के उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वो वर्ड सेलेक्ट हो जाएगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स किसी भी सेंटेंस में अगर आप जाकर के तीन बार क्लिक करेंगे तो वो पूरा सेंटेंस आपका सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर आप वहां पर चार बार क्लिक करते हैं, ठीक है, मैं यहाँ पर जो है फोर टाइम्स जाके क्लिक करता हूं तो फ्रेंड्स वो क्या कर देगा, पूरे के पूरे पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लेगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर जो, क्योंकि ये फोर सिलेक्शन का ही था, इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि आपका पूरा डॉक्यूमेंट एक साथ में जो है वो सेलेक्ट हो जाए तो उसके लिए फ्रेंड्स आप कंट्रोल के साथ ए को यूज कर सकते हैं। कंट्रोल ए क्या करता है, आपके पूरे डॉक्यूमेंट को एक साथ सेलेक्ट कर लेगा। तो हमें ये समझ में आ गया है फ्रेंड्स कि अगर आप दो बार क्लिक करेंगे तो वर्ड सेलेक्ट हो जाएगा, आप तीन बार क्लिक करेंगे तो आपका जो पर्टिकुलर सेंटेंस है वो सेलेक्ट हो जाएगा, अगर आप चार बार सेलेक्ट करेंगे तो आपका पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाएगा और कंट्रोल ए कर देंगे तो आप यहाँ पर जो पूरा डॉक्यूमेंट है उसको एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप कहीं पर जो है वो क्लिक कर सकते हैं। देन उसके बाद अगर शिफ्ट के साथ आप एरो कीज को यूज करें तो भी आप यहाँ पर जो है वो पर्टिकुलर एक एक लाइन को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसा आपको अच्छा लगे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आई थिंक ये आपको अच्छे से समझ में आ गया। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर जो सेलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, अभी आपने जो सेलेक्ट किया वो एक स्टैंडर्ड मोड में था, लेकिन अगर आप चाहते हैं फ्रेंड्स हॉरिजॉन्टली नहीं वर्टिकली आपको सेलेक्ट करना है, एक ब्लॉक में सेलेक्ट करना है, तो उसके लिए आपको एडिट में जाना होगा और एडिट में जाने के बाद आपके पास एक ऑप्शन आता है सिलेक्शन मोड, उसमें अभी स्टैंडर्ड कर रखा है, आपको यहाँ से ब्लॉक एरिया सेलेक्ट करना पड़ेगा। और देन उसके बाद में अगर फ्रेंड्स अब आप सेलेक्ट करते हैं तो एक पर्टिकुलर ब्लॉक को भी आप इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आई थिंक सिलेक्शन आपको समझ में आ गया होगा। दो टाइप से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, एक हॉरिजॉन्टली एक वर्टिकली, जिसमें हम लोग यहाँ कह सकते हैं एडिट के अकॉर्डिंग देखें तो फ्रेंड्स अपने पास यहाँ पर जो ऑप्शन था सिलेक्शन मोड में, एक था स्टैंडर्ड, एक है ब्लॉक एरिया। पहले हमने स्टैंडर्ड डिस्कस कर लिया, उसके बाद अभी हम लोगों ने ब्लॉक एरिया भी डिस्कस कर लिया। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा, फिर सेलेक्ट करेंगे तो पूरी की पूरी रो यानी हॉरिजॉन्टल एरिया ही आपका सेलेक्ट होगा, ठीक है। तो एक आपके पास था हॉरिजॉन्टली सेलेक्ट करना, एक था आपके पास वर्टिकल सेलेक्ट करना। कैसे किया है, एडिट में जाना है, ठीक है। तो वापस बता देता हूँ आपको क्या करना है, एडिट में जाना है और सिलेक्शन मोड पे क्लिक करना है और जो आप लेना चाहे स्टैंडर्ड और ब्लॉक एरिया आप उसको यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से देखते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक। तो नेक्स्ट है फ्रेंड्स अपने पास वो है कॉपी पेस्ट। कॉपी पेस्ट का मतलब क्या हो जाता है फ्रेंड्स, हम लोग अच्छे से जानते हैं कि फ्रेंड्स अगर सपोज यहाँ पर ये कुछ लाइन का कंटेंट है, ठीक है, मैं इतना ही लेता हूँ और फ्रेंड्स ये कंटेंट मैं यहाँ पर ऊपर भी लेना चाह रहा हूँ या नीचे कहीं लेना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए फ्रेंड्स मुझे क्या करना पड़ेगा, एक पर्टिकुलर एरिया जिसको मुझे कॉपी करना है उसको सेलेक्ट करना है। सिलेक्शन आपको आता है, मेरे को यहाँ से इस तरीके से इस एरिया को सेलेक्ट करना है, देन उसके बाद एडिट में जाना है और उसके बाद ऑप्शन है अपने पास कॉपी। या तो आप कॉपी कर सकते हैं, शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस सी, इसको भी आप यूज कर सकते हैं, या तो क्लिक कर दीजिए या शॉर्टकट है कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस सी आप दबा सकते हैं।
जब भी फ्रेंड्स आप यहाँ से कॉपी करते हैं आपका डेटा हमेशा जो है वो क्लिप बोर्ड में जाके स्टोर होता है। जब भी आपने किसी कंटेंट को कट किया है या कॉपी किया है तो आपका डेटा कहाँ स्टोर हो जाता है फ्रेंड्स, वो है क्लिप बोर्ड। तो यहाँ से जो मैंने यहाँ से जो कंट्रोल सी दबा दूं या जो मैंने डायरेक्ट भेज दिया, या नहीं तो फ्रेंड्स स्टैंडर्ड टूल बार पे भी अगर आप देखें तो आपके पास एक ऑप्शन है यहाँ पे, वो है कॉपी। आप यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं। वो डेटा जो आपने लास्ट कॉपी किया है वो अभी क्लिप बोर्ड में पड़ा है और उसके बाद आप जहां कहीं पर भी उसको कर्सर को रखेंगे, जहां कहीं पर भी आपका कर्सर होगा वहां पर अब आपको क्या करना होगा, पेस्ट। तो पेस्ट के लिए आप यहाँ पर जो है वो एडिट में जा सकते हैं और एडिट में जाने के बाद आप सिंपल से पेस्ट बटन पे क्लिक कर सकते हैं। कंट्रोल वी शॉर्टकट है, स्टैंडर्ड टूल बार पे भी आपको दिख जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा आपको पेस्ट। तो आप कहीं से भी ले सकते हैं। जो एरिया आपने सेलेक्ट करके कॉपी किया है वो देखिए वहां पर भी पड़ा था, उसकी एक कॉपी गई थी क्लिप बोर्ड में और क्लिप बोर्ड से आप लेकर के आए यहाँ पर। अब ये क्लिप बोर्ड से आप अगर एक बार लेके आए हैं तो फ्रेंड्स आप चाहें तो एक बार और भी लेके आ सकते हैं कंट्रोल वी दबाते हुए, क्योंकि क्लिप बोर्ड में अभी आपके पास ये इतना कंटेंट स्टोर्ड है। आप जितनी बार कंट्रोल वी करेंगे उतनी बार वो डेटा आप यहाँ पर बार बार लेके आ सकते हो, चाहे जब तक। ठीक है, तो ये समझ में आया होगा कि आप अपने कंटेंट को कॉपी करके भेजना चाह रहे हैं क्लिप बोर्ड में तो क्लिप बोर्ड में जाएगा किसके थ्रू, कॉपी के थ्रू। और अगर आप चाहते हैं कि वो डेटा वहां से हट करके जाए, ठीक है, तो हट करके जाए तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, यहाँ से जैसे फ्रेंड्स मैं यहाँ से क्या कर लेता हूँ इस वाले टेक्स्ट को, ठीक है, या इस पूरे ही टेक्स्ट को यहाँ से हटा देना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स सेलेक्ट करके क्या कर दूंगा, कंट्रोल एक्स, या तो कंट्रोल एक्स को यूज कर सकता हूँ, या नहीं तो फ्रेंड्स मैं यहाँ से एडिट में जा सकता हूँ। एडिट में क्या मिल जाएगा, ऑप्शन आपको कट मिल जाएगा, या नहीं तो स्टैंडर्ड टूल बार पे भी आपको यहाँ पर सीजर दिखाई देगा, तो यहाँ से भी आप उस डेटा को कट कर सकते हैं। डेटा कट हो गया, कहाँ गया है, क्लिप बोर्ड में। अब क्लिप बोर्ड से उस डेटा को अगर आप वापस लेके आना चाह रहे हैं, कहाँ लेके आना चाह रहे हैं, वहां अपने कर्सर को रख दीजिए। देन उसके बाद आपको क्या करना होगा, फिर से पेस्ट करना होगा। तो जैसे ही आप पेस्ट बटन पे क्लिक कर देंगे तो वो डेटा जो आप लेके आए थे, क्योंकि उसका फॉर्मेट यहाँ पर चेंज हो रहा है, तो फ्रेंड्स मैं इस टेक्स्ट को यहाँ ले आता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो फॉर्मेट जो अप्लाई था वही अप्लाई हुआ है। इस टाइप से फ्रेंड्स देखेंगे तो वो कंटेंट यहाँ पर आप लेकर के आ चुके हैं। तो कट करने का मतलब है डेटा को हटा के क्लिप बोर्ड में भेजना है, कॉपी का मतलब है वो डेटा वहां पर भी रहेगा, क्लिप बोर्ड में चला जाएगा, और पेस्ट का मतलब है क्लिप बोर्ड से उस डेटा को लेके आना है। तो देखिए एक था आपके पास कॉपी पेस्ट और एक है आपके पास मूविंग द टेक्स्ट. ठीक है, आप टेक्स्ट को कैसे मूव कर सकते हैं, तो मूव का मतलब क्या हो गया, कट पेस्ट। ठीक है, कॉपी पेस्ट समझ में आ गया होगा, कट पेस्ट भी आपको अच्छे से समझ में आ ही गया होगा। इसी टाइप से फ्रेंड नेक्स्ट हम लोग डिस्कस कर लेते हैं वो है अपने पास फाइंड। अब फ्रेंड्स मुझे इसके अंदर कुछ ढूंढना है, लाइक यहाँ पर मैं देखना चाह रहा हूँ सैंपल कहाँ पर लिखा हुआ है, वैसे बहुत सारी जगह लिखा है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर कंट्रोल एफ फाइंड के लिए क्या यूज करूंगा, कंट्रोल एफ। जैसे कंट्रोल एफ करूंगा आप देखेंगे फ्रेंड्स नीचे यहाँ फाइंड बार आ चुकी होगी और इस फाइंड बार में जहाँ फाइंड लिखा है यहाँ पर मैं अपना टेक्स्ट लिख दूंगा जो भी आप ढूंढना चाह रहे हो। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे लिख दिया सैंपल। ठीक है, अब सैंपल लिख देने के बाद मेरे पास यहाँ पर है फाइंड ऑल करना है, नेक्स्ट सर्च करना है, प्रीवियस सर्च करना है। तो फ्रेंड्स मैं नेक्स्ट देखना चाह रहा हूँ अपने कर्सर, जहां मेरा कर्सर था उसके बाद से ये सर्चिंग स्टार्ट करेगा, बाद से फाइंड करेगा। तो एक सैंपल ये रहा, दूसरा ये रहा, इस टाइप से एक एक करके वो सारे सैंपल मुझे दिखाएगा। मैं पहले वाला देखना चाह रहा हूँ तो वापस आप बैक करके देख सकते हैं, इस टाइप से आपको प्रीवियस वाले भी दिखा देगा।
आप सारे देखना चाह रहे हैं, आप सबके जाके क्लिक कर दे, जहां जहां सैंपल है सभी को हाईलाइट कर देगा। इस टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो है फाइंड कर सकते हैं। आई थिंक फाइंड आपको समझ में आ चुका होगा। अब फ्रेंड्स मैं यहाँ पर सैंपल की जगह है जो डेमो करना चाह रहा हूँ, ठीक है, सैंपल की जगह मुझे क्या करना है, डेमो करना है। तो ऑप्शन क्या हो गया, फाइंड नहीं है, क्या हो जाएगा आप रिप्लेस। तो फाइंड को, फाइंड की रिक्वायरमेंट अपन को नहीं है। अब अपन को क्या करना है यहाँ पे रिप्लेस, फाइंड एंड रिप्लेस। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा फ्रेंड्स, एडिट में जाऊंगा। एडिट के अंदर आपको ऑप्शन दिखाई देगा फाइंड एंड रिप्लेस, ठीक है। तो ये रहा आपके पास फाइंड है, देन फाइंड एंड रिप्लेस है। तो फ्रेंड जैसे आप फाइंड एंड रिप्लेस बटन पे क्लिक करेंगे, देखिए किसको ढूंढना है, क्योंकि अभी हमने फाइंड में सैंपल लिखा था इसलिए ऑटोमेटिक सैंपल दिख रहा है आपको। फ्रेंड्स मैं सैंपल के बाद यहाँ जाके लिख दूंगा डेमो, ठीक है। क्या लिखना है मुझे यहाँ पर डेमो। जैसे ही मैं डेमो लिख दूंगा, अब उसके बाद में अगर आप देखें तो यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट करते हुए रिप्लेस करना है या सभी को आपको रिप्लेस करना है, तो मैं यहाँ रिप्लेस ऑल कर देता हूँ। जैसे ही रिप्लेस ऑल कर देंगे, अब आप देखेंगे जहां जहां पे सैंपल लिखा था सभी जगह क्या हो चुका है फ्रेंड्स, अब वो डेमो में कन्वर्ट हो चुका है। तो आपने क्या कर दिया, सैंपल को यहाँ पर कन्वर्ट किया या सैंपल को आपने डेमो के अंदर जो है वो रिप्लेस कर दिया, ठीक है। समझ में आया होगा आपको किस तरीके से आप फाइंड एंड रिप्लेस को आप यूज कर रहे हैं। इसी टाइप से फ्रेंड नेक्स्ट अपने पास जो टॉपिक है वो है आपके पास जंप करना है आपको अलग अलग पेजेस पे। तो उसके लिए फ्रेंड्स मैं क्या करता हूँ, एक बार कंट्रोल ए करता हूँ, जो क्या करेगा सेलेक्ट ऑल। उसके बाद कंट्रोल सी करता हूँ, मतलब कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि अभी एक कंटेंट मेरा क्लिपबोर्ड में जा चुका है। तो फ्रेंड्स अब मैं कंट्रोल के साथ वी दबाते हुए बार बार उस डेटा को पेस्ट कर रहा हूँ। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने बार बार पेस्ट किया। अगर आप देखें तो नीचे यहाँ देखिए टोटल मेरे पास पेज नंबर 24 तक आ चुके हैं, टोटल 24 पेजेस मेरे पास आ चुके हैं, आपको दिख रहा होगा नीचे, ठीक है। तो जहां आपको ये दिखता है इसको हम लोग बोलते हैं स्टेटस बार। स्टेटस बार पे आपको स्टेटस दिख रहा है, ये हम लोग कहाँ आ चुके हैं, लास्ट पेज नंबर 24 पे। अब फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं पेज नंबर 5 पे जाना है तो आप क्या कर सकते हैं, शॉर्टकट यूज कर सकते हैं कंट्रोल के साथ जी। जी का मतलब हो गया फ्रेंड्स गो टू, ठीक है, गो टू। गो टू के लिए आप चाहें तो एडिट में भी जा सकते हैं, एडिट में भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा गो टू पेज। और फ्रेंड्स वहां जाकर के आप लिख सकते हैं लाइक पेज नंबर अगर आप 5 लिख के ओके कर देंगे तो आप देखेंगे आपका कर्सर जो है वो पेज नंबर 5 पे मूव कर चुका है। ये वाला पेज नंबर 5 है, आप स्टेटस बार पे भी देख सकते हैं कि टोटल 24 है और हम लोग पेज नंबर 5 पे मूव हो चुके हैं, ठीक है। इस तरीके से हम लोग जो है एक पेज से दूसरे पेज पे जा सकते हैं। कंट्रोल जी करते हुए फ्रेंड्स मैं पेज नंबर 17 पे जाना चाहता हूँ, तो फ्रेंड्स अभी मेरा कर, जो कर्सर है वो पेज नंबर 17 पे आ चुका है, ठीक है। तो आई थिंक ये भी समझ में आएगा क्या है आपके पास एक पेज से दूसरे पेज पे आप किस तरीके से जो है वो मूव हो सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। तो अब हमें क्या करना है यहाँ पर, नेक्स्ट अपना जो टॉपिक है वो है आपके पास व्यू में जाना है और व्यू में आपके पास एक ऑप्शन मिलेगा, वो है आपके पास फॉर्मेटिंग मार्क्स। फॉर्मेटिंग मार्क्स क्या करता है, वो आपको ये डिस्प्ले करता है कि आपने कहाँ पर जो एंटर किया है एंटर का सिंबल लगाएगा, कहाँ आपने स्पेसेस दिए वहाँ स्पेसेस का सिंबल लगाएगा और टोटल आपकी बाउंड्री एरिया जो है वो आपको डिस्प्ले करता है। तो बेसिकली फ्रेंड्स इसको जो है अगर हम लोग देखने के लिए, केवल हम फॉर्मेटिंग को देखने के लिए जो है इसका यूज करते हैं। बेसिकली अगर आप इस डॉक्यूमेंट को प्रिंट करते हैं, ठीक है, तो उस टाइम पर फ्रेंड्स जब आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट करते हैं तो उस टाइम पे फ्रेंड्स ये फॉर्मेटिंग जो आप देख रहे हैं, फॉर्मेटिंग के लिए जो आप यहाँ पर सिंबल्स देख रहे हैं, ये सारे सिंबल्स जो है वो प्रिंट नहीं होते। तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि ये आपके पास नॉन Printing टेक्स्ट है जो प्रिंट नहीं होता, केवल स्क्रीन के ऊपर आपको डिस्प्ले होता है और जस्ट हम लोग इसको फॉर्मेटिंग के लिए यूज करते हैं। आप चाहें तो इसको वापस बंद कर सकते हैं। व्यू में जाना है आपको और व्यू के अंदर ऑप्शन था फॉर्मेटिंग मार्क्स को आपको वापस से क्लोज कर देना है। इसकी शॉर्टकट भी है फ्रेंड्स, वो है आपके पास कंट्रोल प्लस एफ टेन, ठीक है। तो मैं इसको फिर से क्लोज कर देता हूँ, नॉर्मल आपका टेक्स्ट बन चुका है। इसी टाइप से फ्रेंड नेक्स्ट अपना जो टॉपिक है वो है अपने पास स्पेलिंग एंड ग्रामर को लेकर के। तो फ्रेंड्स एक काम करता हूँ, मैं इस पूरे डॉक्यूमेंट को एक बार हटा देता हूँ ताकि क्लियर हो जाए अपन को। अब फ्रेंड्स मैं यहाँ पे जाकर के लिखने वाला था, जैसे मैं यहाँ पे जाकर लिख देता हूँ हेलो फ्रेंड्स, ठीक है। अब अगर आप ऑब्जर्व करें, एक काम करता हूँ मैं यहाँ से जो है बोल्ड इटैलिक और अंडरलाइन भी हटा देता हूँ ताकि आपको क्लियर कुछ दिखाई दे। तो फ्रेंड्स मैंने लिखा है हेलो फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स की स्पेलिंग मैंने जानबूझ के गलत लिखी है। अगर आप ऑब्जर्व करें तो फ्रेंड्स अगर आपने स्पेलिंग में मिस्टेक कर दी तो वहां पे क्या करेगा, वो नीचे रेड कलर की वेवी लाइंस देगा। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर अपन ने जो है वो एक यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक्स कर रखी है। इसी टाइप से फ्रेंड मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर he is an good boy, ठीक है। इस टाइप से फ्रेंड्स मैंने कुछ लिख दिया है। अगर आप देखें तो एन बॉय के नीचे जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर वेवी लाइंस आ चुकी है। तो ये जो ब्लू कलर की वेवी लाइंस है इसका मतलब है ये जो है आपके पास एक ग्रामेटिकल मिस्टेक है। तो आपके पास जो रेड कलर की वेवी लाइंस है उसका मतलब क्या है, यहाँ पर जो है स्पेलिंग मिस्टेक्स है, और ब्लू कलर की जो वेवी लाइंस है उसका मतलब क्या है, यहाँ पर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स है। तो ये आपको साथ में जो है स्पेलिंग एंड ग्रामर्स को भी साथ में लेते हुए चलता है। अब देखिए अगर आप चाहते हैं इसको करेक्ट करना तो आप क्या करें, उस पर जाएं और जिस वर्ड को आप चेंज करना चाह रहे हो उस पर जाके आपको क्या करना है, केवल राइट क्लिक करना है। तो आपको ये सजेशन देगा, आपको कह रहा है भाई ये लेना चाह रहे हैं, ये लेना चाह रहे हैं, आप इसको इग्नोर करना चाह रहे हैं, इग्नोर ऑल करना चाह रहे हैं, या नहीं तो आप इस वर्ड को अपने डिक्शनरी में भी ऐड कर सकते चाहते हैं तो। तो जो आपके पास में डिक्शनरी है, ठीक है, उस ऑफिस के लाइक लिब्रे ऑफिस की डिक्शनरी, उसके अंदर आप एक नया वर्ड ऐड करना चाहते हैं। जैसे फ्रेंड्स कई बार ऐसा होता है कि हम लोग यहाँ पे किसी का नेम लिखते हैं और नेम उसके डिक्शनरी में नहीं है तो वो नीचे आपको अंडरलाइन दिखाएगा। तो अगर हम चाहते हैं कि वो ऐसा नहीं हो तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, उसको पहले आपको डिक्शनरी में ऐड करना होगा, ठीक है। तो अगर आप इसको ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं गलत है तो हम लोग वापस इसको सही कर लेते हैं, ठीक है। इसी टाइप से यहाँ पर क्या मिस्टेक है, अगर हम देखें he is an good boy जो लिखा है तो ये कह रहा है भाई यहाँ कुछ मिस्टेक है, इज अ गुड हो सकता है, ही इज अ गुड, तो अ गुड कर लेते हैं, ठीक है। इस टाइप से हमने यहाँ पर जो है स्पेलिंग्स और ग्रामेटिकल दोनों को देख लिया। अब स्पेलिंग एंड ग्रामर एक तो आप यहाँ से देख सकते थे, दूसरा ऑप्शन क्या आप टूल्स में भी जा सकते थे। टूल्स में भी क्या आपके पास यहाँ पर स्पेलिंग या शॉर्टकट है आपके पास F7 को आप यूज ले सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड नेक्स्ट है अपने पास वो है थिजोरस। थिजोरस क्या हो गया, लाइक फ्रेंड्स मैं यहाँ पे कह सकता हूँ इस गुड वर्ड को सेलेक्ट करता हूँ और इससे रिलेटेड मैं कुछ और वर्ड्स भी लेना चाह रहा हूँ। तो फ्रेंड्स मैं क्या करूंगा, इस वर्ड को सेलेक्ट करने के बाद टूल्स में जाऊंगा और थिजोरस वर्ड पे क्लिक कर दूंगा। थिजोरस ऑप्शन को मैं सेलेक्ट कर लूंगा या शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस एफ सेवन।
जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये बोलेगा इस गुड का मतलब उससे रिलेटेड कुछ और वर्ड्स दिखाएगा, आपको सिमिलर टर्म्स दिखाएगा। एंटोनिम्स और सिनोनिम्स दोनों में से कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। तो दोनों ही बताता जाएगा। अभी कर अगर अभी आप देखें तो फ्रेंड्स ये सारे क्या दिखा रहा है आपको, सिमिलर वर्ड्स दिखा रहा है, ठीक है। तो ये सारे सिमिलर वर्ड आपके पास आते हुए जाएंगे इस टाइप से। आप चाहते हैं इसको चेंज करना, लाइक आप चाहते हैं गुड की जगह यहाँ पर सुपर्ब लिखना, तो इस वर्ड को सेलेक्ट कर दीजिए सुपर्ब को और यहाँ से रिप्लेस कर दीजिए, तो he is a superb boy हो जाएगा।
फॉर्मेटिंग अ डॉक्यूमेंट। इससे पहले फ्रेंड्स हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि हम लोग यहाँ पर लिब्रे ऑफिस सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हुए अपनी जो है एक डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं और उसके बाद हम लोगों ने उसमें एडिटिंग भी देखी। लाइक हम लोग जानते हैं कि किस तरीके से हम लोग अपनी फाइल को जो है वो क्रिएट करते हैं, कैसे अपनी फाइल को हम लोग फ्रेंड्स सेव कर सकते हैं, किस तरीके से हम लोग अपनी फाइल को क्लोज करते हैं, ओपन करना, इस टाइप से कुछ ऑप्शंस हम लोगों ने देखा है। देन उसके बाद में हम लोगों ने देखा है कि कैसे हम लोग अपने डेटा को जो है वो कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, फाइंड है, रिप्लेस है, गो टू और ऐसे और भी कुछ ऑप्शंस लाइक नेविगेटर या ऐसे कुछ चीज़ें हम लोग अभी तक डिस्कस कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स इस Chapter में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बेसिकली फॉर्मेटिंग को लेकर के आप फॉर्मेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए फॉर्मेट्स हम लोग कहाँ अप्लाई कर सकते हैं, तो बेसिकली फ्रेंड्स दो जगह है जहाँ हम लोग अपने फॉर्मेट्स अप्लाई करते हैं। एक होता है पूरे पेज को, यानी कि पूरे डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट करना, लाइक आप अपने पेज के बैकग्राउंड में कलर डालना चाहते हैं, पेज की साइज सेट करना चाहते हैं, पेज पे इंडेंटेशन देना चाहते हैं, ठीक है। इसी टाइप से अगर आप चाहते हैं तो पेज का बॉर्डर देना चाह रहे हैं, ऐसे कुछ चीजें जो पर्टिकुलर पेज को लेकर के, ठीक है, तो एक पर्टिकुलर पेज को फॉर्मेट कर सकते हैं। दूसरा आपके पास होता है आपके कंटेंट को फॉर्मेट करना, ठीक है। तो कंटेंट भी जो है आपके अलग अलग टाइप के हो सकते हैं, या तो आपका नॉर्मल टेक्स्ट हो सकता है। तो फ्रेंड्स टेक्स्ट को अगर आप फॉर्मेट करते हैं तो आपके पास क्या हो सकता है, लाइक बोल्ड है, इटैलिक है, अंडरलाइन है, ठीक है। इस टाइप से आप लोग सुपर स्क्रिप्ट है, सब स्क्रिप्ट है, या आप फॉन्ट की साइज चेंज करना चाहते हैं, आप फॉन्ट को चेंज करना चाहते हैं, इस टाइप से कुछ फीचर्स आप जो है अप्लाई कर सकते हैं अपने टेक्स्ट पे। इस टाइप से टेक्स्ट का अलाइनमेंट, लाइक आप चाहते हैं टेक्स्ट को लेफ्ट राइट में लेना है, लेफ्ट साइड में है, राइट साइड में है, सेंटर में लेना है, जस्टिफाई करना है, इस टाइप से कुछ टॉपिक्स जो है वो हम लोग डिस्कस करेंगे टेक्स्ट को लेते हुए। और दूसरा अगर हम लोग देखें तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर जो अपने ऑब्जेक्ट्स को भी फॉर्मेट करेंगे। लाइक हम लोग देखेंगे किस तरीके से जो है हम लोग यहाँ इमेज को इंसर्ट करते हैं, कैसे हम लोग यहाँ पर जो है वो कोई दूसरे टाइप के ऑब्जेक्ट जैसे कि शेप्स को कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, स्पेशल सिंबल्स को कैसे इंसर्ट कर सकते हैं और उसको हम लोग किस तरीके से फॉर्मेट करते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स इस Chapter में हम लोग डिस्कस क्या क्या करने वाले हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग डिस्कस करेंगे वो है अपने पास टेक्स्ट फॉर्मेटिंग। टेक्स्ट फॉर्मेटिंग देखेंगे, लाइक उसमें हम लोग देखेंगे कुछ कॉमन टेक्स्ट फॉर्मेटिंग होगी, जैसे कि फॉन्ट क्या है, लाइक फॉन्ट के आ, हम लोग जानते हैं फॉन्ट फेस चेंज करना, इसी टाइप से फॉन्ट की साइज को चेंज करना है, कलर को चेंज करना है, बोल्ड करना है, इटैलिक करना है, अंडरलाइन करना है। उसके अलावा फ्रेंड्स हम लोग ये जो फॉर्मेट डाल रहे हैं, ऐसा हो सकता है कि कई बार हम लोग को फॉर्मेट को रिमूव करना होता है, तो टेक्स्ट फॉर्मेट को कैसे रिमूव करते हैं तो हम लोग उसको देखने वाले हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे कि आप लोग अपने जो आपने टेक्स्ट लिख रखा है, लाइक आप चाहते हैं किसी कंटेंट को अपर केस में कन्वर्ट करना, लोअर केस में कन्वर्ट करना, आप चाहते हैं वो टाइटल केस में हो, सेंटेंस केस में हो, तो किस तरीके से हम लोग यहाँ पर जो है एक टेक्स्ट को दूसरे केस में कन्वर्ट करते हैं, चेंज करते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ सुपर स्क्रिप्ट और सब स्क्रिप्ट जो है वो अप्लाई करने वाले हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ देखने वाले पेज स्टाइल्स डायलॉग बॉक्स को। तो पेज स्टाइल डायलॉग बॉक्स में कौन कौन से ऑप्शंस आएंगे वो सारे एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे। इसी टाइप से फ्रेंड्स अपने पास आएगा यहाँ पर पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। तो पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में हम लोग बेसिकली देखने वाले हैं पैराग्राफ पे क्या अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स, या तो अलाइनमेंट कर सकते हैं या साथ में इंडेंटेशन। इसके अलावा फ्रेंड्स हम लोग बॉर्डर एंड बैकग्राउंड करेंगे अपने पैराग्राफ का। इसी टाइप से बॉर्डर एंड बैकग्राउंड करेंगे हम लोग अपने पेज का। पेज के फॉर्मेट्स को हम लोग देखेंगे, लाइक पेज का लेआउट है, पेज का आप लोग ब्रेक करके देखेंगे। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर इंसर्ट करेंगे बुलेट्स को और नंबरिंग को, और साथ में हम लोग यहाँ हेडर एंड फुटर्स को भी डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से हम लोग अपने डॉक्यूमेंट में जो है वो हेडर एंड फुटर को इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद में फ्रेंड्स हम लोग अपने डॉक्यूमेंट्स को जो है वो दो अलग अलग कॉलम में डिवाइड करके देखेंगे और लास्ट में जाते जाते हम लोग इंसर्ट करेंगे इमेजेस को, शेप्स को और स्पेशल सिंबल्स को। तो <clears throat> जब हम लोग इनको इंसर्ट करेंगे तो उसके साथ साथ फ्रेंड्स हम लोग चाहते हैं कि उनको फॉर्मेट करके भी देखना, लाइक अगर इमेज डाली है तो हम लोग इमेज की साइज को चेंज करना चाहते हैं, ठीक है। इस टाइप से कुछ और भी अगर आप फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं, लाइक क्रॉप वगैरह करना, तो वो भी आपके पास कुछ ऑप्शन आएगा। तो फ्रेंड्स इन सभी टॉपिक्स को हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स मुझे स्टार्ट करना पड़ेगा यहाँ पर अपना लिब्रे ऑफिस राइटर। तो मैं स्टार्ट करता हूँ अपना लिब्रे ऑफिस राइटर।
तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर जो स्टार्ट कर दिया है अपना लिब्रे ऑफिस राइटर और इसमें अब हम लोग जो है कुछ पहले कॉमन फॉर्मेट्स देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स फॉर्मेट करने के लिए लाइक मैं यहाँ पर बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन बहुत सारी चीज़ें अप्लाई करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आप जिस किसी भी टेक्स्ट के ऊपर फॉर्मेट करने वाले हैं, फॉर्मेट करने के लिए आपके पास अलग अलग ऑप्शन है। आप चाहें तो शॉर्टकट्स यूज कर सकते हैं। लाइक फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं इस टेक्स्ट को बोल्ड करना है, मैं कंट्रोल बी कर सकता हूँ, बोल्ड हो जाएगा। आप चाहते हैं इस टेक्स्ट को आपको इटैलिक करना है, सेलेक्ट करने के बाद आप कंट्रोल आई कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अंडरलाइन करना है तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर कंट्रोल यू कर सकते हैं, अंडरलाइन हो जाएगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ पर सुपर स्क्रिप्ट देख सकते हैं। तो सुपर स्क्रिप्ट के लिए मैं यहाँ पे जाके लिख दूंगा फ्रेंड्स जैसे कि आ, क्योंकि आ, एक सब स्क्रिप्ट एक सुपर स्क्रिप्ट है, तो फ्रेंड्स पहले हम लोग यहाँ पर सब स्क्रिप्ट देख लेते हैं। लाइक मैं यहाँ लिख देता हूँ एच टू एस ओ फोर, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आप जिसको नीचे की तरफ लेना चाह रहे हैं आप सब स्क्रिप्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ पर भी जो है ओ को नीचे की तरफ लेना चाह रहे हैं, ठीक है, या फोर को नीचे की तरफ लेना चाह रहे हैं तो फ्रेंड्स आप इसको नीचे कर सकते हैं। इसी टाइप से अगर आप चाहते हैं यहाँ पर सुपर स्क्रिप्ट अप्लाई करना तो उसके लिए क्या हो जाएगा, लाइक फ्रेंड्स हम लोग कह सकते हैं ए स्क्वायर, ठीक है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर लिख देता हूँ। तो फ्रेंड्स इसको ऊपर की तरफ करना है, इसलिए क्या हो जाएगा आपके पास आपके पास शॉर्टकट भी है, control plus shift plus P को भी आप यूज कर सकते हैं। इसी टाइप से आप इसको भी जो है वो सुपर स्क्रिप्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं किसी टेक्स्ट को चेंज करना, कलर को चेंज करना चाहिए, यहाँ पे कलर की स्पेलिंग सही है क्योंकि सी ओ एल ओ आर है, जबकि ये यहाँ पर जो है C O L O U R को ट्रीट किया जाएगा, लेकिन है सही है, ठीक है।
तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जाऊँगा और कलर चेंज करना चाहता हूँ, आप यहाँ से आ, कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, वो कलर अप्लाई हो जाएगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप फॉन्ट की साइज को चेंज करना चाह रहे हैं, आप यहाँ से फॉन्ट की साइज चेंज कर सकते हैं। आप शॉर्टकट्स भी यूज कर सकते हैं, तो इन सब की शॉर्टकट्स भी होंगी आपके पास। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप लोग इस फॉन्ट्स को चेंज करना चाह रहे हैं, आप इस फॉन्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। देन यहाँ आपके पास ऑप्शन है फॉन्ट्स, आप यहाँ से कोई भी फॉन्ट ले सकते हैं। लाइक मैं यहाँ से इस फॉन्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसी तरीके से स्ट्राइक थ्रू होता है, आप स्ट्राइक थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। इस टेक्स्ट को सेलेक्ट कर देने के बाद आप इसके बीच में एक कटती हुई लाइन डाल सकते हैं। तो कुछ चीजें हैं जो हम लोगों ने डायरेक्ट डिस्कस कर ली, आपको बाहरी ऑप्शन मिल जाएंगे, इनके कुछ शॉर्टकट्स भी मिल जाते हैं। और साथ में फ्रेंड्स आप फॉर्मेट मेन्यू में भी जा सकते हैं, आप टेक्स्ट में जाकर के देखें तो ऑलमोस्ट सारे के सारे ऑप्शंस आपको फिर यहाँ पर भी दिख जाएंगे। और इसी तरीके से फ्रेंड्स इनमें से कुछ ऑप्शंस जो हैं आपको यहाँ पर, क्योंकि आप टेक्स्ट के ऊपर अप्लाई कर रहे हैं, टेक्स्ट आप फॉर्मेट कर रहे हैं, आप देखेंगे तो करेक्टर पे भी आपको कुछ चीजें जो है और एडवांस मिल जाएंगी। लाइक वही फॉन्ट है आपके पास, फॉन्ट फॉन्ट साइज है वगैरह आप चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट पे आप इफेक्ट लगा सकते हैं अलग अलग, ठीक है। इसी टाइप से आप यहाँ से ओवरलाइन चेंज कर सकते हैं, किस टाइप की लेनी है, स्ट्राइक थ्रू चेंज कर सकते हैं, अंडरलाइन आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, उस अंडरलाइन का कलर आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शन है, ठीक है। पोजीशंस क्या रखना चाहते हैं अपने टेक्स्ट की, वो सारी कुछ आपके पास होगी। बॉर्डर अगर आप रखना चाह रहे हैं तो आप यहाँ से बॉर्डर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप यहाँ से भी कर सकते हैं। तो इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग जो है पहले डिस्कस कर रहे हैं कुछ कॉमन फॉर्मेटिंग को लेकर के। तो जैसे स्ट्राइक थ्रू की रिक्वायरमेंट क्या पड़ती है, कई बार हम लोगों को इसमें कंफ्यूजन होती है। लाइक आप देखते हैं फ्रेंड्स, कई बार हम लोग शॉपिंग करते हैं तो लिखा होता है कि एक्चुअल प्राइस जो है इसकी, सपोज कि मैं इसको एक बार स्ट्राइक थ्रू जो है वो क्लोज कर देता हूँ यहीं पे, देन इसके बाद में हम लोग यहाँ पर जाकर के या एक काम कर लेता हूँ, इसके बाद हम लोग स्ट्राइक थ्रू क्लोज कर लेते हैं और उसके बाद में जाके लिख रहा हूँ friends actual price thousand rupees थी, ठीक है, लेकिन अभी ये आपको जो है वो मिलने वाला है friends suppose five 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 rupees का, ठीक है। तो एक्चुअल प्राइस ये थी। अब हम लोग कई बार क्या करते हैं, इसको हम लोग काट देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसके ऊपर एक लाइन चलाना चाह रहे थे, ये प्राइस थी, इसको काट के अभी आपकी ओरिजिनल प्राइस जो है वो ये रहेगी, ठीक है। तो आप इस तरीके से इनको सेलेक्ट कर सकते हैं, आप बैकग्राउंड में इसको हाईलाइट कर सकते हैं, तो हाईलाइटिंग के लिए भी आपके पास ऑप्शन है। आप बैकग्राउंड में कोई भी इसमें से कोई कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, तो पीछे वो कलर भी आपको दिखाई देगा। तो लाइक बोल्ड करना, इटैलिक करना, अंडरलाइन करना, superscript, subscript, colour, size, font, strike through, highlighting करना, ये सब क्या आपके पास में कुछ फॉर्मेट्स है। किसके फॉर्मेट्स है? टेक्स्ट के फॉर्मेट्स है। आई थिंक टेक्स्ट का फॉर्मेट जो है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स इस पे हम लोग कुछ और चीजें अप्लाई करते हैं। फ्रेंड्स कभी-कभी क्या होता है, हम लोग अपना टेक्स्ट जो उसका फॉर्मेट डाल देते हैं, देन हम लोगों को लगता है अब हमें इसका जो फॉर्मेट वो है चेंज कर देना चाहिए। लाइक फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है वो लिखना चाह रहा था दिस इज अ कंप्यूटर, ठीक है। और फ्रेंड्स ये वाला जो फॉर्मेट है जो भी इसके ऊपर अप्लाई कर रखा था, हो सकता है कि इस टेक्स्ट के ऊपर आपने जो है वो बोल्ड भी कर रखा है, अंडरलाइन भी कर रखा है, जो कुछ भी, लाइक इस पर मैंने इसको बोल्ड भी कर रखा है, इटैलिक भी कर रखा है, अंडरलाइन भी कर रखा है, स्ट्राइक थ्रू भी था, हमने इसका कलर वगैरह भी डाल रखा है। हम लोग चाहते हैं इस इस टेक्स्ट के ऊपर जो भी फॉर्मेट है, इस टेक्स्ट के फॉर्मेट को हटाना, मैनुअली आप हटाना चाहें आप हटा सकते हैं, इसको सेलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ आपको दिखाई देगा टेक्स्ट फॉर्मेट को क्लियर करने के लिए।
अब या आप शॉर्टकट भी यूज कर सकते हैं कंट्रोल एम में, जैसे इस पर क्लिक कर देंगे देखिए फ्रेंड्स ये नॉर्मल टेक्स्ट की तरह ट्रीट हो जाएगा। आप क्या कर सकते हैं, शॉर्टकट भी था कंट्रोल एम, कंट्रोल एम कर देंगे, आपका टेक्स्ट का जो भी फॉर्मेट है वो क्लियर हो जाएगा। तो टेक्स्ट का फॉर्मेट क्लियर करना आपको शायद समझ में आ गया होगा कि जो भी फॉर्मेट्स आपने कर रखे हैं उसको डिफॉल्ट फॉर्मेट में लेके आना चाह रहे हैं आप, क्या यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स आप कंट्रोल प्लस एम। इसी टाइप से फ्रेंड्स कई बार क्या होता है, लाइक मैंने इसको लिख तो लिया था यहाँ पे दिस इज कंप्यूटर, ठीक है, और फ्रेंड्स यहाँ पर जो है मैं इसकी कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और इस तरीके से मैंने बहुत सारा कंटेंट यहाँ पर लिख रखा है, ठीक है। एक काम कर लेता हूँ क्योंकि थोड़ा सा गंदा दिख रहा है, मैं यहाँ पर एक स्पेस डालने के बाद इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने यहाँ कुछ कंटेंट लिख दिया, ठीक है। अब मुझे पता पड़ा यार इन सबको तो मैंने स्मॉल लेटर में लिख दिया, मैं इन सबको कैपिटल लेटर में लेना चाह रहा था, तो क्या करें इस टेक्स्ट को वापस डिलीट करके वापस लिखे क्या? इसके अच्छा अपने पास एक ऑप्शन है, क्या है, पहले हम लोग शॉर्टकट देखते हैं। शॉर्टकट है अपने पास शिफ्ट प्लस एफ थ्री। देखिए क्या हुआ, फर्स्ट करेक्टर सारे वर्ड्स का कैपिटल हो गया, ठीक है, दिस इज अ कंप्यूटर में सारे फर्स्ट करेक्टर। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप देखें तो ये सेंटेंस केस हो चुका है, ठीक है। सेंटेंस केस में क्या होता है, हर सेंटेंस का पहला वर्ड का पहला करेक्टर आपके पास अपर केस में हो जाएगा, ठीक है। इसी टाइप से अभी देखेंगे सारे के सारे अपर केस में कन्वर्ट हो चुके हैं, आप देखेंगे सारे के सारे लोअर केस में कन्वर्ट हो चुके हैं और ये क्या हो गया आपके पास कैपिटलाइज्ड ईच वर्ड, हर वर्ड का पहला करेक्टर जो है वो कैपिटल हो चुका है। तो ये जो मैं बार बार कर रहा हूँ इसको हम लोग कहते हैं साइकिल, ठीक है। मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, टेक्स्ट का जो आ, मैं कह सकता हूँ कि जो मैं यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ केस, ठीक है, तो चेंज केस की क्या यहाँ पर साइकिल चल रही है, नहीं पहले ये आएगा फिर ये आएगा फिर ये आएगा फिर ये आएगा फिर वापस ये आएगा, इस टाइप से चलता जाएगा। तो आपको जो लेना है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अच्छा ये ऑप्शन आपको मिलता कहाँ है, तो फ्रेंड्स आप इसके लिए आप यहाँ पर जा सकते हैं फॉर्मेट के अंदर। फॉर्मेट में क्योंकि आपको करना क्या है फ्रेंड्स, ऑप्शन का नाम क्या है, चेंज केस है, तो इसलिए आपको यहाँ पर ऑप्शन भी दिखाई देगा इसी नाम से। तो ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा फ्रेंड्स यहाँ टेक्स्ट के अंदर, क्योंकि हम टेक्स्ट को फॉर्मेट कर रहे हैं। यहाँ देखिए बोल्ड है, इटैलिक है, आपके पास अंडरलाइन है, डबल अंडरलाइन आपके पास आ जाएगा, स्ट्राइक थ्रू ओवरलाइन भी मिल जाएगी, superscript, subscript, shadow, outline. Then इसके बाद साइज इंक्रीज करते हुए देखिए अपर केस, अपर केस में कन्वर्ट करना चाहते हैं, लोअर केस में कन्वर्ट करना चाहते हैं, साइकिल केस, साइकिल केस क्या करेगा, बार बार उसको चेंज करता जाएगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स हमने देखा था सेंटेंस केस था, सेंटेंस केस क्या करता है, हर सेंटेंस का फर्स्ट कैरेक्टर जो है कैपिटल कर देगा। ऐसी फ्रेंड्स कैपिटलाइज्ड एवरी वर्ड, या कई बार हम लोग इसको कैपिटलाइज्ड ईच वर्ड भी बोलते हैं, तो हर वर्ड का पहला कैरेक्टर कैपिटल कर देता है। उसके बाद आता है फ्रेंड्स अपने पास टॉगल केस। टॉगल केस क्या करता है, जो अपर केस है उसको लोअर में कन्वर्ट कर देगा और जो लोअर है उसको अपर में कन्वर्ट कर देगा। आई थिंक ये आपको सारे समझ में आएंगे किस तरीके से हम लोग एक केस को दूसरे केस में, यानी कि एक फॉन्ट को हम लोग, या कह सकते हैं कि फॉन्ट का जो केस है like upper case lower case जो भी आपके पास है टॉगल केस, उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आएगा आपको किस तरीके से आप अपने टेक्स्ट के केस को जो है कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स अब हम लोग इसके ऊपर जो है वो अप्लाई कर रहे हैं कुछ और फॉर्मेटिंग। तो ये फ्रेंड्स मैंने सेलेक्ट किया है यहाँ पर पैराग्राफ। आप अपने पैराग्राफ को या फिर आप अपने पेज को भी फॉर्मेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं फॉर्मेट के अंदर ऑप्शन है अपने पास में, एक है पेज और एक है आपके पास पैराग्राफ।
फ्रेंड्स पैराग्राफ यहाँ से फॉर्मेट कर सकते हैं, पेज यहाँ से। पहले हम लोग क्या करते हैं, पेज स्टाइल्स को एक बार डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स पेज स्टाइल है क्या, जैसे आप पेज स्टाइल पे क्लिक करेंगे देख सकते हैं पहला आपके पास ऑर्गेनाइजर आएगा, उसके बाद पेज आ जाएगा। तो फ्रेंड्स हम लोग पेज से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, अपने सिलेबस में भी यही है। तो पेज में हम लोग देखते हैं फॉर्मेट, पेज का फॉर्मेट कौन सा होगा। देखिए फॉन्ट पेपर की जो है साइज अलग अलग आती है, आप जानते हैं। जैसे कई बार हम लोग नोट्स देखते हैं तो फ्रेंड्स फोटोकॉपी अगर हम लोग देखते हैं तो उसकी साइज अलग होती है। इसी टाइप से कई बार हम लोग एनवेलप देखते हैं उसकी साइज अलग होती है, कई बार हम लोग कुछ स्लिप्स देखते हैं उसकी साइज अलग होती है। तो हर साइज के अलग अलग आपके पास पेजेस होते हैं। एक स्टैंडर्ड पेजेस के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स अपने पास ए फोर होता है, ए थ्री होता है, आपके पास लेटर पेज होता है, लीगल पेज होता है, इस टाइप से कुछ और भी हो सकते हैं। तो इसने जो भी स्टैंडर्ड पेज है उन सब उन सब की साइज को यहाँ डाल रखा है। तो फ्रेंड्स बाय डिफॉल्ट आपके पास ए फोर साइज होती है, इसलिए हम इसको सेलेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद में इसकी विड्थ हाइट दिखाता है तो जो ए फोर की साइज है वो यहाँ डिस्प्ले करेगा। उसके बाद अपने पास आता है ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन का मतलब होता है पेपर के आप मतलब कि आप उसको किस तरीके से रखना चाह रहे हैं, हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली। देखिए डिफॉल्ट पोर्ट्रेट है, मैं इसको लैंडस्केप करता हूँ। अगर आप इस जगह पे ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है, इसका जो प्रीव्यू है तो पोर्ट्रेट में क्या होता है, पेज ऐसे खड़ा आपको मिलता है, इसके अंदर आप जो टेक्स्ट टाइप कर रहे हैं इस टाइप से अगर आप हॉरिजॉन्टली अपने कंटेंट को डालना चाह रहे हैं तो आप क्या सेलेक्ट करते हैं फ्रेंड्स, वो है यहाँ पर लैंडस्केप। इसी टाइप से यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ बीच के अंदर आपको एक स्पेस दिखाई दे रहा है, मतलब पेज जहां शुरू हो रहा है से कितना स्पेस छोड़ने के बाद आपका कंटेंट लिखा जाएगा वो आपका फ्रेंड्स मार्जिन कहलाता है। तो मार्जिन आप यहाँ से लेफ्ट में, राइट में, टॉप में और बॉटम, बेसिकली फोर साइड में आप कितना स्पेस चाह रहे हैं। लाइक फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है टॉप साइड में थोड़ा स्पेस ज्यादा कर दूंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ ऊपर की तरफ से स्पेस ज्यादा आ रहा है, ठीक है, ऊपर से इतना स्पेस छोड़ेगा। ऐसे अगर आप लेफ्ट में डालेंगे, राइट में डालेंगे या बॉटम में जितनी साइज डालेंगे उतना यहाँ पर जो है वो मार्जिन छोड़ दिया जाएगा। तो उतना स्पेस छोड़ने के बाद आपको टेक्स्ट जो है वो टाइप करना है, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स आपका पेज लेआउट जो है वो राइट टू लेफ्ट होगा। इसी टाइप से आपके पास पेज नंबर वन टू थ्री आपके पास कंटिन्यू होंगे। तो इस टाइप से आपके पास पेज से रिलेटेड फॉर्मेटिंग थी। इसी टाइप से फ्रेंड्स एरिया, एरिया का मतलब होता है वो जो पूरा पेज का एरिया है उस पर आप क्या अप्लाई करना चाह रहे हैं। एक होता है नन, कुछ भी नहीं है अभी, लेकिन अगर आप चाहते हैं फ्रेंड्स उस पर कोई कलर अप्लाई करना तो आप यहाँ से कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आप यहाँ से फ्रेंड्स कलर सेलेक्ट कर देंगे वो कलर जो है बैकग्राउंड में सेव हो जाएगा। आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में वो कलर आ चुका है। अगर आपको लगता है फ्रेंड्स यहाँ से ग्रेडियंट लेना है अलग अलग साइज में आप या अलग अलग जो है फॉर्मेट आप अप्लाई करना चाह रहे हैं, आप वो ले सकते हैं। यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं, यहाँ से आप उनके एंगल को चेंज कर सकते हैं, उसका बॉर्डर चेंज कर सकते हैं, जो आपको सही लग जाए। आप इनफैक्ट यहाँ से आप उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो कोई भी ऐसा एक नॉर्मल सा कलर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, आप इसको देख पाएंगे, ठीक है। तो कोई भी कलर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ से वापस थोड़ा डार्क कलर लेता हूँ। इस टाइप से आपके पास एक फॉर्मेट आ जाएगा, आप ओके कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बैकग्राउंड के अंदर आपको उस टाइप का फॉर्मेट यानी कि यहाँ ग्रेडियंट डिस्प्ले हो रहा है। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है कुछ और ऑप्शंस भी मुझे मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर क्योंकि हम लोग यहाँ अप्लाई कर रहे हैं अपने पेज को, तो फ्रेंड्स वापस पेज स्टाइल्स में जाऊंगा और यहाँ पर आपके पास आएगा बिटमैप। बिटमैप में आप यहाँ पर कोई इमेज को ले सकते हैं, जैसे इसके पास खूब सारी इमेजेस पड़ी है, आप इनको ले सकते हैं। इनकेस अगर आप चाहते हैं खुद की कोई इमेज लेना तो आप वो भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स आपके पास यहाँ पैटर्न आता है, आप पैटर्न में जा सकते हैं। पैटर्न भी आपके पास बहुत सारे अलग अलग जो है वो अवेलेबल होंगे, तो उनमें से आप कोई पर्टिकुलर पैटर्न को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो जो आपको लेना है, आप उनका जो कलर डालना चाह रहे हैं आप वो कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस टाइप से आप लेना चाहें वो आप चूज कर लीजिए। ठीक है, तो जो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे बस वही पैटर्न आपके पास बन जाएगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स यहाँ पर आपके पास हैच है, तो जो आपको ऑप्शन अच्छा लग जाए बैकग्राउंड के लिए आप उसको यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, हम लोग नॉर्मल एक कोई कलर अप्लाई करा देते हैं, बस वो कलर आपको दिख जाएगा। तो ये समझ में आया होगा आपको एरिया, पहले हमने डिस्कस किया था फ्रेंड्स इसी में पेज, इसी में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं एरिया। ट्रांसपेरेंसी में आप क्या लेना चाह रहे हैं, ट्रांसपेरेंसी लेना चाह रहे हैं, नो ट्रांसपेरेंसी लेना चाह रहे हैं, ग्रेडियंट क्या आप कुछ ऑप्शन डालना चाह रहे हैं डाल सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ पर हेडर, हेडर के लिए आप यहाँ पर स्पेसिफाई कर सकते हैं स्पेस। हेडर क्या होता है, हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि ऊपर की तरफ जब हम लोग अपने नोट्स के नाम लिखते हैं, लाइक स्कूल के नेम है, इंस्टीट्यूशन के नेम है, पेज नंबर लाइक वन टू थ्री फोर जो है, तो वो अगर आप यहाँ पर उसकी फॉर्मेटिंग चेंज करना चाहते हैं आप यहाँ से कर सकते हैं। इसी टाइप से हम लोग यहाँ से फुटर की फॉर्मेटिंग को चेंज कर सकते हैं, जो अभी हम लोग देखेंगे भी आगे जब हम लोग इंसर्ट करेंगे इसी वीडियो में। ऐसे फ्रेंड्स बॉर्डर आएगा तो बॉर्डर में हम लोग यहाँ से जो कि पहला जो आपके पास वो नो बॉर्डर होता है, ठीक है, सेकंड आप सेलेक्ट कर सकते हैं, तो सेकंड वाले से आपके पास बॉर्डर है जो चारों साइड के हैं, दो साइड के हैं, लेफ्ट राइट के, ये टॉप बॉटम के, केवल लेफ्ट राइट का, तो जो आपको अच्छा लगे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं सेकंड नंबर वाला सेलेक्ट करता हूँ जो चारों साइड का बॉर्डर दिखाता है। यहाँ से भी फ्रेंड्स आप किस टाइप का डबल बॉर्डर लेना चाह रहे हैं सेलेक्ट कर सकते हैं, बॉर्डर का आप कलर क्या लेना चाह रहे हैं आप वो भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, बॉर्डर की विड्थ आप सेलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद में आप इसका किस टाइप का बॉर्डर डिस्प्ले करना चाह रहे हैं, लाइक वहां पर जो है पोजीशंस वगैरह, शेडो स्टाइल, वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जब मैं अप्लाई करूंगा आप देखेंगे यहाँ आपके सामने जो है वो एक पीछे आपको बॉर्डर डिस्प्ले हो रहा है। इसी टाइप से फ्रेंड्स आपके पास कॉलम से रिलेटेड टॉपिक्स आएंगे, यानी कि हम लोग अभी देखेंगे किस तरीके से हम लोग अपने पैराग्राफ को दो कॉलम में या तीन कॉलम में कन्वर्ट कर सकते हैं। और इसी टाइप से कुछ फुटनोट के ऑप्शंस भी, तो फुटनोट अपने सिलेबस में नहीं, इसलिए अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे, केवल कॉलम्स को डिस्कस करेंगे। तो कॉलम क्या है फ्रेंड्स, अभी हम लोगों ने जो लिख रखा उसको मैं चाहता हूँ दो कॉलम में आ जाए, आप टू पे सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ टाइप भी कर सकते थे। इसी टाइप से आप चाहते हैं कि ऑटो विड्थ आए, ऑटोमेटिक उसके बीच की विड्थ सेलेक्ट कर ले, कॉलम आप कितने लेना चाह रहे हैं वो आपने पहले ही बता दिया। इसके साथ इसकी स्पेसिंग आप चेंज कर सकते हैं, इसके बीच में सेपरेटर में आप लाइन डालना चाह रहे हैं आप अप्लाई कर दीजिए, आप ओके कर सकते हैं। आप देखेंगे इस टाइप से आपके पास एक पेज के जो दो कॉलम जो है वो बन चुके हैं इस टाइप से, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड मैं इसको वापस जो है अंडू कर लेता हूँ, यानी कि नॉर्मल फॉर्मेट रख लेता हूँ। इसी टाइप से फ्रेंड्स जब मैं नेक्स्ट पेज पे आता हूँ, ठीक है, तो मैं यहाँ पर जाकर के फिर से फ्रेंड्स वही कंटेंट जो है कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ इस टाइप से। और फ्रेंड्स इसके ऊपर अब मैं कुछ और काम करने वाला हूँ। लाइक मैं यहाँ पर ये चाह रहा था कि इस टेक्स्ट को मैं सेलेक्ट कर दूँ, अब इस पैराग्राफ के ऊपर मुझे फिर कुछ फॉर्मेट अप्लाई करना है। तो फ्रेंड्स इस बार मैं जो अप्लाई करने वाला हूँ वो है अपने पास यहाँ अलाइनमेंट और इंडेंटेशन। तो अलाइनमेंट और इंडेंटेशन किसका होता है, अपने पैराग्राफ का। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मेट में किस पे जाएंगे इस बार हम लोग पैराग्राफ पे। तो पैराग्राफ पे आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, ठीक है। पहला है इंडेंटेशन, आगे आप अलाइनमेंट भी देखेंगे, कुछ और ऑप्शंस भी होंगे। तो पहले हम लोग क्या देख रहे हैं फ्रेंड्स, इंडेंटेशन। इंडेंटेशन में आप पहले कितना स्पेस देना चाह रहे हैं, बिफोर एंड आफ्टर, यानी कि ये पैराग्राफ जब शुरू होगा उससे पहले और उसके बाद में कितना आप स्पेस देना चाह रहे हैं, आफ्टर में कितना स्पेस देना चाह रहे हैं, फर्स्ट लाइन में आप कितना स्पेस यहाँ पर डालना चाह रहे हैं। अगर आप फ्रेंड्स इसको अभी ओके करके देखेंगे तो इस जगह पे आप ऑप्शन कर देख सकते हैं, यहाँ आपको डिस्प्ले हो रहा होगा, ठीक है, प्रीव्यू में। तो यहाँ क्या कर रहा है वो कुछ स्पेस छोड़ने के बाद वहां से कंटिन्यू करेगा। आप ऐसा भी कर सकते हैं, बिफोर में आप थोड़ा और ज्यादा स्पेस जो है वो छोड़ सकते हैं। देन इसके बाद में फ्रेंड्स मैं एक बार ओके करता हूँ, आप देख पाएंगे यहाँ से वो कुछ स्पेस छोड़ने के बाद आपका पैराग्राफ स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये जो स्पेस आप पहले वाला देख रहे हैं तो था अपने पास फ्रेंड्स मार्जिन, ठीक है। लेकिन अब जो आप स्पेस देख रहे हैं वो क्या है आपके पास इंडेंटेशन। इंडेंटेशन आप वहां से भी कर सकते थे और इधर भी आपको ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करते हुए इंडेंटेशन बढ़ा सकते हैं, वापस कम भी कर सकते हैं, ठीक है। इंडेंटेशन, इंडेंटेशन जो है आप लेफ्ट और राइट दोनों साइड से डाल सकते हैं। कैसे करेंगे, आपके पास ऑप्शन भी था, फॉर्मेट में गए, पैराग्राफ में गए और पैराग्राफ में जाने के बाद इंडेंट ऑप्शन, ठीक है। इसी तरीके से अपने पास यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस भी हैं, जैसे स्पेसिंग है। आप अपने पैराग्राफ के पहले और पैराग्राफ के बाद में, दो पैराग्राफ के बीच में कितना स्पेस डालना चाह रहे हैं वो आप यहाँ पर टाइप करके भी बता सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम लोग देख रहे हैं अलाइनमेंट। देखिए अलाइनमेंट जो है वो आपके पास यहाँ पर दो टाइप के होते हैं, एक होता है हॉरिजॉन्टली, एक होता है वर्टिकली, ठीक है। तो जनरली हम लोग जब अलाइनमेंट कहते हैं तो फ्रेंड्स आपके पास हॉरिजॉन्टली काउंट किया जाएगा। तो हॉरिजॉन्टली आप क्या रखना चाह रहे हैं, लेफ्ट रखना चाह रहे हैं, राइट रखना चाह रहे हैं, सेंटर रखना चाह रहे हैं या जस्टिफाई रखना चाह रहे हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैं क्या करता हूं, क्योंकि पहले आपको इसको समझने से पहले आपको देखना पड़ेगा एक हेडिंग। तो फ्रेंड्स मैं लिख देता हूं लाइक सैंपल टेक्स्ट, ठीक है। और ये जो मैंने लिखा है कंटेंट, मैं चाह रहा हूं फ्रेंड्स ये जो है एक काम करता हूँ, इसकी जो साइज है वो भी मैं इंक्रीज कर देता हूँ, ठीक है। साथ में हम लोग क्योंकि ये हेडिंग है तो यहाँ से कट करता हूँ और ऊपर की तरफ लेके आ जाता हूँ, यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। अब फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर जो है इसको देखने वाले हैं, तो इसका अलाइनमेंट आप कहाँ रखना चाह रहे हैं, तो या तो आप यहाँ से भी कर सकते थे अलाइनमेंट जो है लेफ्ट कंट्रोल एल, सेंटर के लिए कंट्रोल ई है, कंट्रोल आर राइट के लिए है। मैं वापस इसको सेंटर कर लेता हूँ या लेफ्ट कर लेता हूँ। इसी तरीके से फ्रेंड्स जब आपके पास कोई पैराग्राफ होता है, मतलब मोर देन वन लाइंस होती है, तो उसके लिए आपको जो है यूज करना चाहिए वो है जस्टिफाई। तो जस्टिफाई क्या करेगा, जैसे ये देख सकते हैं जिसमें थोड़ा स्पेस छोड़ा है, पीछे भी यहाँ पे थोड़ा गंदा दिख रहा है, जिगजैग हो रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आप वो चाहते हैं इक्वल रखना तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल इसमें जो है अलाइनमेंट जो है आप जस्टिफाई सेलेक्ट।
तो इस टाइप से फ्रेंड्स ये जस्टिफाई हो गया। जस्टिफाई हमेशा किस पे अप्लाई होता है? हमेशा पैराग्राफ के ऊपर। अच्छा, यहाँ पे जो स्पेस दिख रहा होगा वो स्पेस किसका है? जब अपन ने यहाँ पर इंडेंटेशन सेट किया था ना, कहाँ से? फॉर्मेट के अंदर। फॉर्मेट में कहाँ गए थे? पैराग्राफ में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इंडेंटेशन में अपन ने जो है वो फर्स्ट लाइन में कुछ स्पेस डाल दिया था। आप इसको वापस जीरो कर सकते हैं तो वापस उसके इक्वल से ही शुरू हो जाएगा। तो क्लियर हो गया होगा लेफ्ट राइट सेंटर जस्टिफाई, ठीक है। इसी तरीके से कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, जैसे कि मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक टेक्स्ट बॉक्स बना सकता हूँ। टेक्स्ट बॉक्स में हम लोग कई बार कुछ कंटेंट लिखते हैं, ठीक है, या आपको टेबल भी क्रिएट कर सकते हैं। लाइक आप यहाँ से इंसर्ट में टेबल भी जा सकते हैं, टेबल से भी आपको ये चीज़ समझ में आएगी। तो टेबल के लिए मैं क्या करता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर अपने पास जो स्टैंडर्ड टूल बार पे ऑप्शन है, मैं इस टाइप से यहाँ से थ्री बाय थ्री की एक टेबल बना लेता हूँ और इसमें जाके लिख देता हूँ फ्रेंड्स, जैसे कई बार हम लोग लिखते भी हैं लाइक नेम, ठीक है, इस टाइप से फ्रेंड्स मैं लिखना चाहता ईमेल और या लिखना चाहता एड्रेस। तो फ्रेंड्स यहाँ जो आप लेना चाह रहे हैं, लाइक ये जो आपका टेक्स्ट है, ठीक है, इस टेक्स्ट को अगर आप, ये जो हेडिंग है आपकी, अगर इस हेडिंग को अगर आप चाह रहे थे कि ये सेंटर में आए तो आप क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट करके सेंटर कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि ये जो सेंटर है वो इस तरीके से होता कि मैं इसकी एक काम करता हूँ, हाइट बढ़ा लेता हूँ। अब इसको भी आपको लेना है, यानी सिर्फ हॉरिजॉन्टली सेंटर नहीं करना है, आपको वर्टिकली भी सेंटर करना है। तो उस सिचुएशन में आप देख सकते हैं आपके पास और ऑप्शंस आ जाएंगे। एक तो आप इसको कर सकते हैं टेबल के थ्रू, लाइक फॉर्मेट में भी आप जा सकते हैं टेबल को फॉर्मेट करने के लिए। तो यहाँ आप जो है आपको ऑप्शन मिल जाएगा अलाइन। अलाइन में आप देख सकते हैं लेफ्ट राइट सेंटर जस्टिफाई तो था ही, लेकिन इसके बाद देखिए टॉप सेंटर और बॉटम भी है। तो फ्रेंड्स अगर आप सेंटर में करना चाह रहे हैं आप इस टाइप से सेंटर में कर सकते हैं। आप अगर इसको बॉटम में लेना चाह रहे हैं फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइनमेंट में जाएंगे और आप यहाँ से इसको बॉटम भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस टाइप से जो फ्रेंड्स आपका अलाइनमेंट है वो केवल हॉरिजॉन्टली नहीं बल्कि वर्टिकली भी हो सकता है। तो वो डिपेंड करता है कब आपको क्या चाहिए। तो ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि आप हॉरिजॉन्टल जो है लेफ्ट राइट सेंटर और जस्टिफाई कर सकते हैं, ठीक है। इसी टाइप से आप वर्टिकली जो है टॉप बॉटम और सेंटर भी कर सकते हैं। तो अलाइनमेंट आपको समझ में आ गया होगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, वो है अपने पास यहाँ पर बुलेट्स एंड नंबर। तो मैं क्या करता हूँ फ्रेंड्स, सारे कंटेंट को हटा देता हूँ। अब बेसिकली बुलेट्स एंड नंबर होते क्या है, तो हम लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स जिस टाइप से हम लोग अभी ये डिस्कस करते हैं एजेंडा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी पॉइंट्स थे अपने पास, लाइक टेक्स्ट फॉर्मेटिंग है, या आप देख रहे हैं कॉमन टेक्स्ट फॉर्मेटिंग लिखा है, रिमूवल रिमूव मैनुअल फॉर्मेटिंग लिख रखा है, चेंजिंग टेक्स्ट केस लिख रखा है। तो इसके आगे अगर आप देख रहे हैं तो फ्रेंड्स कुछ एरो टाइप दिख रहे हैं, आप यहाँ पर कुछ और भी सिंबल्स जो है यूज कर सकते थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये सिंबल्स, ये जो ये शेप्स आ रहे हैं, ये सारे आपके पास क्या कहलाते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर दो चीजें आती है, बुलेट्स और नंबरिंग। तो ये आपके पास आ रहे क्या है, बुलेट्स हैं। लेकिन अगर इसके आगे फ्रेंड्स लिखा होता है वन टू थ्री फोर फाइव इस टाइप से, या ए बी सी डी इस टाइप से लिखा होता है, तो वो आपके क्या कहलाते हैं फ्रेंड्स, सारे नंबरिंग, ठीक है। तो दो चीजें होती है, बुलेट्स एंड नंबरिंग, इसको हम लोग अप्लाई करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है मैं क्या करता हूँ, एक लिस्ट बना लेता हूँ। लाइक मैं यहाँ लिख देता हूँ कंप्यूटर, ठीक है, और इसमें लिख दूंगा हार्डवेयर और इसमें लिख दूंगा सॉफ्टवेयर।
अब देखिए बेसिकली कंप्यूटर के दो पार्ट होते हैं, एक हार्डवेयर एक सॉफ्टवेयर। इसलिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है सेलेक्ट करने वाला हूँ वो बुलेट्स एंड नंबरिंग। तो दो ऑप्शन है, पहले हम लोग यहाँ से बुलेट्स देख लेते हैं, इस टाइप से आप ले सकते हैं, अलग अलग स्टाइल से जो लेना है ले सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो है फ्रेंड्स आपके पास हार्डवेयर जो आया, ठीक है, तो हार्डवेयर के अंदर फिर से मैं यहाँ पर कुछ और चेंज कर दूंगा। तो हार्डवेयर में हम लोग क्या ले सकते हैं फ्रेंड्स, जैसे ले सकता हूँ इनपुट, ठीक है, और ले सकता हूँ फ्रेंड्स मैं आउटपुट, और इसी टाइप से मैं आउटपुट की स्पेलिंग सही कर देता हूँ। इसी टाइप से हम लोग यहाँ ले सकते हैं स्टोरेज। अब इनपुट में भी अगर आप देखें तो फ्रेंड्स फिर आपको चाहिए लाइक कीबोर्ड, इस टाइप से फ्रेंड्स माउस, इस टाइप से हम लोग यहाँ ले सकते हैं माइक्रोफोन, ठीक है, इस टाइप से आपके पास कुछ और भी हो सकते हैं। इसी टाइप से आप आउटपुट में ले सकते हैं, लाइक फ्रेंड्स मैं यहाँ लेना चाह रहा हूँ मॉनिटर, ठीक है, प्रिंटर, प्रोजेक्टर, ठीक है, तो ऐसे अलग अलग नाम है। अब ये भी सब क्या है, इसके अंदर के पार्ट है। तो फ्रेंड्स ये जो आप ले रहे हैं, आप चाहें तो इसको फिर से चेंज कर सकते हैं, अलग अलग स्टाइल्स अप्लाई कर सकते हैं, आप उसकी जगह ये ले सकते हैं जो लेना चाहें, ठीक है। तो ये आपके पास क्या है, बुलेट्स हैं। इसी जगह अगर आप चाह रहे थे नंबरिंग लेना तो आप नंबरिंग भी ले सकते थे। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं इस एरिया को सेलेक्ट कर देता हूँ और बुलेट्स की जगह क्या यूज कर लेता हूँ, नंबरिंग। तो आप यहाँ से कोई नंबरिंग ले सकते हैं। तो देखिए वन टू थ्री फोर इस टाइप से आपके पास नंबर आ जाएंगे, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो चुका है फ्रेंड्स, बुलेट्स और नंबरिंग। और इसमें हम लोगों ने देखा है कि एक के अंदर एक के अंदर एक आता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अपने पास एक नाम भी आ सकता है, वो है मोर नंबरिंग के अंदर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। तो ये आपके पास बुलेट्स था, बुलेट्स डिस्कस किया था, नंबरिंग था, और अभी आप एक के अंदर एक जो देख रहे हैं वो आपके पास क्या कहलाता है फ्रेंड्स, वो है आउटलाइन। तो आई थिंक ये तीनों चीजें समझ में आ गई होगी। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ से इमेजेस के थ्रू आप कुछ इमेजेस देख सकते हैं, और अगर आपको लगता है तो आप यहाँ से ऐड एंड रिसाइज भी, सॉरी ऐड एंड रिसाइज भी कर सकते हैं, ठीक है, इमेजेस को। इसी टाइप से उसकी पोजीशंस क्या रखना चाहते हैं वो सेटिंग्स देख सकते हैं, और कस्टम में भी आप यहाँ पर कुछ और सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बेसिकली आपको ये समझ में आएगा कि बुलेट्स क्या होते हैं, नंबरिंग क्या होती है, दोनों चीजें क्लियर हो गई होगी। इसी टाइप से फ्रेंड नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। तो फ्रेंड्स मैं इस कंटेंट को हटा देता हूँ और एक बार हम लोग वही यहाँ पर जो है मैं एक दूसरा टेक्स्ट लिख देता हूँ, like this is a sample text, ठीक है। इस टाइप से हम लोग कुछ कंटेंट डाल देते हैं। और फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है कुछ और चीजें बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हम लोग चाहते हैं कि इस टेक्स्ट के बाद या जो भी चल लाइक इस टेक्स्ट के बाद मैं चाहता हूँ मेरा कंटेंट जो है वो नेक्स्ट पेज से शुरू हो। तो उसके लिए क्या करते हैं हम लोग यहाँ पर यूज करते हैं फ्रेंड्स, वो है पेज ब्रेक। पेज ब्रेक कहाँ पे मिलता है, इंसर्ट। इंसर्ट में आपको सबसे पहले ऑप्शन मिलता है पेज ब्रेक, या कंट्रोल के साथ आप एंटर भी दबा सकते हैं। तो फ्रेंड जब आपने जहां आपका कर्सर था उसके बाद का जो कंटेंट है वो सारा का सारा आपको कहाँ मिल जाता है, नेक्स्ट पेज पे, ठीक है। इस पेज से आपने कंटेंट कहाँ भेज दिया है, नेक्स्ट पेज पे। आई थिंक ये समझ में आएगा कि आपके पास जो है पेज ब्रेक क्या होता है, जहां आपका कर्सर है उसके बाद पेज ब्रेक लगा देगा, यानी कि उसके बाद के सारे कंटेंट को नेक्स्ट पेज पे मूव कर देता है।
इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग देख सकते हैं कि जैसे मैं एक बार वापस इसको अंडू कर देता हूँ, सिर्फ समझने के लिए था, इसकी साइज थोड़ी सी वापस नॉर्मल कर देता हूँ। और फ्रेंड्स हम लोग यहाँ चाह रहे थे कि ये जो पैराग्राफ है, देखिए बैकग्राउंड हमने पेज का तो डाल रखा है, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग चाहते हैं कि ये आपका जो पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ का भी बैकग्राउंड हमें चेंज करना है, तो वो भी कर सकते हैं। फॉर्मेट में जाना है और यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाता है पैराग्राफ। अब पैराग्राफ में भी देखिए अभी आपने इंडेंटेशन देखा था, अलाइनमेंट देखा था, इसी टाइप से फ्रेंड्स यहाँ आपके पास एक ऑप्शन आ जाता है बॉर्डर। आप केवल इस पर्टिकुलर पैराग्राफ पे कोई बॉर्डर अप्लाई करना चाह रहे हैं, आप सेलेक्ट कर सकते हैं, और साथ में उस पर कोई एरिया, एरिया में भी फ्रेंड्स सिर्फ इस पैराग्राफ का कोई बैकग्राउंड कलर अगर आप चेंज करना चाह रहे हैं तो उसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आप देखेंगे कि इस तरीके से आपने उस पेज में एक पर्टिकुलर पैराग्राफ का भी बैकग्राउंड कलर और साथ में बॉर्डर जो है वो अप्लाई करा दिया है। तो आप बैकग्राउंड जो है वो पैराग्राफ पे भी कर सकते हैं और पूरे पेज के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स कई बार क्या होता है कि हमारा कंटेंट जो होता है वो थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसी कंटेंट को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ बहुत बार। और फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने करीब सेवन पेजेस बना लिए और मैं चाहता हूँ हर पेज के ऊपर जो है पेज नंबर या एक पर्टिकुलर कंटेंट लिखा हो, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हेडर। तो हेडर एंड फुटर के लिए क्या करेंगे फ्रेंड्स, आप जाएंगे यहाँ पर इंसर्ट में। इंसर्ट में सबसे नीचे आपको दिखाएगा हेडर एंड फुटर, यहाँ ऑप्शंस हैं। हेडर पे जा सकते हैं आप, फुटर पे जा सकते हैं, यूज हेडर फुटर मेन्यूज को भी आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से जो है हेडर पे चला जाता हूँ और हेडर पे जाके जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स आपका जो कर्सर है वो वहाँ ब्लिंक करा और अब मैं यहाँ जाकर के लिख सकता हूँ, लाइक लिख सकता हूँ कुछ भी नाम, लाइक ws cube tech, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हैं, ws cube टेक, मैंने सिर्फ इतना सा लिख दिया। फ्रेंड्स अगर आप अब देखें, ऑब्जर्व करें तो आपके हर पेज के ऊपर ws cube टेक आपको दिखाई देगा। किसी भी पेज पे जाइए, हर पेज के ऊपर, ठीक है। लाइक मैं यहाँ से सबसे ऊपर वाले पेज पे जाना चाहता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी ws cube टेक है। हर पेज पे आपको ऊपर की तरफ ws cube टेक डिस्प्ले होगा। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर आप नीचे फुटर की तरफ कुछ लिखना चाह रहे हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, फुटर में आ सकते हैं और यहाँ आप या तो क्या कर सकते हैं, इंसर्ट में भी जा सकते हैं और इंसर्ट में भी आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे, लाइक पेज नंबर वगैरह आप इंसर्ट करना चाहते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपके पास नीचे ऑप्शन होगा हेडर एंड फुटर से जस्ट थोड़ा सा पहले पेज नंबर, आप पेज नंबर पे क्लिक कर सकते हैं। देखिए जहां आपका कर्सर था वहां पेज नंबर आ जाएगा और इसकी फॉर्मेटिंग भी आप चेंज कर सकते हैं। आई थिंक ये समझ में आ गया होगा किस तरीके से आप पेज नंबर इंसर्ट कर सकते हैं। अब अगर आप फ्रेंड्स इस डॉक्यूमेंट को देखें तो मैं एक काम करता हूँ, प्रिंट करने से पहले देखना चाहता हूँ किस टाइप से दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स पहला पेज आपका इस टाइप से, क्योंकि हमने इसको हॉरिजॉन्टली सेट कर रखा था, हम लोगों ने इसमें इतना इंडेंट और साथ में हम लोगों ने इसके अंदर इतना मार्जिन जो है वो सेट कर रखा है, इस वजह से ऐसा दिख रहा है। आ, ये समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। मैं वापस से क्लोज कर देता हूँ प्रीव्यू। इसी तरीके से थोड़ा सा गंदा फॉर्मेट दिख रहा है तो हम लोग वापस क्या कर सकते हैं, अपने इस पेज को थोड़ा सा वापस सेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग जो पेज पे थे, यहाँ पर क्योंकि हम लोगों ने पोर्ट्रेट लेना है हमें, ठीक है। इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एरिया जो आपने देखा था कलर वगैरह के लिए, ठीक है, इसी टाइप से आप यहाँ पर जो कुछ और ऑप्शंस थे लाइक कॉलम वगैरह हम लोगों ने देखे तो ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। हेडर पे आप हेडर की पोजीशन सेट कर सकते थे, फुटर है, बॉर्डर है, जो आप लगाना चाहें लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं, नन कर देंगे तो हट भी जाएगा, ठीक है। इस टाइप से फ्रेंड्स ये कुछ बेसिक चीज़ें थी हेडर फुटर को लेकर के। मैं एक बार इसको अप्लाई कर देता हूँ, वो नॉर्मल आपको कंटेंट दिखाई देगा।
तो इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग जो है कुछ बेसिक चीज़ें यहाँ डिस्कस करें। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं एक और नई फाइल ओपन कर सकता हूँ और यहाँ पर भी जाकर के हम लोग वही लिख सकते थे this is a sample text. ठीक है, अब यहाँ पर भी आ, मैं काम कर लेता हूँ, इसमें थोड़ा सा स्पेस डाल देने के बाद आ, इस कंटेंट को फ्रेंड्स मैं एक बार फिर से सेलेक्ट कर लेता हूँ और फ्रेंड्स इस तरीके से हम लोग कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। देन इसके बाद में अगर हम लोग इस पर फिर से वो सारे फॉर्मेट्स डालना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं, फॉर्मेट में जाएंगे, टेक्स्ट में जाएंगे, टेक्स्ट के फॉर्मेट्स हैं आपके पास। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप अलाइनमेंट में जाएंगे तो अलाइनमेंट के ऑप्शंस मिल जाएंगे। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप लोग कैरेक्टर के फॉर्मेट डालना चाहते हैं तो आपको कुछ कैरेक्टर से रिलेटेड फॉर्मेट्स मिल जाएंगे। ठीक है, इसी टाइप से अपन ने इसमें कुछ और चीज़ें भी देख रखी है, लाइक हम लोग यहाँ पर जो है वो यहाँ पर जो है स्पेसेस डाल सकते हैं अपने लाइंस के बीच में, लाइन का स्पेसेस क्या रहेगा तो हम वो यहाँ से सेट कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि वो जो कुछ भी फॉर्मेट था उन सबको हटाना चाहते हो तो क्लियर फॉर्मेट कर सकते हो। तो बहुत सारे ऑप्शन है। फॉर्मेट में पैराग्राफ में जाएंगे, पैराग्राफ से रिलेटेड फॉर्मेट है, बुलेट्स एंड नंबरिंग में आपको बुलेट्स एंड नंबरिंग से रिलेटेड कुछ फॉर्मेट्स मिल जाएंगे। पेज स्टाइल में जाओगे, पेज के ऊपर कौन कौन से फॉर्मेट आप लगाना चाहते हैं वो सारे ऑप्शंस भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इस टाइप से फ्रेंड्स बहुत सारे टॉपिक्स थे जो हम लोगों ने डिस्कस किए। तो इसी टाइप से फ्रेंड्स अब हम लोग यहाँ पर एक इमेज को इंसर्ट कर लेते हैं। तो इमेज को इंसर्ट करने के लिए आपको इंसर्ट मेन्यू में जाना है, देन यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है इमेज। इमेज पे क्लिक कर देंगे, कुछ इमेजेस आपके सिस्टम पे हो सकती है। तो फ्रेंड्स मेरे सामने जो पहली इमेज मैं उसी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं आपने इमेज यहाँ पे इंसर्ट कर ली है। आप इसकी साइज छोटी करना चाहते हैं, आप इसकी साइज छोटी कर सकते हैं इस टाइप से, और छोटा करना चाहते हैं और छोटा कर सकते हैं आप इसको। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप इसके पॉइंट को मूव कर सकते हैं जिस तरीके से आप करना चाहें, तो आप इसको ऐसे भी कर पाएंगे। ठीक है, इसी तरीके से जो इसकी साइज रखना चाहते हैं रख सकते हैं। देन इसके अलावा फ्रेंड्स आप इसको सेलेक्ट कर देने के बाद आप इसको क्रॉप करना चाहते हैं, इमेज को क्रॉप कर सकते हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से क्रॉप कैसे करेंगे, तो इस पॉइंट को पकड़ के आप छोटा बड़ा जो कर देंगे वो साइज हो जाएगी क्रॉप में। आप फ्रेंड्स यहाँ से फ्लिप करना चाहते हैं फ्लिप कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टली वर्टिकली जो भी आप सही लगे आपको। आप रोटेट करना चाह सकते हैं डिग्री वाइज जो भी आप करना चाहते हैं इस टाइप। ठीक है, तो बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप फॉर्मेट कर सकते हैं अपनी इमेज को। तो फ्रेंड्स कभी कभी क्या होता है कि अपने डॉक्यूमेंट में कुछ टेक्स्ट लिखा होता है। ठीक है, तो मैं यहाँ जाके लिख देता हूँ suppose this is a sample text. इस टाइप से फ्रेंड्स मैंने कुछ टेक्स्ट लिख दिया, देन इसके बाद मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। तो कभी कभी क्या होता है फ्रेंड्स, आपकी जो इमेज होती है वो आपके टेक्स्ट के बीच में हो सकती है, लेफ्ट राइट सेंटर में कहीं पर भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स मैं इस इमेज को इधर लेके आ रहा हूँ, तो देखिए यहाँ से पीछे का पूरा एरिया कट जाता है। तो अगर आपको लगता है आप इसको बीच पीछे रखना चाहते हैं, बीच में रखना चाहते हैं, जिस टाइप से भी, वो भी फॉर्मेट्स आप यहाँ से अपने इमेज के साथ कर सकते हैं। जो आपको अच्छा लगे आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये ठीक है, मैं यहाँ से इसको सेलेक्ट कर सकता हूँ, देन या इसको सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो जहाँ आपकी इमेज होगी उसके अकॉर्डिंग आपका टेक्स्ट जो है वो सेट हो जाएगा। तो बहुत सारे ऑप्शन है, बहुत सारे फॉर्मेट्स है जो आप अपने इमेज के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स आप यहाँ पर कुछ शेप्स भी इंसर्ट कर सकते हैं। तो शेप्स के लिए आप यहाँ से इंसर्ट में आ सकते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, वो है आपके पास शेप्स।
शेप्स में देख सकते हैं फ्रेंड्स अलग अलग टाइप के शेप्स हैं, आपको जो शेप अच्छा लग जाए वो शेप सेलेक्ट कर सकते हैं। लाइक फ्रेंड्स मैं इसको सेलेक्ट कर देने के बाद इस टाइप से इस पर एक शेप अप्लाई कर सकता हूँ। इसकी भी साइज आप छोटी बड़ी करना चाहें तो छोटी बड़ी कर सकते हैं। यहाँ आप इसका कलर चेंज करना चाहते हैं, अंदर का कलर वो चेंज कर सकते हैं। आप इसके बॉर्डर का कलर चेंज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। ग्रेडियंट वगैरह जो भी आप लेना चाहें वो सब कुछ अप्लाई हो जाएगा। बॉर्डर को चेंज करना चाह रहे हैं इस टाइप से बॉर्डर को डाल सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं आप अप्लाई कर सकते हैं, लाइक इमेज को, आप अपने शेप्स को। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो है कुछ स्पेशल सिंबल्स को भी इंसर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, आपको इंसर्ट में ही जाना है ऑप्शंस, क्योंकि यहाँ आपको इंसर्ट क्या करना है, कुछ यहाँ पर स्पेशल सिंबल्स हैं। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ स्पेशल कैरेक्टर पे जाके क्लिक करना है। बहुत सारे आपके पास यहाँ कैरेक्टर्स हो सकते हैं, अलग अलग फॉन्ट्स हैं। आप जो भी अलग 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 फॉन्ट्स देखेंगे तो यहाँ बहुत सारे आपको मिल जाएंगे ऑप्शंस। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग क्या करते हैं, यहाँ नीचे आते हैं और इसमें ढूंढते हैं कोई और फॉन्ट। जैसे फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक फॉन्ट देखता हूँ, ठीक है। तो इस फॉन्ट में अगर आप चाहते हैं लाइक ये सिंबल इंसर्ट करना है, ये करना है, जो भी आप सिंबल यहाँ इंसर्ट करना चाहें उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ लाइक इस टाइप से एक ये सिंबल। तो वो सिंबल आप देख सकते हो। बेसिकली फ्रेंड्स आपके पास एक फॉन्ट है, आप इसकी साइज बड़ी करके देख सकते हैं। आप यहाँ से इसका कलर चेंज कर सकते हैं, जो भी आप कलर लेना चाहें। बेसिकली ये फ्रेंड्स आपके पास एक टेक्स्ट ही है, ठीक है, जो भी कलर करेंगे वो आ जाएगा। तो इस टाइप से आपने यहाँ पर अभी डिस्कस किया है इमेज कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, फॉर्मेट कैसे कर सकते हैं, आप यहाँ पर स्पेशल कैरेक्टर या स्पेशल सिंबल कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, या आप यहाँ पर शेप्स कैसे इंसर्ट कर सकते हैं और उसको फॉर्मेट कर सकते हैं। हम लोग डिस्कस करें अपने Chapter नंबर सेवन को, जिसमें हम लोग देख रहे हैं Creating and Using Tables। तो फ्रेंड्स इस Chapter में हम लोग क्या क्या कुछ चीजें डिस्कस करने वाले हैं, वो है अपने पास Creating अ टेबल। आप टेबल कैसे क्रिएट करेंगे, दो अलग अलग टाइप के मेथड है जिसके थ्रू आप टेबल क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद अपने पास entering data in a table, तो आप उस टेबल के अंदर कैसे डेटा इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप अपनी टेबल को मॉडिफाई भी कर सकते हैं। आप अपनी टेबल के अंदर जो है कुछ रोज को या कॉलम को डिलीट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसी टाइप से आप अपनी टेबल को स्प्लिट करना चाहते हैं या मर्ज करना चाहते हैं, वो भी कुछ ऑप्शंस हम लोग डिस्कस करेंगे। इसी टाइप से आप जो अपनी पूरी टेबल को डिलीट करना चाहते हैं या आप अपनी टेबल को कॉपी करना चाहते हैं या फिर आप अपनी टेबल को मूव करना चाहते हैं, ये सारे टॉपिक्स जो है हम लोग एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर देते हैं अपने लिब्रे ऑफिस राइटर को। तो फ्रेंड्स यहाँ हम लोगों ने जो है स्टार्ट कर दिया अपने राइटर को। अब हम लोग इसमें अपनी टेबल क्रिएट करने वाले हैं। तो टेबल होता क्या हम लोग जानते हैं, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग अपने डेटा को ऑर्गेनाइज करते हैं रो एंड कॉलम्स के अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स यहाँ टेबल को क्रिएट करने के हमारे पास दो अलग अलग तरीके हैं। या तो फ्रेंड्स हम लोग स्टैंडर्ड टूल बार पे ही आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, शॉर्टकट भी है आपके पास कंट्रोल एफ, यहाँ पर जो है आप यहाँ पर कंट्रोल के साथ F12 को यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आप इंसर्ट टेबल बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके पास एक ग्रिड आएगी जिसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर नंबर ऑफ रोज और कॉलम्स जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो एक तरीका तो ये था फ्रेंड्स, आप यहाँ से इस तरीके से टेबल क्रिएट कर सकते हैं। मैं इसको फिर से अंडू कर देता हूँ।
दूसरा तरीका फ्रेंड्स, आप यहाँ पर जो टेबल मेन्यू में जा सकते हैं और इंसर्ट टेबल पे जाके भी क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है कुछ और ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे, आपसे बहुत चीज़ें पूछेगा भी। देखिए आप यहाँ पर टेबल का एक नाम दे सकते हैं, लाइक आप यहाँ पे लिख सकते हैं लाइक कोई भी नाम, लाइक मैं लिख देता हूँ स्टूडेंट इंफॉर्मेशन, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है वो कॉलम्स ले सकते हैं। तो आप कितने कॉलम लेना चाह रहे हैं फ्रेंड्स, मैं थ्री कॉलम्स लेना चाह रहा हूँ। नंबर ऑफ रोज कितना लेना चाह रहे हैं आप, टेन लेना चाह रहे हैं। इसी टाइप से आप इसमें हेडिंग को रिपीट करना चाहते हैं कि नहीं, अगर आपका पेज चेंज होता है तो। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप हेडिंग कौन सी रखेंगे, लाइक सबसे पहली जो रो है जिसमें मैं लिख दूंगा सपोज वहाँ पर रोल नंबर लिख दूंगा, देन उसके बाद में उसका जो भी नेम है और उसके बाद उसका मार्क्स या परसेंटेज या ईमेल एड्रेस फोन नंबर जो भी आप डाल रहे हैं तो वो आप हर पेज पे लिखा दिखाना चाह रहे हैं तो आप वो भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से friends do not split table over pages, ठीक है, तो आप इस ऑप्शन को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, डीसेलेक्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स यहाँ पर आपके पास अलग अलग स्टाइल है, आप किस स्टाइल की अपनी टेबल जो है वो क्रिएट करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो अलग अलग स्टाइल से आपको जो अच्छी लगे आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं, नंबर ऑफ रोज और कॉलम्स जो आपने सेलेक्ट करी वो आ जाएंगी। इसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पे लिख दूंगा सपोज की सपोज की यहाँ पर एस एन ओ लिख देता हूँ, ठीक है, सीरियल नंबर, देन उसके बाद में नेम लिख दूंगा और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर परसेंटेज, ठीक है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं लाइक किसी का रोल नंबर 101 था, 102 है, 103 है, 104 है, 105 है, 106 है, इसी टाइप से फ्रेंड्स 107, 108, 109, इस टाइप से कुछ वैल्यू डाल सकते हैं। कुछ नाम हो सकते हैं, लाइक फ्रेंड्स मैं लिख देता हूँ विनय नाम है किसी का, ठीक है, तरुण है, राहुल है, इस टाइप से फ्रेंड्स हम लोग कुछ और नाम डाल सकते हैं, लाइक रवि है, अमन है, ठीक है, विशाल है, इस टाइप से फ्रेंड्स मैं नाम डाल सकता हूँ, लाइक भावेश, ठीक है, हितेश और नीरज, इस टाइप से कुछ नाम डाल दिए। इसी टाइप से आप परसेंटेज डाल सकते हैं, किसी के परसेंटेज ये हैं, किसी के ये हैं, अलग अलग टाइप के परसेंटेज है अपने पास में, वो भी मैं यहाँ पर मेंशन कर रहा हूँ। तो इस टाइप से फ्रेंड्स हमने क्या कर दिया, अपनी एक टेबल क्रिएट कर दी। टेबल बनाने के दो तरीके थे, अपन ने डिस्कस किए थे, कौन कौन सा था। एक तो आप यहाँ स्टैंडर्ड टूल बार से यूज कर सकते हैं, आप शॉर्टकट यूज कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व है, या नहीं तो आप टेबल में भी जाकर के इंसर्ट टेबल बटन पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे कि टेबल क्रिएट कैसे करते हैं, टेबल में कंटेंट कैसे डालते हैं, दो चीजें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अगर फ्रेंड्स हम लोग चाहते हैं कि इसके अंदर एक और रो क्रिएट कर दे या एक और कॉलम क्रिएट कर दे, तो उसके लिए क्या करना है, लाइक अगर मैं क्लिक बार कर रखा है तो आपको समझ में आएगा, लेकिन फ्रेंड्स जैसे ही आपने इसको सेलेक्ट कर रखा है, लाइक इस टेबल में कहीं आपने क्लिक कर रखा है, तो यहाँ आपको नीचे कहीं कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, ठीक है। तो उसमें से आप देख सकते हैं आपके पास कुछ ऑप्शंस है। सबसे पहले रो अबो है, रो बिलो है, अगर आपको रोज लेनी है तो। इसी टाइप से फ्रेंड्स कॉलम बिफोर और कॉलम आफ्टर है, तो जो मैंने सेलेक्ट कर रखा है उसके लेफ्ट साइड में अगर आप कोई कॉलम लेना चाह रहे हैं आप ले सकते हैं। इसी टाइप से अगर आपको कोई पर्टिकुलर कॉलम डिलीट करना है आप उस कॉलम को यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं, रो है या कॉलम है, आप जो डिलीट करना चाहें, ठीक है। तो मैं वापस एक बार अंडू कर देता हूँ। इस टाइप से हमें यहाँ पर तीन कॉलम ही चाहिए। इसी तरीके से अगर बीच में कहीं जैसे आपने यहाँ अमन वाला एरिया सेलेक्ट कर रखा है, इस रो के ऊपर आपको कोई रो चाहिए तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, रो अबो रो बिलो, ठीक है।
तो मैं इसके ऊपर लेना चाह रहा हूँ, एक रो इंसर्ट हो जाएगी। इसी तरीके से इसके नीचे चाहते हो एक नीचे आ जाएगी। आप इसके लेफ्ट साइड के अंदर कॉलम चाहते हो, इसके राइट साइड में कॉलम चाहते हो, किसी पर्टिकुलर कॉलम को आप डिलीट करना चाहते हैं, आप उस कॉलम को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। इसी टाइप से इस पर्टिकुलर कॉलम को डिलीट करना है, आप उस पर्टिकुलर कॉलम को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से कोई रो को आप डिलीट करना चाहते हैं, उस रो पे आप क्लिक कर दीजिए, वो पर्टिकुलर रो आप डिलीट कर सकते हैं। इसी टाइप से इस वाली रो को भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो इस टाइप से हमने यहाँ पर डिस्कस किया है कि किस तरीके से आप अपनी टेबल क्रिएट करते हैं, उस टेबल के अंदर कैसे डेटा स्टोर करते हैं, कैसे आप उसके अंदर जो है कुछ नई रोज या नए कॉलम्स को जो है इंसर्ट कर सकते हैं, या आप उन कॉलम या रो को वापस डिलीट भी कर सकते हैं। आई थिंक ये भी आपको समझ में आया होगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं किसी टेबल को स्प्लिट करना, तो स्प्लिट करने के लिए क्या, आप जिस जगह से आप चाहते हैं आपकी टेबल स्प्लिट हो जाए वहां अपने कर्सर को रख दीजिए। देन उसके बाद में आपको टेबल मेन्यू पे ही जाना और इसमें कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। उसमें से फ्रेंड्स आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं स्प्लिट टेबल। अगर आप स्प्लिट टेबल करेंगे तो आपकी टेबल वहाँ स्प्लिट हो जाएगी। अच्छा, हेडिंग आपको चाहिए कि नहीं चाहिए वो भी आप बता दीजिए, तो मैं हेडिंग चाहता हूँ इसलिए उसकी हेडिंग भी कॉपी होकर के अलग से एक टेबल बन जाएगी। तो एक टेबल थी जिसमें इतना ही डेटा था, दूसरी टेबल में ये है। इसी तरीके से फ्रेंड्स कई बार क्या होता है कि हम लोग चाहते हैं अपनी सेल्स को भी स्प्लिट करना, तो आप उस सेल को सेलेक्ट कर सकते हैं, एक को एक, एक से ज़्यादा को भी। और देन उसके बाद में भी फ्रेंड्स आपके पास ऑप्शन आता है टेबल्स, और उसमें आप कर सकते हैं स्प्लिट सेल। उस सेल में कितने कॉलम दिखाना चाहते हैं आप वो भी देख सकते हैं। लाइक इसके अंदर फ्रेंड्स, इसके अंदर अपने पास दो जो है वो रो है, लेकिन फाइनली रो आपके पास एक ही है, ठीक है। इस टाइप से भी आप कर सकते हैं। रो बढ़ाना चाहें आप रो कर सकते हैं। इसी टाइप से अगर आप कोई कॉलम बढ़ाना चाह रहे हैं आप वो भी कर सकते हैं। क्या करना है, टेबल के अंदर स्प्लिट सेल्स है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, स्प्लिट सेल्स इनटू, तो आपकी सेल्स आप हॉरिजॉन्टली बढ़ाना चाह रहे हैं कि वर्टिकली, आप वर्टिकली कर देंगे तो देखेंगे आप यहाँ पर आपके पास दो कॉलम आ चुके हैं। तो आप एक कॉलम में वहां लिख रहे थे, किस टाइप से यहाँ पर भी आप लिख सकते हैं। तो इस टाइप से हमने जो है वो डिस्कस किया है कि कैसे आप अपने टेबल्स को जो है स्प्लिट कर सकते हैं या आप अपनी सेल्स को जो है किस तरीके से स्प्लिट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग अब डिस्कस करने वाले कि कैसे आप अपने जो सेल्स को जो है वो मर्ज कर सकते हैं या दो टेबल्स को भी आप मर्ज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स टेबल को मर्ज करने के लिए क्या कर सकते हैं, दो सेल्स के बीच में यानी कि दो टेबल्स के बीच में आप कर सकते दीजिए। देन आप यहाँ पर जो है बैक जो है आपने यहाँ पर जो है डिलीट की को यूज कर लिया। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ पर अब क्योंकि बीच में आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, किसी भी सेल्स को आप सेलेक्ट कर सकते हैं दोनों टेबल में से, और उसके बाद आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर मर्ज टेबल। तो देखिए जैसे ही आपने मर्ज टेबल किया वो कंप्लीटली जो दो अलग अलग टेबल्स थी आपने उन दोनों को जो है वो मर्ज कर दिया है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं अपनी टेबल को यहाँ पे डिलीट करना, तो आप अपनी टेबल को या तो सेलेक्ट कर सकते हैं पर्टिकुलर, आप जैसे रो और कॉलम को सेलेक्ट करते हैं वैसे ही आप कहीं पर भी क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आपको ऑप्शन मिल जाएगा टेबल। टेबल के अंदर अगर आप देखेंगे तो आपके पास आएगा डिलीट। अब आप डिलीट क्या करना चाह रहे हैं, या तो रो डिलीट करना चाह रहे हैं या कॉलम डिलीट करना चाह रहे हैं या क्या टेबल। तो आप टेबल पे क्लिक कर दीजिए, देखिए आपकी टेबल डिलीट हो चुकी है। खैर मैं वापस उसको क्या कर रहा हूँ, अंडू कर रहा हूँ, वापस लेकर के आ रहा हूँ। अंडू से वो वापस आपके सामने टेबल क्रिएट हो चुकी है, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है वो टेबल को कट और कॉपी हम लोग देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि इस टेबल को आप यहाँ से, ठीक है, ये जो भी आपकी टेबल है आप यहाँ से इसको कॉपी पेस्ट करना चाह रहे हैं तो आप क्या कर सकते हो, उस टेबल को सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के लिए एक तरीका तो यही था जैसे मैंने अभी किया, और दूसरा ये है कि फ्रेंड्स इस टेबल के जस्ट ऊपर देखिए, अगर आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ से ये कॉलम सेलेक्ट होगा, इसी टाइप से यहाँ से ये कॉलम सेलेक्ट होगा और यहाँ से ये कॉलम सेलेक्ट होगा। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर आप यहाँ इस साइड में आते हैं तो यहाँ पर साइड में यानी कि लेफ्ट साइड के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पर आप जिस रो के आगे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स वो वाली रो पर्टिकुलर सेलेक्ट हो जाती है। लेकिन अगर आप चाहते हैं रो नहीं, रो और कॉलम दोनों यानी कि पूरी की पूरी टेबल सेलेक्ट करनी है तो बस आपको इसके कोने पे जाकर के इस तरीके से क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ आपकी पूरी टेबल सेलेक्ट हो चुकी है। अब अगर आप यहाँ से कॉपी करते तो फ्रेंड्स इसकी एक कॉपी बन चुकी है क्लिपबोर्ड में, और यहाँ कुछ कंटेंट लिख देता हूँ मैं, आ, कुछ भी लाइक सैम्पल टेक्स्ट लिख देता हूँ। और इसके बाद में फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं, क्योंकि मैंने कॉपी कर लिया उसको मैंने कहाँ भेज दिया, क्लिपबोर्ड में। अब आप उसको वापस पेस्ट करना चाह रहे हैं, सिंपल है, कंट्रोल वी कर सकते हैं। तो एक टेबल ऊपर थी, एक टेबल यहाँ भी आपके पास आ चुकी है, इसको आप किसी दूसरी फाइल में भी पेस्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो कि नहीं वो ऊपर से हटा करके हमें लेके आना है तो क्या करना होगा, इस टेबल को आपको सेलेक्ट करके कट करना होगा। कट करके फ्रेंड्स उसको मैंने हटा दिया और उसके बाद मैं यहाँ पर कंट्रोल वी कर रहा हूँ पेस्ट करने के लिए। तो कट पेस्ट आप जानते हैं कैसे आप लोग करते हैं, Printing अ डॉक्यूमेंट। तो फ्रेंड्स प्रिंट कैसे करते हैं हम लोग, ठीक है, तो वो हम लोग सारी चीज देखेंगे। इसमें दो चीजें हम लोग बेसिकली देखने वाले हैं, जिसमें हम लोग एक देखेंगे Printing करना और एक होता है प्रिंट करने से पहले प्रिंट का प्रीव्यू देखना। देखिए दो चीजें हम लोग और बात कर रहे हैं, एक होता है फ्रेंड्स अपने पास हार्ड कॉपी और एक होता है अपने पास सॉफ्ट कॉपी। आपका डॉक्यूमेंट स्क्रीन पे कैसे दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो वो आपके पास क्या है सॉफ्ट कॉपी, लाइक प्रिंट करने से पहले अगर आप देखना चाह रहे हैं कि बैकग्राउंड कैसा दिखाएगा, बॉर्डर कैसा आएगा, टेक्स्ट की साइज क्या होगी, मार्जिन क्या होगा, ओरिएंटेशन क्या होगा, इस टाइप से बहुत सारे आपके पास जो है ऑप्शंस हो सकते हैं। वो सब आप अगर देखना चाहते हैं, ठीक है, प्रिंट करने से पहले, तो फ्रेंड्स वो आपके पास क्या कहलाता है प्रिंट प्रीव्यू, ठीक है, जो अपना एक सॉफ्ट कॉपी में रहता है, लाइक अपने कंप्यूटर के अंदर ही वो फाइल्स पड़ी, आप उसको देख सकते हो। इसके बाद में हम लोग क्या चाहते हैं कि इस फाइल को हम लोग चाहते हैं प्रिंट करना, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं फ्रेंड्स, किसी पेपर के ऊपर अपने उस डॉक्यूमेंट को प्रिंट कर लेते हैं। तो जब प्रिंट होता है अपना डॉक्यूमेंट उसको अपन क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, हार्ड कॉपी, ठीक है। तो सॉफ्ट कॉपी क्या, वो फाइल जो आपको अपने कंप्यूटर में दिखाई दे रही है, और आपके पास जो हार्ड कॉपी आती है उसका मतलब क्या हो गया फ्रेंड्स कि वो फाइल जिसको आपने कागज के ऊपर प्रिंट कर लिया, पेपर के ऊपर प्रिंट कर लिया और अब आप उसको देख रहे हैं, ठीक है। तो hard copy and soft copy clear हो गया होगा। हार्ड कॉपी के लिए आपको रिक्वायरमेंट किसकी होती है फ्रेंड्स, वो है प्रिंटर की, और सॉफ्ट कॉपी आप कहाँ देखते हैं फ्रेंड्स, वो है मॉनिटर की। तो जब अपन हार्ड कॉपी निकाल रहे हैं, लाइक जब अपन प्रिंट कर रहे हैं, तो उससे पहले अगर आप देखना चाह रहे हैं, यानी कि प्रिंट करने से पहले आपको देखना है, तो फ्रेंड्स क्या ऑप्शन आएगा अपने पास, प्रिंट प्रीव्यू। और आप फाइनली आपको लगता है एवरीथिंग इज ओके, तो आप क्या करेंगे फ्रेंड्स, देन आप प्रिंट करते हैं, ठीक है। तो प्रिंट और प्रिंट प्रीव्यू दोनों ही ऑप्शन किसमें मिलेंगे आपको फ्रेंड्स, वो मिलते हैं आपको यहाँ पर फाइल के अंदर।
तो हम भी स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। मैंने यहाँ पर जो है वो एक फाइल कंप्लीट कर रखी है जिसको मैं आपको दिखाने वाला हूँ डेमो में। तो इस टाइप से फ्रेंड्स मेरे पास जो है मैंने यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आंसर्स रख रखे हैं ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि किस तरीके से आपका पेपर जो है या आपका एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर्ड हो, ठीक है। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर आगे आने वाले चैप्टर्स जो होंगे आपके पास जैसे स्प्रेडशीट, उसके कुछ क्वेश्चन आंसर्स रेडी रखे हैं अपनी स्कूल के कुछ स्टूडेंट्स के लिए। तो उसके लिए फ्रेंड्स मैं आपको दिखा रहा था कि मैंने यहाँ पर जो है सबसे ऊपर देख सकते हैं आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूनिट फोर है आपके पास, यहाँ वो इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट है जो आगे आने वाले चैप्टर्स होंगे आप डिस्कस करेंगे मेरे साथ। फिर उसके बाद फ्रेंड्स उसके कुछ क्वेश्चन आंसर्स होंगे, आप देखेंगे इसके चारों ओर मैंने एक बॉर्डर लगाया है, बैकग्राउंड में फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक कलर डाल रखा है। अगर मैं और नेक्स्ट पेज पे जाता हूँ आप देखेंगे फ्रेंड्स ये फिर से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूनिट फोर जो भी लिखा है, इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं अगले पेज पे जाऊंगा फिर आपको दिख रहा है। तो यहाँ पर मैंने क्या कर रखा है, यहाँ फ्रेंड्स मैंने यूज कर रखा है हेडर को। यही सारी चीजें अगर मैं नीचे लेना चाह रहा होता तो क्या हो जाता है, ये अपने पास फूटर, ठीक है। यहाँ पर एक डायलॉग की स्पेलिंग मिस्टेक से, चलिए खैर ये चीज आपको समझ में आ गई होगी कि हेडर क्या होता है, फूटर क्या होता है, बॉर्डर आप कैसे लगाते हैं, बैकग्राउंड आप किस तरीके से चेंज करते हैं, सारी चीजें हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। ओवरऑल आपका डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो चुका है, बस अपन को करना क्या फ्रेंड्स, इसको प्रिंट करना है। तो फ्रेंड्स बाय डिफॉल्ट जो है ये अपने पास एक नॉर्मल मोड में आपकी फाइल ओपन होती है, तो इसलिए हम लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारा डॉक्यूमेंट प्रिंट होगा, ठीक है। अगर आप देखें तो व्यू के अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, लाइक नॉर्मल और वेब। नॉर्मल जो आपके सामने अभी है, दूसरा आपके पास वेब ऑप्शन होता है। तो इस तरीके से ब्राउजर में आपको आपका डॉक्यूमेंट दिखता है। तो हम लोग यहाँ से वापस जो है वो जो डिफॉल्ट भी है वो नॉर्मल व्यू होता है, तो नॉर्मल व्यू में हम लोग अपने डॉक्यूमेंट्स को देख रहे हैं। लेकिन फ्रेंड्स अगर हम लोग देखना चाहते हैं, क्योंकि कुछ चीजें जो है फ्रेंड्स कई बार हमें डिस्प्ले नहीं होती है, पूरा पेज हमें नहीं दिख पाता है, हम पूरे डॉक्यूमेंट्स को एक साथ नहीं देख सकते, तो उसके लिए हम लोग यहाँ क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, आपको स्टैंडर्ड टूल बार पे भी कुछ ऑप्शन मिल जाता है, लाइक प्रिंट है, और उसके पास में अगर आप देखें तो प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन है, टॉगल है, एक बार करोगे तो ऑन हो जाएगा, एक बार वापस क्लिक करोगे तो ऑफ हो जाएगा। तो आप यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं। इसमें आप देखेंगे आपको दिखा रहा है कि दो पेजेस एक साथ दिखा रहा है। आप यहाँ पर आपके पास और ऑप्शन है, आप चाहें तो यहाँ और ज्यादा पेजेस बढ़ा सकते हैं, मल्टीपल पेजेस कर सकते हैं। आप कितने पेज देखना चाह रहे हैं, लाइक थ्री पेजेस, फोर पेजेस, टेन पेजेस, जो आप सेलेक्ट करेंगे उतने पेज अगर है तो वो सारे आपको डिस्प्ले कर देगा। अब यहाँ पर ये एक्टिव है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं किस टाइप से आपका पेज दिखेगा, उसमें ऊपर कितना स्पेस आएगा, लेफ्ट में, राइट में, बॉटम का स्पेस क्या होगा, बैकग्राउंड कैसा दिख रहा है, ठीक है। सारी चीजें ओवरऑल जो है वो आपको यहाँ डिस्प्ले कर दिया जाएगा। अगर आपको सब कुछ सही लगता है, लाइक अपन ने तो प्रीव्यू देखा है, ठीक है, अगर आपको सब कुछ सही लगता है तो आप सीधे सीधे प्रिंट कर सकते हैं। अब प्रिंट करने के लिए आपके पास एक तरीका तो ये है कि आप इस बटन पे क्लिक कर दीजिए, शॉर्टकट भी है इसका, वो है कंट्रोल प्लस पी, उसके थ्रू भी आप प्रिंट कर सकते हैं। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। अच्छा, ये जो है वो जूम परसेंटेज वगैरह यहाँ आप देख सकते हैं, आप इसको और थोड़ा जूम इन करके देख सकते हैं, थोड़ा थोड़ा करके आप इसको और ज्यादा जूम कर सकते हैं। बस जितना ज्यादा जूम करेंगे तो उतना जो है बाकी का कंटेंट आपका जो है वो हाइड होता शुरू हो जाएगा। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, मुझे लग रहा है सब कुछ ठीक है, बस मुझे क्या करना है फ्रेंड्स, अब इसको प्रिंट करना है। तो प्रिंट करने के लिए क्या कर देंगे हम लोग, यहाँ प्रिंट ऑप्शन है, इस प्रिंट बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। फाइल के अंदर भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा फ्रेंड्स, वो है आपके पास प्रिंट।
या आप इसकी शॉर्टकट यूज कर सकते हैं, वो है आपके पास कंट्रोल प्लस पी। तो जो आपको सही लगे आप उसको चूज कर सकते हैं। इस तरीके से फ्रेंड्स आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आएगा प्रिंट का, ये दिखाएगा कि इस तरीके से प्रिंट करेगा। ए फोर साइज का पेपर है, ये डिफॉल्ट इसकी सेटिंग्स में है, ठीक है। टोटल कितने पेजेस हैं, थ्री पेजेस हैं, वन स्लैश थ्री अभी फर्स्ट पेज है, आप नेक्स्ट करोगे तो सेकंड आ जाएगा और नेक्स्ट करोगे थर्ड आ जाएगा। इस टाइप से यहाँ पर भी आपको एक बार डिस्प्ले करा रहा है या प्रीव्यू करवा रहा है, ठीक है। यहाँ अगर आप देखेंगे तो आपके पास यहाँ फ्रेंड्स जो प्रिंटर कौन सा सेलेक्ट करना है वो ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ क्या मतलब हो गया फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास जो एक से ज्यादा प्रिंटर होते हैं, लाइक आप लोगों ने देखा होगा कई बार हम लोग जब फोटोकॉपी शॉप पे जाते हैं, ठीक है, तो वहां आपने देखा होगा कि एक से ज्यादा प्रिंटर उनके पास होते हैं, वो पर्टिकुलर किसी एक कंप्यूटर से प्रिंट करके देना चाह रहे हैं, तो कौन सा प्रिंटर उनको कौन, या कौन से प्रिंटर पे उनको प्रिंट करवाना है, उस पर्टिकुलर प्रिंटर को वो यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके अलावा आप चाहे तो इसकी पीडीएफ बनाना चाहते हैं, यहीं क्लिक कर दीजिए पीडीएफ, वन नोट में अपनी फाइल सेव करना चाहते हैं, ठीक है, सेंड टू वन नोट करना चाहते हैं या और कोई दूसरे ऑप्शंस भी है तो आप वो भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। बेसिकली फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग इस प्रिंटर में अपने प्रिंटर को सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद अपने पास है फ्रेंड्स वो है रेंज एंड कॉपीज। तो रेंज एंड कॉपीज में आपके पास फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ ऑप्शंस है, ठीक है। जैसे ऑल पेजेस कर दोगे तो ये क्या कर देगा फ्रेंड्स, टोटल अपने पास थ्री पेजेस हैं, वो थ्री के थ्री पेजेस को प्रिंट कर देगा। लाइक फ्रेंड्स अपने पास यहाँ फिफ्टी पेजेस होते हैं तो फिफ्टी के फिफ्टी को प्रिंट कर देगा। इसी टाइप से अगर आप पेजेस करते हैं, ठीक है, आ, मैं एक काम करता हूँ फ्रेंड्स, इस कंटेंट को जो कुछ भी लिखा है, ठीक है, इसको मैं क्या कर लेता हूँ, एक बार एक नई फाइल बना देता हूँ ताकि इसमें कहीं चेंजेस नहीं हो जाए, और उसके बाद फ्रेंड्स मैं इसको कई बार जो है वो कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो मेरे पास फ्रेंड्स यहाँ पर टोटल टेन पेजेस हो चुके हैं, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इसको प्रिंट करना था, कंट्रोल पी पे चला जाता हूँ मैं। आप देख सकते हैं टोटल टेन पेजेस है। ऑल करेंगे तो क्या हो जाएगा, टेन पेजेस प्रिंट कर देगा। पेजेस पे जाएंगे, आप यहाँ पर ये बता सकते हैं मुझे पेज नंबर वन प्रिंट करवाना है, थ्री कराना है, एट कराना है और नाइन कराना है। तो कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज के साथ आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं आपको कौन कौन से पेजेस को प्रिंट करना है, कहां से, रेंज एंड कॉपीज में क्या ऑप्शन मिल जाएगा, पेजेस। इसी टाइप से फ्रेंड्स आपके पास है इवन। इवन अगर आप कर देंगे तो ये क्या कर देगा, आपके पास टोटल टेन पेजेस है। अब इवन नंबर कौन से होते हैं, लाइक आप लोग जानते हैं फ्रेंड्स वन थ्री फाइव ये सारे कौन से ऑड हो गए, और इवन नंबर कौन से हो जाएंगे, लाइक टू फोर सिक्स एट टेन, ये सारे क्या हो जाएंगे, इवन नंबर। तो ऐसे पेजेस नंबर या ऐसा कह सकते हैं ऐसे नंबर जिसमें डिवाइड बाय टू हो जाता है, है ना, तो उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, इवन नंबर। तो यहाँ अगर आप सारे इवन नंबर लेना चाह रहे हैं सारे ले सकते हैं, आप सारे के सारे ऑड पेजेस को प्रिंट करना चाह रहे हैं वो भी कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर बाय द वे आपने यहाँ पर कुछ डेटा को इस तरीके से सेलेक्ट कर रखा होता है, ठीक है, अब मैं अगर प्रिंट करता हूँ तो देखिए इसमें दिखाएगा सिलेक्शन, केवल सिलेक्शन वाले डेटा को ही प्रिंट करना है, ओड ऑड को करना है, इवन को करना है, पेजेस को करना है, ऑल पेजेस को करना है, किसको करना चाह रहे हैं। उसके अलावा आपको कुछ और ऑप्शंस भी मिल सकते हैं यहाँ पर, लाइक मोर पे आप क्लिक करेंगे तो कुछ और ऑप्शंस भी मिल सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर ऑल पेजेस को ही ले लेते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स यहाँ पेपर की साइज क्या रखना चाह रहे हो आप वो यहाँ मेंशन कर सकते हैं, ठीक है, जो भी आपको यहाँ से पेजेस लेने वो आप मेंशन कर सकते हो। पेपर की साइज बेसिकली आपका ए फोर है, यहाँ पर नंबर ऑफ कॉपीज, आप कितनी कॉपी लेना चाह रहे हैं, लाइक ये जो सेट है, लाइक हम लोगों ने जो क्वेश्चन आंसर्स बनाए, तो मैं चाहता हूँ मेरी क्लास के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, सपोज टेन है, ट्वेंटी है, थर्टी, फोर्टी, जितने भी उन सभी को मुझे प्रिंट करके देना है। तो बस यहाँ पर फ्रेंड्स मुझे मेंशन करना होगा कितनी कॉपी देनी है, ठीक है। तो आप यहाँ पर भी मेंशन कर सकते हैं। आई थिंक ये चीज क्लियर हो गई कि यहाँ पर मैं वापस से प्रिंट कर लेता हूँ, ठीक है, प्रिंट टू फाइल। तो यहाँ कुछ ऑप्शंस आपको डिस्प्ले कर देगा। अब यहाँ पर आपके पास एक और ऑप्शन आ गया कि आप उसको किस तरीके से दिखाने वाले हैं, वन टू थ्री जैसा आएगा ना, सपोज मेरे पास टेन पेज है तो पहले सेट बनेगा one two three four five six seven eight nine ten, एक पेज का एक कंप्लीट सेट हो जाएगा, उसको मैं पिन करके साइड में कर दूंगा। फिर दूसरा पेज आपका वापस से जो नेक्स्ट सेट है वो शुरू होगा, तो वो भी आप यहाँ से बता सकते हैं आप कैसे चाहते हैं। या ऐसा हो पहले one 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 then two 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 यानी सेकंड वाला पेज प्रिंट होगा, देन थर्ड वाले सारे पेजेस प्रिंट हो जाएंगे, फोर्टी पेजेस, तो आप वो भी कर सकते हैं, आपको जैसा सही लगे आप कर सकते हैं, ठीक है। आप इसको रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करना चाह रहे हैं, लाइक वन टू टेन नहीं चले, टेन टू वन चले। कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, हम लोग चाहते हैं कि एक सेट बन जाए कंप्लीट, लाइक पहले टेन वाला पेज आया, उसके ऊपर वापस नाइन वाला आ जाए, उसके ऊपर एट आ जाए, लास्ट में आपका फर्स्ट पेज आएगा। तो आप क्या कर लेते हैं, वहां पर एक कंप्लीट आपका सेट बना लेते हैं, आपको पेज को टर्न करने की जरूरत नहीं पड़ती, आप सीधे सीधे वापस उसको जो है सीधे पिन कर सकते हैं। तो डिपेंड करता है, आप चाहो तो रिवर्स ऑर्डर में भी प्रिंट कर सकते हो। इसी टाइप से आप यहाँ से पेपर की साइज है या ओरिएंटेशन है, वो भी कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ मिलते हैं, आप उनको भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक चीजें आई थिंक आपको समझ में आई होगी। मैं फिर से यहाँ पर ऑल पेजेस कर देता हूँ, सारे के सारे पेजेस मुझे प्रिंट करवाने हैं उसके लिए, ठीक है। अब सब सब कुछ सही है क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ मेरे पास इस कंप्यूटर में अभी प्रिंटर कनेक्ट नहीं है। अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, जैसे ही प्रिंट टू फाइल करेंगे तो ये फाइल जो है सीधे सीधे प्रिंट हो जाएगी। तो मैं यहाँ इसको इस बटन के ऊपर क्लिक नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं प्रिंट नहीं कर रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, इसको यहाँ कैंसिल कर देता हूँ। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम लोग डिस्कस करें कि हमारे पास जब हम लोग चाहते हैं कि आ, किसी फाइल को प्रिंट करना है तो प्रिंट करने के लिए दो ऑप्शंस हम लोग मोस्टली काम में लेते हैं। पहला कौन सा है फ्रेंड्स, प्रिंट प्रीव्यू, जो क्या करता है ये बताता है कि हमारी फाइल प्रिंट होने से पहले कैसी दिखेगी, ठीक है। सिर्फ पहले आपको डिस्प्ले करेगा कैसी आपकी फाइल दिखाई देगी, और फिर उसके बाद जब सब कुछ सही है तो आप सीधे सीधे इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो Chapter नंबर नाइन है वो है अपने पास using mail merge. Mail merge होता क्या है? देखिए बेसिकली Mail Merge का मतलब हम लोग अगर नॉर्मल लैंग्वेज में समझे तो इस तरीके से कह सकते हैं कि फ्रेंड्स मैं एक लेटर बनाना चाह रहा हूँ और वो लेटर मैं बहुत सारे लोगों को देने वाला हूँ, या मैं एक मेल बनाता हूँ उस मेल को जो है वो मैं बहुत सारे लोगों को सेंड करना चाहता हूँ, या मैं एक इन्विटेशन कार्ड बनाता हूँ वो मैं बहुत सारे लोगों को देना चाहता हूँ। लाइक जनरली हम लोग जानते हैं, जैसे अगर हम लोग कोई देखते हैं कोई शादी वगैरह का, कोई बर्थडे का इन्विटेशन अगर अपने पास आता है तो उस टाइम पर क्या होता है फ्रेंड्स कि हम लोग जो है वो एक कंटेंट जो है वो कॉमन रखते हैं। और आपने देखा भी होगा इनफैक्ट आपके घर पे भी कई बार जो है वो इन्विटेशन कार्ड आते हैं तो आप देखते होंगे कंटेंट तो सबका सेम होता है, लाइक जो आपका है वो आपके दूसरे रिलेटिव को भी वही मिला है, बट क्या होता है उसका जो नेम है, आपने देखा होगा कई बार कुछ लोग स्टिकर्स के साथ लगाते हैं, तो कुछ लोग कई बार प्रिंट करवा के लगाते हैं, कुछ लोग मैनुअली हाथ से लिखते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसे ही अगर हम लोग चाहते हैं लाइक हमारे स्कूल्स अगर हमको कोई मैसेज पास करना चाह रही है वो भी प्रिंटेड फॉर्म में, ठीक है, तो वो क्या करती है एक ही लेटर बनाती है और उसके बाद उसको जो है यानी कि एक अलग से एक फाइल बना देगी और उस फाइल के अंदर जो है सबके नेम जो है, लाइक नेम है, एड्रेस है, फ़ोन नंबर है, ईमेल है, आधार कार्ड नंबर है और भी जो इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ रखी पड़ी है और एक साइड में आपके पास एक पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन है जिसमें कोई लेटर हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग चाहते हैं फ्रेंड्स एक मैसेज और एक डेटाबेस दोनों को क्या करना है, आपस में मर्ज करना है। तो क्या कहलाएगा आपके पास, Mail Merge. देखते हैं फ्रेंड्स इस Chapter में हम लोग या इस वीडियो में हम लोग क्या क्या चीजें जो है वो कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे concept of mail merge. Concept of mail merge almost मैंने आपके साथ डिस्कस किया, उसमें हमें हमारे पास जो है फ्रेंड्स वो कुल मिला के दो फाइल्स होती है। एक हमारे पास मेन डॉक्यूमेंट होता है। मेन डॉक्यूमेंट एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें हमारा मेन कंटेंट स्टोर होता है, यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स के अंदर हम लोग अपने इंफॉर्मेशन लिखते हैं, ठीक है। तो हम लोग देख सकते हैं it is the document that contains the text that you wish to send to all the recipient, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपके पास वो है आपका डेटा सोर्स। तो डेटा सोर्स क्या होता है? Data source consist of mailing list. Basically आपके पास जो है आपके कितने वो लोगों को आप ये जो लेटर है या इनविटेशन जो है वो आप सेंड करने वाले हो, तो उन सब की जो इन्फॉर्मेशन है वो पर्टिकुलर एक डेटाबेस के अंदर आप रखते हैं। डेटाबेस बहुत कॉमन नाम है, आप जानते होंगे, लाइक एक्सेल की फाइल भी हो सकती है, आप डेटाबेस का प्रोग्राम भी क्रिएट कर सकते हैं। तो किसी को भी यूज करते हुए आपको उसमें इन्फॉर्मेशन डालनी है, लाइक नेम है, एड्रेस है, सिटी है, पिन कोड है, टेलीफोन नंबर है, ऐसे कुछ भी इन्फॉर्मेशन हो सकती है। तो दो फाइल चाहिए, कौन सी, एक तो अपना मेन डॉक्यूमेंट और दूसरा अपने पास क्या वो है डेटा सोर्स। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट देखने वाले हैं वो है creating a main document. Main document कैसे बनाएंगे, डेटा सोर्स हम लोग कैसे क्रिएट कर सकते हैं। इसी टाइप से friends merging the data sources with main document. तो पहले हम लोग मेन डॉक्यूमेंट बनाएंगे, डेटा सोर्स बनाएंगे, दोनों को मर्ज करेंगे। इंडिविजुअली आप जो है वो एडिट कर सकते हैं अपने पर्टिकुलर किसी पर्सन को जिसको आप लेटर भेजना चाह रहे हैं। इसी टाइप से फ्रेंड लास्ट में हम लोग जो है अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट भी कर सकते हैं और सेव भी कर सकते हैं। इन सभी को हम लोग प्रैक्टिकली डिस्कस करने वाले हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स मुझे स्टार्ट करना पड़ेगा अपना यहाँ पर लिब्रे ऑफिस का राइटर। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने लिब्रे ऑफिस राइटर स्टार्ट कर दिया और कुछ कंटेंट भी डाल दिया, लाइक मैंने यहाँ पर कोई जो है वो बर्थडे पार्टी को लेकर के एक इन्विटेशन लिख दिया है। अब फ्रेंड्स मैं चाहता हूँ कि ये जो लेटर है वो मेरे बहुत सारे जो रिलेटिव्स हैं, मेरे नॉन हैं, मेरे फ्रेंड्स हैं, उनको मैं ये भेज सकूँ। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, उन लोगों की एक लिस्ट अलग से बनानी पड़ेगी। एक लेटर तो अपना ये हो गया, तो ये क्या है फ्रेंड्स आपके पास आपका मेन डॉक्यूमेंट। अब आपको क्या करना पड़ेगा, एक डेटा सोर्स बनाना पड़ेगा, उसमें आप अपने कंटेंट्स को लाइक उनकी जो भी इंफॉर्मेशन है वो लिखेंगे और वो इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पर डिस्प्ले करवाना चाहता हूँ। तो एक काम करते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे जाऊंगा टूल्स में, और टूल्स में आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, उसमें से एक ऑप्शन आता है आपके पास Mail Merge, इसको आपको सेलेक्ट। अब देखिए जब Mail Merge आएगा, लाइक आप दो चीजें देख सकते हैं, यहाँ आपके पास Mail Merge विजार्ड आता है। विजार्ड का मतलब होता है जिसमें स्टेप बाय स्टेप डेवलपमेंट होता है। तो ये आपसे ना अलग अलग स्टेप्स पूछता है, लाइक फाइव स्टेप्स आप देखेंगे, स्टेप वन पे ये होगा, स्टेप टू पे, step three, step four, step five. जब फाइव स्टेप्स पूरे हो जाएंगे तो आप इसको लास्ट में जो है वो फिनिश कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग क्या करें, Mail Merge के लिए पहले Mail Merge विजार्ड स्टार्ट करें, क्योंकि पहले से मैंने फाइल बना रखी है, अपना कंटेंट डाल रखा है। तो फ्रेंड्स ये बोलेगा अच्छा ये काम किस पे करने वाले हो, Mail Merge किस पे कर रहे हो, यूज द करंट डॉक्यूमेंट, एक और नई फाइल बनाना चाह रहे हो, क्रिएट अ न्यू डॉक्यूमेंट।
या पहले से आपने कोई बना रखी है उसके उसको आप स्टार्ट करने वाले तो स्टार्ट फ्रॉम एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट। तो फ्रेंड्स मैं इसको अभी क्योंकि मैं इसी पे काम करने वाला हूँ इसलिए क्या सेलेक्ट कर रहा हूँ, यूज द करंट डॉक्यूमेंट, ठीक है। इसके बाद मुझे या तो यहाँ से मैं कर सकता हूँ नेक्स्ट इस पे क्लिक, या नहीं तो मैं यहाँ से भी क्या कर सकता हूँ नेक्स्ट। तो देखिए जैसे ही मैंने नेक्स्ट किया ऑटोमेटिक आप देख सकते हैं स्टेप टू पे आप लोग आ चुके हैं। यहाँ आपके पास है लेटर चाहिए या मेल मैसेज, ईमेल मैसेज चाहिए, ठीक है। तो हम लोग लेटर पे ही क्लिक कर रहे हैं, डिफॉल्ट यही होता है। आप क्या कर सकते हैं इसके बाद नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास इसमें कुछ कंटेंट आ सकते हैं। तो देखिए ये बोल रहा है कि आपको एड्रेस बुक यहाँ पर इंसर्ट करनी है। अब एड्रेस बुक जो है आपके पास हो सकता है आपके पास पहले से अवेलेबल हो, ठीक है, या आप खुद भी क्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इस बटन पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट डिफरेंट एड्रेस लिस्ट। अब इसमें जो है अपने पास कुछ फाइल्स जो है पहले से अवेलेबल हो सकती है, जैसे इसके पास पड़ी है। मैं इन सभी को एक बार डिलीट कर देता हूं और इसके बाद हम लोग यहाँ पर जो है अपनी फाइल को क्रिएट करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर क्रिएट करने वाला हूँ, इसलिए मुझे किस पे क्लिक करना होगा, क्रिएट पे। अब देखिए जब आप क्रिएट पे क्लिक करते हैं, क्योंकि आप एक नई एड्रेस लिस्ट बना रहे हैं, तो एड्रेस लिस्ट में क्या होगा, किसी का टाइटल होगा, फर्स्ट नेम होगा, लास्ट नेम होगा, सिटी होगी, एड्रेस होगा, या आपके पास स्टेट या कंपनी नेम, ऐसे बहुत सारी चीजें इसमें हो सकती है। आपको क्या चाहिए बस आप वही यूज करिए, बाकी आप सब हटा सकते हैं। तो देखिए मैं इसको कस्टमाइज कर सकता हूँ, मुझे ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए इसलिए मैं यहाँ से बहुत सारी चीज़ें जो है वो डिलीट कर देता हूँ। सेलेक्ट करते हुए इन सभी को मैं डिलीट करता हुआ जा रहा हूँ इस टाइप से, ठीक है। और इसी तरीके से फ्रेंड्स आप जो है वो टाइटल को भी यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। उसके फर्स्ट नेम चाहिए, लास्ट नेम चाहिए, क्योंकि इनविटेशन दे रहे हैं तो बेसिकली आपका जो है वो अच्छे से नॉन होंगे, इसलिए हम लोग बहुत सारी चीज़ें यहाँ से हटा देते हैं। अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो आप वो यूज़ भी कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पे दो ही चीज़ें ले रहा हूँ, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, क्लियर हो गया होगा। अब अगर आप इसमें कोई और ऐड करना चाहते हैं, ऐड बटन पे क्लिक करके एक नया फील्ड ले सकते हैं। इसी टाइप से आप इनमें से किसी को ऊपर नीचे करना चाहें तो इन बटन्स को यूज करते हुए भी कर सकते हैं, ठीक है। अपना सारा काम हो गया, इसलिए मैं इसको ओके कर देता हूँ। देखिए कितने फील्ड है, केवल दो ही फील्ड है। इसमें अब आप एंट्री भी कर सकते हैं। लाइक फ्रेंड्स मैं यहाँ एंट्री कर देता हूँ, किसी का नाम है, सपोज मैं किसी का नाम डाल देता हूँ लाइक राजेंद्र कुमार, ठीक है। इस टाइप से मैंने लिख दिया राजेंद्र कुमार। एक नई एंट्री और कर लेते हैं, इसमें डाल देता हूँ फ्रेंड्स मेरे पास कोई फ्रेंड्स का नाम हो सकता है लाइक मुकेश, ठीक है, मुकेश शर्मा। इस टाइप से फ्रेंड्स मैं इसको और एक बार न्यू एंट्री ले लेता हूँ, इस बार मैं डाल देता हूँ विनय माथुर, ठीक है। इस टाइप से फ्रेंड्स मैं और एक बार न्यू कर लेता हूँ फ्रेंड्स, नाम है राजेश शर्मा, ठीक है। इस टाइप से एक और न्यू कर लेता हूँ फ्रेंड्स, नाम डाल देता हूँ मैं यहाँ पर मनोज सोलंकी, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स एक और एंट्री कर लेते हैं अपन, यहाँ पे लिख देते हैं तरुण शर्मा, ठीक है। तो ऐसे आप चाहे जितने एंट्रीज यहाँ पर कर सकते हैं। फिलहाल मैंने इतने ही कर लेता हूँ, सिक्स एंट्रीज हो चुकी है फ्रेंड्स, मैं इसको ओके कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है, अपनी फाइल्स को सेव करना है जो आपने अभी यहाँ पर, ठीक है, आपका जो डेटा सोर्स बना है आप सेव करना चाह रहे हैं। आप कुछ भी नाम रख सकते हैं फ्रेंड्स, तो मैं इसका नाम रख लेता हूँ सपोज, क्योंकि यहाँ पहले से मैंने डेमो क्लास टेन के लिए बना रखा है, डेमो टू बना रखा है, तो फ्रेंड्स मैं यहाँ कोई और दूसरा नाम ले सकता हूँ, लाइक मैं कर देता हूँ इसका क्लास नाइन, ठीक है, क्लास नाइन कुछ भी नाम रख सकते हैं, मैं इसका नाम रख देता हूँ डेटा, क्लास नाइन डेटा, ठीक है। बस इतना ही करके मैं इसको क्या कर लेता हूँ, सेव कर लेता हूँ। तो अपना डेटाबेस जो है सेव हो चुका है और आप यहाँ पर उसको ऐड भी कर, क्लियर है। अब इसके बाद क्योंकि ये ऐड हो चुका है, आपको और ऐड करना होता है दूसरा, तो आप ऐड पे जाते हैं, इसको रिमूव करना है रिमूव कर सकते हैं, फिल्टर कर सकते हैं, एडिट करना चाहते हैं इसको आप एडिट भी कर सकते हैं इस टेबल को, ठीक है। मैं यहाँ से इसको क्या कर लेता हूँ, एक बार ओके कर लेता हूँ। तो इसके बाद में देखिए फ्रेंड्स, अपने पास यहाँ पर कुछ options like match match field है, ठीक है। तो मैच फील्ड में आप जो है यहाँ पर मैच कर सकते हैं, लाइक आपको क्या दिखाना है क्या नहीं, तो फर्स्ट नेम में जो डाल रखा है, लास्ट नेम में डाल रखा है, या और भी इसमें कुछ ऑप्शंस आप देख सकते हैं, ऊपर नीचे करके अगर आप डालते तो वो सब कुछ यहाँ मैच हो जाता है, ठीक है। मैं इसको यहाँ एक बार ओके कर लेता हूँ। इसी के साथ में आप अगर ये रखना चाह रहे थे तो इसके अकॉर्डिंग कुछ कंटेंट दिखाई देगा, ये सही है तो यही अपन रख लेते हैं। इसको अगर आप एडिट करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप यहाँ मोर ऑप्शन में भी जा सकते हैं और मोर में भी जाकर के देख सकते हैं, लाइक ये दिखाना चाह रहे हैं, ये दिखाना चाह रहे हैं, अलग अलग ऑप्शन है। अपन फर्स्ट वाले को ही रख लेते हैं। और इसमें अगर आप इसको एडिट करना चाह रहे हैं, लाइक आप चाह रहे हैं कि ये जो लास्ट नेम है वो नीचे की तरफ आए, तो आप इसको नॉर्मल है सेलेक्ट करके नीचे की तरफ मूव कर सकते हैं, इसको आप ऊपर कर सकते हैं, इसको आप पीछे कर सकते हैं, जहां आप चाहते हैं उसको उस टाइप से सेट कर सकते हैं, ठीक है। बीच में अगर आप स्पेस डालना चाहते हैं आप स्पेस वगैरह भी ले पाएंगे। अच्छा, मैं इसको नीचे ही कर लेता हूँ, बेस्ट रहेगा, ठीक है। इसी टाइप से जैसा खैर सही लगे तो जो आपको अच्छा लग जाए आप उसको उस तरीके से सेट कर सकते हैं। अच्छा, मैं इसको क्या कर लेता हूँ, एक बार ओके कर लेता हूँ। इस टाइप से इसको मैच कर लिया है, यहाँ से भी इसको ओके कर लेते हैं, सब कुछ नॉर्मल है, डिफॉल्ट है। इसके बाद फिनिश नहीं करना है क्योंकि अपने पास कहाँ जाना है, अपन को नेक्स्ट स्टेप पे जाना है। तो मैं यहाँ से क्या कर दूंगा फ्रेंड्स, नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर कुछ और, कुछ और ऑप्शंस भी है, लाइक आप फीमेल के लिए, मेल के लिए कहीं कुछ लिस्ट यहाँ से सेलेक्ट करना चाह रहे हैं, अलग अलग है, आप देख सकते हैं जो भी आप लेना चाह रहे हैं। इसी टाइप से इसमें कुछ और ऑप्शंस भी आपको मिल जाएंगे, अलग जो भी आपको सही लगे आप चूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आपको कुछ और ऑप्शंस मिल जाएंगे, यहाँ आपको जो भी लेना लाइक डियर फ्रेंड्स वगैरह जो भी तो देख सकते हैं, अदरवाइज ठीक है, क्लियर है। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे आपके पास एडजस्ट के लिए आएगा, आप इसको कहाँ डिस्प्ले करना चाह रहे हैं, तो आप इसको धीरे धीरे यहाँ से इसकी साइज जो है ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए ये ऊपर की तरफ जाएगा, अपना कंटेंट ऐसे सेट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। बस मुझे क्या करना है यहाँ से, क्योंकि अब सारे स्टेप्स हो चुके हैं तो अपन यहाँ से क्या कर देंगे फ्रेंड्स, फिनिश कर देंगे। जब आपका कंटेंट फिनिश हो जाएगा आप यहाँ पर देख सकते हैं इस टाइप से आपका कंटेंट इसके अंदर फर्स्ट नेम लास्ट नेम आया है, ठीक है। आप यहाँ से इसको किस तरीके से सेट करना चाहें आप वो भी कर सकते हैं।
अब अगर आप ऊपर देखें तो अभी ये इसको फर्स्ट वैल्यू दिखाना चाह रहा है, इसको सेकंड करेंगे तो इस टाइप से आएगा। जो भी आप नेक्स्ट लेना चाह रहे हैं वो वैल्यूज आप देख सकते हैं, जो भी आपने एंट्री कर रखी है। बैक करते हुए आप वापस वैसे कर सकते हैं जो भी आपने डाल रखा है, ठीक है। क्लियर हो गया होगा। अब जिसको प्रिंट करना है आप प्रिंट कर सकते हैं। लाइक मैं चाह रहा हूँ फर्स्ट वाले को करना है, सेकंड को करना है, थर्ड को करना है। देखिए कंटेंट आपका एक ही है, चेंज क्या हो रहा है, केवल उसका नेम, सरनेम, जो भी फर्स्ट नेम लास्ट नेम आपने डाल रखा है। ऐसे ही आप ऐसा भी कर सकते थे किसी स्कूल के स्टूडेंट्स के लिए जिनकी फीस डिपॉजिट नहीं हुई है, तो कंटेंट सेम रहेगा, केवल उनका नेम जो है, स्कॉलर नंबर जो है, फादर नेम जो है, वो चीज़ें आप वो मेंशन कर सकते थे अपनी लिस्ट के अंदर और यहाँ पर आप उसको डाल सकते थे, ठीक है। बेसिक चीज़ें समझ में आ गई होगी हम लोग क्या कर रहे हैं। अब अगर आप चाहते हैं इसको सीधे सीधे प्रिंट करना, प्रिंट कर सकते हैं, एडिट करना चाहें एडिट कर सकते हैं, जो भी आप चाहें। तो बेसिकली फ्रेंड्स मैं इसको क्या कर सकता हूँ, प्रिंट करना चाहता हूँ, प्रिंट मर्ज डॉक्यूमेंट, तो मर्ज कर देगा। आप यहाँ से इसको जो है ईमेल करना चाह रहे हैं, सेंड ईमेल मैसेज कर सकते हैं। आप इसको सेव करना चाह रहे हैं अपनी फाइल को, आप सेव भी कर सकते हैं। मैं इस फाइल को कंप्लीटली सेव कर लेता हूँ। जो भी नाम देना चाह रहे हैं फ्रेंड्स, मैं देता हूँ इसका mail merge, mail merge demo, ठीक है। बेसिकली आपकी फाइल सेव हो चुकी है और इसके बाद में आप इसको कभी भी प्रिंट ले सकते हैं। सिंपल सा काम करना है, सीधे प्रिंट पे जाना है, प्रिंट प्रीव्यू करना चाहते हैं प्रिंट प्रीव्यू कर सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर इसका कंटेंट आया है, ठीक है। इसी तरीके से आप प्रिंट करना चाह रहे हैं, किसको कितना प्रिंट करना चाह रहे हैं, कंट्रोल पी कर सकते हैं, शॉर्टकट है आपके पास, इसको भी आप प्रिंट कर सकते हैं। तो प्रिंटिंग में भी आपसे वही कुछ ऑप्शंस पूछेगा, किस किस को प्रिंट करना चाह रहे हैं, सारे को करना चाह रहे हैं, पर्टिकुलर को करना चाह रहे हैं, वो भी ऑप्शंस आ जाएंगे। आप यहाँ से पर्टिकुलर किस किस को प्रिंट करना चाह रहे हैं, ऑल करेंगे, फ्रॉम कर सकते हैं। बेसिक चीजें हैं, मैं इसको यहाँ से ओके कर सकता हूँ और आपका जो प्रिंटर अगर कनेक्टेड है तो वो फिर अब प्रिंट करना स्टार्ट कर सकता है, ठीक है। टोटल 11 आपके पास जो है वो प्रिंट करेगा यहाँ पर, जो भी आपके पास कंटेंट इसके अंदर है, ठीक है। तो बेसिक चीजें हैं, आई थिंक आपको समझ में आ गई होगी। मैंने कैंसिल कर दिया प्रिंट करना। तो कुछ बेसिक चीजें थी जो अपने पास Mail Merge से रिलेटेड थी, आई थिंक आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम लोगों ने आज डिस्कस किया Mail Merge क्या होता है, Mail Merge को किस तरीके से यूज कर सकते हैं, कैसे हम लोग अपने मेन डॉक्यूमेंट को बनाते हैं, कैसे हम लोग अपने डेटा सोर्स को क्रिएट करते हैं, दोनों को मर्ज करना, कुछ हम लोगों ने यहाँ पर और भी इससे रिलेटेड कुछ टॉपिक्स को डिस्कस किया। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम लोग इतना ही कंटेंट डिस्कस करते हैं। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो के अंदर एक अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you.